Hello, welcome to the NEET previous years question series, जिसमें हम एक सिंगल वीडियो में पिछले 33 इयर्स में neet में waves टॉपिक पर जितने भी सवाल आए सब इसी सिंगल वीडियो में सॉल्व कर लेंगे। आप देखोगे कि बहुत सारे questions रिपीट होते हैं। इनफैक्ट मैं बोल सकता हूँ कि बहुत सारे क्वेश्चन सिर्फ 4 या 5 टॉपिक में से ही आते हैं। तो वो कौन-कौन से टॉपिक्स हैं इस वीडियो को देखो और उससे आपको पता चल जाएगा। साथ में नोट्स को डाउनलोड करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मेरा नाम vikrant kirar है, मैंने आईआईटी खड़गपुर से मैकेनिकल इंजीनियरिंग पढ़ी है और अब physics के इस वीडियो को शुरू करते हैं। आप भीषण क्या आपने मुझे Unacademy पे फॉलो किया है? क्योंकि अगर आपने मुझे Unacademy ऐप पे फॉलो नहीं किया है तो आपको पता कैसे चलेगा जब भी मेरी वहाँ लाइव क्लासेस होगी तो आपको नोटिफिकेशन नहीं आएगी। तो आज ही मुझे Unacademy Learning App पे फॉलो करो। उसके लिए आपको Unacademy Learning App को डाउनलोड करना है जो आईफोन और एंड्रॉयड दोनों पे अवेलेबल है। आप वहाँ पर अपना फ्री अकाउंट बनाते हैं। फ्री अकाउंट बना करके आपको सर्च करना VIKRANT, तो आपको मेरी प्रोफाइल मिल जाएगी। उस पर टैप करके आप देख सकते हो ये मेरी प्रोफाइल है। यहाँ पे फॉलो का बटन है, इसे ज़रूर दबाना है। जब भी मेरी लाइव क्लास होगी आपको नोटिफिकेशन आएगा। बहुत सारी मेरी लाइव क्लासेस फ्री होती हैं। अच्छा, आप देख भी सकते हैं यहाँ पर ये सारी मेरी फ्री लाइव क्लासेस जो हुई थी, पुरानी रिकॉर्डिंग्स भी आप देख सकते हैं, वहाँ पर लाइन्स आपको सारी मिल जाती हैं। और कोई भी वीडियो देखने के लिए आप जैसे इसे टैप करोगे तो आपको एक इनवाइट कोड वहाँ पर अप्लाई करना होगा, वो भी आप vikrant यूज़ कर सकते हो, उससे VIKRANT, उससे आपको फ्री प्लान आपका अनलॉक हो जाएगा। उसके बाद आप मेरी क्लासेस देख सकते हो इस तरीके से। वहाँ पे भी एक कलरफुल डिस्प्ले बोर्ड होता है जिसमें काफ़ी डेटा कंजम्पशन होता है, लाइव होता है, आप वहाँ पे कमेंट्स भी पूछ सकते हो। तो बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। फिर आपको सवाल उठेगा कि क्या यूट्यूब काफ़ी नहीं है? तो यूट्यूब पे बहुत सारा क्लटर भी होता है, वहाँ पर बहुत सारे और एजुकेटर्स भी हैं Unacademy प्लस प्लेटफॉर्म पे। तो प्लस एडवांटेज डेफिनेटली आपकी हेल्प करेगी। और उसमें आपको दो तरीके के ऑप्शन मिलते हैं। एक होता है प्लस Subscription. प्लस Subscription में आप डेली लाइव क्लासेस ले सकते हैं, अपने डाउट्स पूछ सकते हैं, नए नए बैचेस भी लॉन्च होते हैं। लेकिन वहाँ पर और एक Subscription है जो है आइकॉनिक Subscription. आइकॉनिक Subscription में आपको स्टडी प्लानर मिलता है और साथ में आपको मिलता है पर्सनल कोच जो आपको बताता है कि किस तरीके से पढ़ना है या जो भी प्रॉब्लम्स आप फेस कर रहे हैं उनका वहाँ पे रेजोल्यूशन हो जाता है। और ये लोग वो होते हैं जिन्होंने रिसेंटली वो एग्ज़ाम क्लियर किया है जिस एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हो, तो वो उस एग्ज़ाम से बहुत अच्छे तरीके से सिर्फ एग्ज़ाम के बारे में नहीं जानते, वो आपका पॉइंट ऑफ व्यू समझेंगे कि जो प्रॉब्लम्स आप फेस कर रहे हो वो अभी उन्होंने 2-4 साल पहले ही फेस करी है, तो वो उस जर्नी को कर चुके हैं, तो आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। तो इसके लिए आप जा कर के प्लस या आइकॉनिक Subscription ले सकते हो। यहाँ पर भी आप मेरा कोड vikrant लगाओगे तो आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट जो होता है वो मिल जाता है। इसी के साथ सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ की use my code vikrant on the app. अब हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो हमारा जो सबसे पहला और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है वेव इक्वेशन का। वेव इक्वेशन लिखी कैसे जाती है और बहुत सारे क्वेश्चन, मेजॉरिटी क्वेश्चन, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन एक्चुअली इसी टॉपिक पे है।
तो मान लो हमारे पास कोई भी एक इस तरीके से वेव है, वेव में वेव या तो इधर जाएगी या इधर जाएगी यहाँ पर, और जब वेव मूव करती है तो वेव में एक्चुअली पार्टिकल ऊपर या नीचे एस एच एम करता है। जैसे यहाँ पर जो भी पार्टिकल है वो सिर्फ ऊपर जाएगा नीचे आएगा, पार्टिकल लेफ्ट या राइट नहीं जा रहा है, वेव इस डायरेक्शन में जा रही है या फिर हो सकता है इस डायरेक्शन में। तो हम किसी भी वेव की इक्वेशन को लिखते हैं y is equal to A sine omega t minus k x plus phi. यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, यहाँ पर ओमेगा टी और के एक्स का डायरेक्शन अलग अलग है। देखो अगर ये पॉजिटिव है तो ये नेगेटिव है, यानी कि इसका मतलब हमारी वेव पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रही है। अगर ये दोनों पॉजिटिव हो जाएंगे इसका मतलब हमारी वेव उल्टे डायरेक्शन में आ रही होगी। अगर ये दोनों नेगेटिव हो जाएंगे, जैसे साइन में अगर हम फाई की वैल्यू को चेंज कर दें, पाई ऐड कर देते हैं तो वो माइनस वन भर करके इधर आ जाता है। तो इन दोनों का साइन अगर सेम है इसका मतलब हमारी वेव नेगेटिव वाई डायरेक्शन में जा रही है। ओके, इसी इक्वेशन को लिखने के बहुत सारे तरीके होते हैं। जैसे y is equal to A sine omega t minus k x, ये सबसे बेसिक वाली हमारी इक्वेशन है जिसमें हमने मान लो फाई की वैल्यू जीरो है, इनिशियल फेज की वैल्यू जीरो थी। यहाँ पर ये जो k होता है वो होता है दरअसल ओमेगा बाय v, जो भी इस वेव की वेलोसिटी है और ओमेगा जो भी इस एस एच एम की ओमेगा है, या फिर उसी को टू पाई बाई लैम्डा भी लोग बोला जाता है और उसे एंगुलर वेव नंबर हम बोलते हैं। अगर यहाँ पर k की वैल्यू आप ओमेगा बाई v रख दो और ओमेगा को कॉमन निकालोगे तो हमारी इक्वेशन क्या बन जाती है, y is equal to A sine, फिर ओमेगा कॉमन आ जाएगा t minus x by v। अब यहाँ पर आप ओमेगा की वैल्यू रख सकते हो टू पाई एफ, फ्रीक्वेंसी जो होती है हमारी वेव की, या फिर two pi by time period, ये जो भी एस एच एम हो रहा है उसका जो भी टाइम पीरियड है या इस वेव का जो भी टाइम पीरियड है, अगर ये वैल्यूज रख देते तो हमारे पास आता है y is equal to A sine two pi को आप बाहर निकाल लोगे, यहाँ जाएगा t divided by capital T, मतलब जो भी टाइम t हुआ है इस इंस्टेंट पे, divided by time period minus x by lambda. तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट एक इक्वेशन हो जाती है। फिर हमारे पास चौथी वैल्यू यहाँ से आ जाती है। देखो हमारे पास होता है v is equal to lambda by T, यहाँ से v की वैल्यू हो जाती है f लैम्डा। ये वैल्यूज आप रखोगे तो आपको मिलेगा y is equal to A sine two pi by lambda, यहाँ पर अंदर बचेगा v t minus x. V t क्या है, मान लो वेव यहाँ से यहाँ तक चली, कोई भी डिस्टेंस कितनी दूर जा चुकी है, x कौन सा डिस्टेंस है, मान लो हमको यहाँ पर इस पोजीशन पे ऊपर नीचे की तरफ एम्पलीट्यूड पता करना है कितना पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट है, तो उससे हमें ये मिलता है। अ, इस तरह से हमारे पास मोटा मोटी चार इक्वेशन है, उनमें से भी मोस्टली तो यही दो यूज़ हो जाती हैं, बाकी तो हमें जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन हम सारे के सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। आप देखते जाओ कितने सारे क्वेश्चन इस पे आते हैं। पहला सवाल, Which of the following equations represent a wave, इनमें से वेव कौन कौन सी है? Y is equal to A sine omega t, ये वेव नहीं है, ये एस एच एम है। Y is equal to A cos k x, तो इसमें टाइम का कोई फंक्शन ही नहीं है, ये तो एक स्ट्रिंग ऐसे बनी हुई है, x के साथ में ऊपर नीचे हुई है, वो वेव नहीं है, वो प्रोपगेशन वहाँ पे कुछ नहीं हो रहा है, ये भी वेव नहीं है, वेव जैसी दिखेगी इसका आप ग्राफ बनाओगे तो। सी है y is equal to A sine A t minus b x plus c, तो ये हमारा वैसा लग रहा है ना कुछ omega t minus k x plus phi sine के अंदर, तो ये हमारी वेव की इक्वेशन है। डी है y is equal to A omega t minus k x, ये भी हो सकती थी लेकिन इसमें साइन का फंक्शन ही गायब है, साइन ही नहीं है, तो ये कुछ और चीज़ हो जाएगी। <clears throat> तो हमारा आंसर यहाँ पर हो जाता है सी। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। The equation for a transverse wave travelling along the positive x axis with amplitude 0.2 meter, velocity v is equal to 360 meter per second and wavelength is equal to 60 meter can be written as। तो हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन है। देखो इन्होंने बोला एम्पलीट्यूड की वैल्यू 0.02 मीटर, यहाँ पे सभी ऑप्शन में एम्पलीट्यूड की वैल्यू उतनी है, तो एम्पलीट्यूड की तो हमें कंसिडर करने की ज़रूरत ही नहीं है। अब हमें बाकी चीज़ें देखनी। हमने देखा था कि वेव की इक्वेशन लिखने का तरीका होता है y is equal to A sine, फिर उसके बाद यहाँ पे आ जाता है टू पाई बाय लेमडा और ब्रैकेट में होता है हमारे पास v t minus x. यहाँ पर हम सीधे सीधे देखो हमारे पास लेमडा की वैल्यू है, वेलोसिटी की वैल्यू है, एम्पलीट्यूड की वैल्यू। अगर हम ये सीधे वैल्यूज रख दें तो हमारा आंसर डायरेक्टली आ जाता है। क्या आ जाता है यहाँ पे y is equal to point two sine of two pi lambda की वैल्यू कितनी है 60 मीटर, तो यहाँ पर आ जाता है हमारा 60। वेलोसिटी की वैल्यू कितनी है, वेलोसिटी की वैल्यू है 360 t माइनस एक्स। यहाँ पर आप 60 को अंदर ले जाओगे तो हमारे पास आ जाता है y is equal to point two sine of two pi, अंदर आ जाएगा सिक्सटी, सॉरी सिक्सटी बचेगा यहाँ पर सिर्फ sixty minus x divided by sixty. कौन सा वाला ऑप्शन है हमारा, ये है ऑप्शन नंबर ए। अब सवाल उठता है कि अगर हमें ये वाली इक्वेशन, ये वाली फॉर्म नहीं याद थी तो क्या करते। मान लो हमें जो इक्वेशन याद है वो है y is equal to A sine omega t minus k x, हमें तो बस यही वाली याद है और दूसरी हमें याद ही नहीं है। तो देखो यहाँ पर हमारे पास वेलोसिटी हमें पता है, हमें लेमडा पता है, तो हम क्या टाइम पीरियड निकाल सकते हैं। देखो हमें पता है v is equal to F lambda, यहाँ से हमारे पास फ्रीक्वेंसी आ जाएगी, फ्रीक्वेंसी आ जाएगी तो हमें पता है omega is equal to two pi f होता है, omega is equal to two pi f.
तो यहाँ से हम लिख सकते हैं omega is equal to two pi into F की वैल्यू हो जाएगी we by lambda. ये हमें पता है क्योंकि वेलोसिटी भी दे रखी है, लेमडा भी दे रखा है, तो हमने ये चीज़ निकाल ली। के की वैल्यू क्या होती है? के होता है हमारा two pi by lambda, K is equal to two pi by lambda, या फिर के की और एक वैल्यू होती है, के की वैल्यू होती है ओमेगा बाय वी। तो हमें ओमेगा भी पता चल चुकी है, वेलोसिटी गिवन है, या फिर हम डायरेक्टली इसमें ये लेमडा की वैल्यू रख देंगे वेवलेंथ की और हमारा आंसर आ जाएगा। हमें के पता चल गया, ओमेगा पता चल गया, इस फॉर्मूले में रखोगे तो भी आपका आंसर ए आ जाएगा। लेकिन अगेन हमें टाइम बचाना है, तो आप ये सभी जो हमारी चार वेव इक्वेशन के फॉर्मेट्स हैं उन्हें याद रखोगे तो इस तरह के क्वेश्चन आप चुटकियों में सॉल्व कर पाओगे। Next question, a wave travelling in the positive x direction having displacement along y direction as 1 meter, 1 meter यानी यहाँ पे एम्पलीट्यूड हो गया। Wavelength is equal to 2 pi meter and frequency is equal to 1 pi hertz is represented by, तो हमारे पास क्या है, फ्रीक्वेंसी की वैल्यू है 1 अपॉन पाई, तो ओमेगा की वैल्यू क्या आ जाती है, ओमेगा होता है हमारा 2 पाई एफ, ओमेगा की वैल्यू आ जाती है यहाँ पर 2 pi into one upon pi which is equal to सिर्फ 2 रेडियन पर सेकेंड। तो हमारे जो टाइम का कंपोनेंट होता है उसका मल्टीपल सिर्फ ओमेगा होता है, है ना। हमारे पास इस तरह की इक्वेशन होती है y is equal to A sine omega t minus k x, या फिर k x minus omega t भी हो सकती है, क्योंकि पॉजिटिव डायरेक्शन में मूव हो रही है तो हमारे ओमेगा का साइन और के का साइन दोनों ऑपोजिट होने चाहिए। अगर दोनों के साइन सेम हो जाएंगे तो वेव नेगेटिव एक्स डायरेक्शन में प्रोपागेट करने लग जाएगी। यहाँ पर आप देखोगे कि ओमेगा की वैल्यू आती है 2 रेडियन पर सेकेंड और ऐसा हमारे पास सिर्फ एक ऑप्शन है, तो वो है हमारा डी, हमारा आंसर हो जाता है। Two waves are represented by the equations y1 is equal to a and y2 is equal to a, where x is in meter and t is in second, जो हमारी रेगुलर waves की equations होती हैं। The phase difference between them is, तो पहले इनको लिख लेते हैं हम। हमारे पास है y1 is equal to a sin omega t plus kx plus 0.57, दूसरा y2 is equal to a cos omega t plus kx। तो यहाँ पर हमें देख करके लग रहा है अच्छा इन दोनों के बीच में फेज डिफरेंस की वैल्यू तो है 0.57 और बहुत लोग जल्दी से इसको 0.57 आंसर मार्क कर देंगे, लेकिन ये करेक्ट आंसर नहीं है। देखो यहाँ पर साइन है, यहाँ पर कॉस है, दोनों को हमें साइन में कन्वर्ट करना होगा, उसके बाद ही हम कैलकुलेशन समझेंगे।
कॉस की वैल्यू चेंज करने के लिए कॉस को अगर हम साइन में करते हैं, जैसे हमारे पास है cos theta is equal to हम क्या बोलते हैं साइन ऑफ 90 प्लस थीटा। तो यहाँ पर हम इसी को लिख सकते हैं y two is also equal to A sine omega t plus k x plus 90 degree, यानी कि उसको रेडियन में बोलोगे तो हो जाता है पाई बाई टू रेडियंस। यहाँ पे सारी वैल्यूज रेडियन में। अब देखो, अब हम इस इक्वेशन को और इस इक्वेशन को कंपेयर कर सकते हैं और यहाँ पे हमें पता चलता है कि जो हमारा फेज डिफरेंस है, इसको मैं लिख दूंगा delta phi is equal to phi two minus phi one या फिर phi one minus phi two, कोई सा भी कर लो, is equal to pi by two minus point five seven radian. Pi by two की वैल्यू कितनी होती है? पाई होता है three point one four, three point one four का आधा हो जाता है one point five seven minus point five seven, तो आंसर आ जाएगा हमारा one radian. A is the correct answer. बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Sound waves travel at 350 meter per second through a warm air and 3500 meter per second through brass. The wavelength of a 700 hertz acoustic wave as it enters brass from warm air. तो यहाँ पर क्या हो रहा है, हमारे पास दो अलग-अलग मीडिया है। एक तरफ है हमारे पास आ, क्या था, एयर, और दूसरी तरफ है हमारे पास ब्रास। ब्रास में हमारे पास जो स्पीड है वो है 3500 मीटर पर सेकेंड, यहाँ पे three five zero zero, sorry three five zero metre per second. यहाँ पे हम देखते हैं कि वेलोसिटी टेन एक्स हो गई है, दस गुना है। अब देखो यहाँ से जब वेव जाती है तो उस तरफ जाएगी, उस वेव की फ्रीक्वेंसी चेंज हो जाएगी, नहीं होगी, उसकी वेवलेंथ और स्पीड चेंज हो जाती है, फ्रीक्वेंसी कभी भी चेंज नहीं होती, किसी भी वेव की फ्रीक्वेंसी ऐसे चेंज नहीं होती। तो हम बोलेंगे हमारी फ्रीक्वेंसी स्टेज कांस्टेंट। और फ्रीक्वेंसी और इनका रिलेशन क्या होता है, V is equal to F lambda, ये आपको याद होना चाहिए। यहाँ से हमें पता चल जाता है कि frequency is equal to velocity by lambda. तो फ्रीक्वेंसी को अगर कांस्टेंट रहना है तो हम बोल सकते हैं V one by lambda one is equal to V two by lambda two. हमें क्या पता करना है, ये यहाँ से जा रही है, एयर से जाकर के ब्रास में घुस रही है, तो हम बोल देंगे कि frequency, sorry wavelength in brass is equal to velocity in brass divided by velocity in air, warm air into wavelength in air. तो वो एयर आ जाएगा यहाँ पर, और इससे हमारे पास आंसर आ जाता है ये है टेन इंटू लेमडा ए। तो हमारी वेवलेंथ दस गुना लंबी हो जाएगी और हमारे पास आंसर आ जाता है सी। इसको आप ऐसे जो हमारी वेव यहाँ से ऐसे धीरे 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 आ रही थी, जैसे ही ब्रास में गई तो ब्रास में स्पीड एकदम से बढ़ जाती, तो वेव ऐसे यहाँ से खिंच सी जाएगी, ऐसे तुरंत भाग जाएगी। तो आप देखो यहाँ पर जो एक वेवलेंथ थी, अब यहाँ पर हमारी दस गुना लंबी हो गई है वेवलेंथ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A wave in a string has an amplitude of 2 centimeter.
The wave travels in the positive direction of x-axis with a speed of 128 meter per second and it, it is noted that five complete waves fit in 4 meter length of the string. The equation describing the wave is. यहाँ पर हमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दे दी गई है, तो उसके बेसिस पे हमें वेव की इक्वेशन को लिखना है। अब देखो सबसे पहले आ, हमारे पास यहाँ पर five complete waves in four metre. आप इसको ऐसे समझो, एक कंप्लीट वेव, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, five complete waves in four metre. तो यहाँ पे मैं क्या लिख सकता हूँ, five lambda is equal to four metre, यानी कि lambda is equal to four divided by five metre which is equal to point eight metre. हमारे पास वेव लेंथ आ गई। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, स्पीड दे रखी है, v की वैल्यू हमें पता है v is equal to one twenty eight metre per second. तो क्या हमारे पास कोई ऐसी वेव के इक्वेशन का फॉर्मेट है जिसमें हम डायरेक्टली ये वेलोसिटी और वेवलेंथ का यूज़ करके इक्वेशन लिख पाएँ? देखो हमारे पास होता है y is equal to a sine two pi by lambda into V T minus x. यहाँ पर एम्पलीट्यूड की वैल्यू देखो हम रख देंगे सब में point zero two, point zero two into sine और two pi by lambda, two pi lambda की वैल्यू है, इसको डिवाइड कर दो तो डिवाइड करोगे टू पाई बाई लेमडा यानी कि फोर इंटू फाइव आ जाएगा यहाँ पर, और अंदर ब्रैकेट में बचता है वी टी, वेलोसिटी है one twenty eight T minus x. इसको सिंप्लीफाई करो, point zero two sine of हमारे पास टाइम में वैल्यू कितनी आ रही है, देखो ये हाफ हो जाएगा, 128 डिवाइडेड बाई टू यानी कि 64, 64 इंटू फाइव कितना हो जाता है, 320 pi T minus five pi by two x. अब इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, देखो पाई की वैल्यू होती है 3.14 और ये 320 है, 320 इसको आप मल्टीप्लाई करोगे तो इसकी वैल्यू अप्रॉक्सीमेटली 1000 के आसपास आ जाती है, है ना, क्योंकि थ्री इंटू थ्री नाइन होता है तो ये उससे थोड़ी वैल्यू यहाँ पे ज़्यादा है। तो हमारे पास ये जो दो ऑप्शन है उनमें से ये वाले दो ऑप्शन हमें दिखाई दे रहे हैं। अब यहाँ पर देखो x का कोफिशिएंट दोनों में सेम है, तो x के कोफिशिएंट की value minus five pi by two, ये भी इसकी वैल्यू लगभग इतनी आ जाएगी। अब इन दोनों में से कौन सा ऑप्शन सही है, तो यहाँ पर अगर दोनों का साइन पॉजिटिव है यानी वे नेगेटिव एक्स डायरेक्शन में जा रही होगी, अगर दोनों का साइन ऑपोजिट है यानी कि वेव पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में जा रही है, तो हमें पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन वाली वेव पता करनी थी, तो हमारा आंसर आ जाता है सी। बहुत ही सिंपल ये क्वेश्चन था। और फिर अगेन सवाल उठता है कि अगर आपको ये वाला फॉर्मेट याद नहीं है तो आप कैसे सॉल्व करोगे। देखो हमें वेलोसिटी दे रखी है, हमें वेवलेंथ दे रखी है, हम इन दोनों का यूज़ करके फॉर्मूले लगा सकते हैं।
V is equal to F lambda और omega is equal to two pi F and K की वैल्यू क्या हो जाती है, के की वैल्यू हो जाती है टू पाई बाय लेमडा। ये कुछ फॉर्मूले, इनका यूज़ करके आप सारी वैल्यूज़ फिर भी पता कर सकते हो और इससे भी सेम आंसर आ जाएगा। Next question, the wave describe by y is equal to point two five sine ten pi x minus two pi t, where x and y are meter and seconds, is a wave travelling along. हमें बताना है किस डायरेक्शन में जा रही है। अगर इन दोनों का साइन अलग अलग है, देखो ये t का कोफिशिएंट नेगेटिव है और x का कोफिशिएंट पॉजिटिव है, यानी कि ये पॉजिटिव x डायरेक्शन में जा रही है। अलग अलग साइन है, ऑपोजिट साइन है, मतलब पॉजिटिव x डायरेक्शन में जा रही है। तो हमारे पास ये वाला तो ऑप्शन होगा ही नहीं। Positive x direction, frequency pi hertz and यहाँ पर फ्रीक्वेंसी वन हर्ट्ज। तो अब हमें यहाँ पर से फ्रीक्वेंसी पता कर लेनी है, इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी है। तो यहाँ पे हमें दिख रहा है ओमेगा की वैल्यू कितनी है, ओमेगा टी यानी कि टू पाई टी, तो ओमेगा दिख रहा है हमें टू पाई। तो फ्रीक्वेंसी क्या होती है, omega is equal to two pi F. यहाँ से क्लियरली हमारे पास एफ की वैल्यू वन है, तो यानी कि frequency is equal to one hertz. तो हमारा आंसर हो जाता है सी। अच्छा सवाल था, सिंपल था। Equation of a progressive wave is given by y is equal to four sine, ये कुछ इक्वेशन है। Then which of the following is correct. तो यहाँ पर हमें बहुत सारे ऑप्शन है, इनको हमें चेक करना पड़ेगा। अब कौन सा, देखो एम्पलीट्यूड की value x and y in centimetre, चलो ये अच्छा किया इन्होंने बता दिया यहाँ पे, क्योंकि एम्पलीट्यूड की वैल्यू पॉइंट ज़ीरो फोर सेंटीमीटर ये तो नहीं है, यहाँ पे फोर है, तो ये हमारा आंसर नहीं है। अच्छा, इसमें हम कौन सी वाली वेव की इक्वेशन को यूज़ कर सकते हैं? देखो हम इसमें इक्वेशन यूज़ कर सकते हैं y is equal to A sine two pi, क्या होता है यहाँ पर t by t minus x by lambda. ये हमारे पास स्टैंडर्ड फॉर्म है। क्या हमें यहाँ पर बाहर में टू पाई दिखाई दे रहा है? यहाँ पर टू पाई दिखाई नहीं दे रहा, तो इसी इक्वेशन को मैं कन्वर्ट करके लिख दूंगा is equal to four sine of two pi, अंदर आ जाएगा टी डिवाइडेड बाई टेन हो जाएगा। यहाँ पर देखो यहाँ पर फाइव था, यहाँ पर वन था, अगर मैं इसे टू करता हूँ तो यहाँ पर नीचे टेन हो जाएगा, माइनस एक्स डिवाइडेड बाई एटीन है ना, प्लस पाई बाई सिक्स। तो ये हमारे पास इस तरीके से इक्वेशन आ गई। यहाँ से हमें पता चलता है कि टाइम पीरियड की वैल्यू है टेन सेकेंड, साथ में हमें पता चलता है लेमडा की वैल्यू है एटीन सेंटीमीटर। तो यहाँ पर हमारे पास कौन सा ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पर ये हमें ऑप्शन दिख गया कि बी हमारा करेक्ट ऑप्शन है।
फिर भी अभी वेलो-, अ, हम फ्रीक्वेंसी चेक कर लेते हैं। फ्रीक्वेंसी कितनी हो जाती है? फ्रीक्वेंसी होती है वन बाई टाइम पीरियड, तो उसकी वैल्यू कितनी आ जाती है? पॉइंट वन। तो ये भी हमारा गलत हो गया। और हमारे पास फ्रीक्वेंसी की वैल्यू आ गई, हम वेलोसिटी भी पता कर सकते हैं। वेलोसिटी क्या होती है? वेलोसिटी होती है लेमडा बाई, अ, टाइम पीरियड। तो लेमडा की वैल्यू है वन एट, टाइम पीरियड की वैल्यू है टेन सेकेंड, इसकी वैल्यू आ जाती है one point eight centimetre per second. तो ये भी गलत आ रहे हैं। तो हमारे पास एक्चुअली आंसर सिर्फ बी करेक्ट आ जाएगा। ये भी अच्छा क्वेश्चन था। तो हमें सारी की सारी फॉर्म्स याद रखनी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। चार तरीके से हम किसी भी वेव इक्वेशन को लिख सकते हैं। आगे चलते हैं। ये एक इंटरेस्टिंग सवाल है। The transverse wave represented by the equation, ये एक इक्वेशन है, हैज़ एम्पलीट्यूड। अब हमें फिर से वही सब चीज़ें चेक करनी है जो हमने पिछले क्वेश्चन में करा था। तो इसको हम किस तरीके से कर सकते हैं, देखो हम फिर इसको लिख सकते हैं। हाँ, यहाँ पर पहली बात एम्पलीट्यूड देख करके लगेगा कि फोर है। देखो फोर एम्पलीट्यूड नहीं है, four into sine pi by six ये हमारा एम्पलीट्यूड है। ये क्यों इन्होंने अलग करके खाली ट्रिक करने के लिए इन्हें क्वेश्चन रख दिया। पाई बाई सिक्स कितना होता है? साइन पाई बाई सिक्स की वैल्यू होती है वन बाई टू। तो एक्चुअली हमारी जो वेव की इक्वेशन है वो है y is equal to two sine of three x minus fifteen t. अब यहाँ पर इस इक्वेशन को देख करके हमें पता चलता है, देखो t का जो कोफिशिएंट है वो होता है हमारा ओमेगा टी। तो यहाँ से ओमेगा की वैल्यू आ जाती है omega is equal to fifteen radian per second. अब ओमेगा आ गई है तो क्या हम इससे टाइम पीरियड निकाल सकते हैं? देखो हमारे पास होता है omega is equal to two pi by time period. तो टाइम पीरियड की वैल्यू आ जाती है टू पाई बाय फिफ्टीन सेकेंड। तो ये हमारा ऑप्शन नहीं है, पीरियड की वैल्यू पाई बाय फिफ्टीन नहीं है, टू पाई बाय फिफ्टीन है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हम चेक कर लेते हैं कि क्या हमारी स्पीड ऑफ प्रोपगेशन है। स्पीड ऑफ प्रोपगेशन के लिए हम आ जाएंगे के। के क्या होता है? ये वाला जो एंगुलर वेव नंबर होता है, इसकी वैल्यू कितनी होती है? इसका फॉर्मूला होता है k is equal to omega by v. यहाँ से v की वैल्यू आ जाएगी ओमेगा डिवाइडेड बाय के। यहाँ से ओमेगा थी फिफ्टीन, के की वैल्यू थी कितनी? थ्री, तो ये कट जाएगा, हमारा आंसर आ जाता है फाइव। तो यहाँ पर ये फाइव दिख रहा है, ये हमारा करेक्ट आंसर है। फिर भी हम बाकी ऑप्शंस को चेक कर लेते हैं। क्या वेवलेंथ है? वेवलेंथ कैसे पता करेंगे? देखो हमें पता है कि k is also equal to two pi by lambda. यहाँ से लेमडा की वैल्यू आ जाती है lambda is equal to two pi divided by k, और k की वैल्यू कितनी है? k की वैल्यू है यहाँ पर थ्री, तो हमारे पास लेमडा की वैल्यू आ जाती है टू बाई थ्री पाई, जबकि एक्चुअली यहाँ पर कुछ और ऑप्शन आ रहा है फोर पाई बाई थ्री आ रहा है, तो ये भी हमारा आंसर नहीं है। और एम्पलीट्यूड तो हम चेक कर ही चुके हैं कि हमारे एम्पलीट्यूड की वैल्यू टू है ना कि फोर, तो ये भी हमारा आंसर नहीं है। हमारे पास सिर्फ एक करेक्ट आंसर है जो है speed of propagation is five. Again यहाँ पर इन्होंने यूनिट्स को मेंशन नहीं किया है, ये भी अच्छा सवाल था। In a sinusoidal wave, the time period for a particular point to move from maximum displacement to zero displacement is zero point one seven zero second. The frequency of the wave is.
बहुत अच्छा सवाल है। हमारे पास जो भी पार्टिकल होता है, इसको सॉल्व करने की कोशिश करो वीडियो पॉज करके। कोई भी पार्टिकल होता है वेव में क्या होता है, पहले वो मैक्सिमम पोजीशन पे जाएगा, एस एच एम की तरह ही है, फिर वापस मीन पोजीशन पे आएगा, फिर से मैक्सिमम पोजीशन पे आएगा और इधर आ जाएगा वापस इस तरीके से। तो ये पूरा का पूरा होता है हमारा टाइम पीरियड टी। और सिमेट्री से हमें पता चलता है इसमें जो हर एक पार्ट है उसका जो टाइम लगता है वो भी होता है टी बाई फोर। हमें क्या बोला, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट से जीरो डिस्प्लेसमेंट आने में उसको टाइम लगा है कुछ इतना, तो हमारे पास आ गया T by four is equal to point one seven, यानी T is equal to four into point one seven which is equal to point six eight second. अब यहाँ से हमें पता करनी है फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी होती है one by T which is equal to one divided by point six eight, या फिर मैं इसको point six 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 ही मान लूँ तो वो हो जाता है हमारा one divided by two by three, यानी कि three by two which is approximately equal to one point five, जो हमारा ऑप्शन आया वन पॉइंट फोर सेवन, तो हमारा आंसर आता है ए, ए हमारा आंसर है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। The speed of a wave in a medium is 960 meter per second. If 3600 waves are passing through a point in the medium in 1 minute, then the wavelength of the wave is. बहुत ही अच्छा सवाल है ये। देखो हमारे पास एक पॉइंट है, वहाँ से इस तरीके से ये हमारी वन वेव थी, ये टू थी, ये थ्री वेव थी, इस तरीके से एक मिनट में इतनी waves आगे चली जाती हैं। और वो आगे जा क्यों रही है? क्योंकि वेव की उस डायरेक्शन में कुछ वेलोसिटी है। तो हम बोलेंगे velocity into time is equal to distance, ठीक है। वेलोसिटी हमें पता करनी है, टाइम कितना है, एक सेकंड नहीं है, एक मिनट है। देखो ध्यान से पढ़ो, वन मिनट है, तो यहाँ पे हम इसको कर देंगे sixty second is equal to distance. हम कितना ज़्यादा आगे चल गए हैं, डिस्टेंस हम आगे चले गए हैं थ्री सिक्स ज़ीरो ज़ीरो waves, तो थ्री सिक्स ज़ीरो ज़ीरो लेमडा। यहाँ पर स्पीड की वैल्यू फिर से आप रख सकते हो, स्पीड की वैल्यू है नाइन सिक्सटी, तो ये ज़ीरो ज़ीरो से ज़ीरो ज़ीरो कट जाएगा, ये कट जाएगा, वन बाई सिक्स बचेगा। लेमडा की वैल्यू आ जाती है नाइन्टी सिक्स बाई सिक्स, जिसकी वैल्यू आ जाती है सिक्सटीन मीटर में हमारी कैलकुलेशन है, तो हमारी वेवलेंथ आ जाती है सिक्सटीन मीटर। ये काफ़ी ट्रिकी क्वेश्चन था, ट्रिकी इसलिए था क्योंकि ये वन मिनट है, वन सेकेंड नहीं है। तो बहुत लोग इसको सिक्सटीन का इंटू सिक्सटी, वो भी हमारा एक ऑप्शन होना चाहिए था यहाँ पे, ताकि सिली मिस्टेक रहे तो आप गलत ऑप्शन तो मार्क कर पाओ। पता नहीं क्यों ऐसा ऑप्शन बनाते नहीं है लोग। रिपीट हुआ ये क्वेश्चन, देखो the speed of wave in the medium is seven sixty metre per second. इस बार स्पीड की वैल्यू बस चेंज कर दिया, तो मैं इसको जल्दी से सॉल्व कर देता हूँ। सेवन सिक्सटी इंटू टाइम की वैल्यू इस बार एक मिनट की जगह दो मिनट है, तो यहाँ पर आ जाएगा one twenty is equal to three six zero zero lambda. अरे ज़ीरो से ज़ीरो ये कट गया, ज़ीरो से ज़ीरो कट गया और ये कट गया हमारा थ्री टाइम्स। लेमडा की वैल्यू आ जाती है seventy six divided by three which is approximately twenty five point three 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 metre. हमारा आंसर आता है बी। बहुत अच्छा सवाल था ये, और ऐसा फिर से रिपीट हुआ है। देखो, a hospital uses ultrasonic scanner, अच्छा ये वो वाला नहीं है क्या, to locate tumour in a tissue. The operating frequency of the scanner is इतना, फ्रीक्वेंसी दे रखी है इस बार। The speed of sound in a tissue is इतना, the wavelength of sound in tissue is close to, wavelength, wavelength, speed और फ्रीक्वेंसी, हमें इनके बीच में रिलेशन कौन सा पता है? हमें पता है v is equal to F lambda होता है। वेलोसिटी की वैल्यू है one seven zero zero metre per second. सब कुछ ऐसा यूनिट्स में लेके आओ। Velocity is equal to frequency की वैल्यू कितनी है? Four point two into ten raise to power mega है, ten raise to power six into lambda हमें पता करना है। ओके, तो यहाँ से सॉल्व करना बहुत ही आसान हो जाएगा। आ, ये आ जाता है seventeen divided by four point two into ten raise to power minus four is equal to lambda. और इसको आप इस तरीके से करोगे तो इसकी वैल्यू अप्रॉक्सीमेटली आ जाती है हमारी four into ten raise to power minus four is equal to lambda. तो हमारा आंसर ये आ जाता है। तो काफ़ी क्लोज मतलब ऑप्शन है, इसमें लिखा भी था tissue is close to. Next question देखते हैं। From a wave equation y is equal to point five sine two pi by three point two, ये जो भी इक्वेशन है, the frequency of the wave is, तो क्या हम यहाँ से फ्रीक्वेंसी पता कर सकते हैं? देखो फ्रीक्वेंसी पता करने के लिए हमें ओमेगा पता होनी चाहिए। यहाँ से ओमेगा की वैल्यू जल्दी से बताओ क्या है। ये two pi divided by three point two ये अंदर चला जाएगा, इस सिक्सटी फोर से मल्टीप्लाई होगा, ये पूरा का पूरा हमारे टी का कोफिशिएंट है ओमेगा टी, तो ये हमारी ओमेगा बन जाएगी। तो हमारे पास ओमेगा की वैल्यू आ जाती है two pi upon three point two into sixty four, ये हमारी ओमेगा है जिसको हम जानते हैं is equal to two pi F ऐसा होता है। तो यहाँ से देखो ये हमारा कट गया ट्वेंटी टाइम्स और हमारे पास टू पाई से टू पाई कट गया और फ्रीक्वेंसी की वैल्यू आ जाती है ट्वेंटी हर्ट्स। सी हमारा आंसर हो जाएगा। और ऐसा सवाल फिर से रिपीट हुआ है, बहुत ही आसान सवाल था। The frequency of a sinusoidal wave y is equal to this cos this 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 would be. यहाँ पर वीडियो पॉज करो, सॉल्व करने की कोशिश करो, नहीं कर रहे हो चलो देख लेते हैं। हमारे पास ओमेगा की वैल्यू क्या है, यहाँ पर देख के हमें पता चलता है टी का जो कोफिशिएंट है वो होता है हमारा omega, y is equal to A cos omega t minus k x, इस तरीके से। तो ओमेगा की वैल्यू आ जाती है omega is equal to two thousand is equal to two pi F. Frequency की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी सीधे सीधे थाउजेंड डिवाइडेड बाई पाई, तो इतने हर्ट्स, वो है हमारा ऑप्शन नंबर डी।
The equation of a sound wave is given as y is equal to a sin omega x, uh, sorry, kx plus omega t. अच्छा देखो यहाँ पर दोनों का पॉजिटिव साइन है, तो यानी कि वेव हमारी नेगेटिव एक्स डायरेक्शन में जा रही होगी, पर वो सब तो सवाल में पूछा ही नहीं है। The wavelength of this wave is, बहुत ही आसान है यार ये तो, के एक्स में ये जो के होता है, ये के क्या होता है, के होता है हमारा के टू पाई बाय लेमडा होता है। तो यहाँ पर two pi by lambda is equal to sixty two point four. ये मुझे कुछ कुछ वैसा दिख रहा है, देखो इसको सिक्सटी टू पॉइंट फोर को मैं लिख सकता हूँ thirty one point two into two, और थर्टी वन पॉइंट टू उसको मैं लिख सकता हूँ ten pi into two. Ten pi into two is equal to two pi by lambda. यहाँ से टू से टू कट गया, पाई से पाई कट गया, lambda is equal to one by ten, यानी कि पॉइंट वन यूनिट, जो भी यूनिट आई है डी हमारा आंसर आई है। ये क्यों कैलकुलेशंस ऐसी क्यों देते हैं, ये इसकी वैल्यू सिक्सटी टू पॉइंट एट दे देते हैं, हमारी कैलकुलेशन थोड़ी आसान हो जाती है। कोई बात नहीं। A transverse wave is represented by y is equal to a sin omega t minus kx. For what value of the wavelength is the wave velocity equal to the maximum particle velocity? ये बहुत इंटरेस्टिंग सवाल है, वीडियो को पॉज करो, सॉल्व करने की कोशिश करो। देखो हमारे पास क्या होता है, कोई भी वेव होती है ना, ऐसे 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 वेव जा इधर रही है वेलोसिटी v से, लेकिन यहाँ पर साथ में कुछ पार्टिकल भी हैं जो ऊपर नीचे इस तरीके से मूव करते हैं। तो जब पार्टिकल मीन पोजीशन पे होता है, वो पार्टिकल क्या एस एच एम कर रहे हैं, जिस वक्त पार्टिकल मीन पोजीशन पे होता है तो उसकी वेलोसिटी मैक्स होती है, नीचे की तरफ या ऊपर की तरफ, मीन पोजीशन पे होना चाहिए। यहाँ पे जाएगा मैक्सिमम पे पहुँच जाएगा, उसकी वेलोसिटी फिर जीरो हो जाएगी, फिर वो वापस नीचे आने लग जाएगा। तो यहाँ पर हम अगर इसकी मान लो कोई equation y is equal to a sine omega t minus k x, किसी भी पार्टिकल के लिए उसका एक्स कोऑर्डिनेट तो वही रहता है, वो इधर उधर तो जा नहीं रहा है, एक्स कोऑर्डिनेट की वैल्यू तो सेम रहती है। तो इस के एक्स को किसी एक पार्टिकल के लिए, किसी भी पार्टिकल के लिए हम कांस्टेंट मान सकते हैं। तो अगर मैं इस d y by d t कर दूँ, d y by d t इसको डिफ्रेंशिएट करूँ, तो उससे मेरे को वेलोसिटी की वैल्यू मिलती है a omega cos omega t minus k x. अगर मुझसे वेलोसिटी की मैक्सिमम वैल्यू पूछी जाए तो वो वैल्यू तब होगी जब ये कॉस वाली टर्म की वैल्यू मैक्सिमम यानी कि वन हो जाएगी। तो हमारे पास मैक्सिमम हाँ वेलोसिटी हो जाती है ए ओमेगा, इसको मैं लिख दूंगा v max is equal to a omega, और इसको हमें किससे इक्वेट कर देना है, इसको हमें wavelength, for what value of the wavelength the wave velocity, हमें वेव वेलोसिटी को इक्वेट कर देना। वेव वेलोसिटी कितनी होती है, यहाँ पर वेव वेलोसिटी होती है, ये के से हमें पता चलता है, ठीक है। तो वेव वेलोसिटी होती है के is equal to omega by v, velocity is equal to omega by k. तो यहाँ आ जाएगा हमारा ओमेगा बाय के। यहाँ पर देखो ये इस तरीके से कट गया और हमारे के की वैल्यू आ जाती है वन बाय ए। के की वैल्यू ऑल्सो क्या होती है, k is equal to two pi by lambda, तो is equal to k is equal to two pi by lambda. यहाँ से लेमडा की वैल्यू आ जाती है टू पाई ए और यही हमारा आंसर हो जाता है टू पाई ए। ये हमारी फ्रीक्वेंसी होनी चाहिए। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है ये। A transverse wave is represented by the equation blah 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 blah. अच्छा, इस बार दूसरी फॉर्म में देखो two pi by lambda V T minus x, ठीक है। For what value of lambda is the maximum particle velocity equal to two times the wave velocity. पिछला वाला ही क्वेश्चन है। देखो, आ, वी पार्टिकल की max is equal to two times V wave. Particle की मैक्सिमम वेलोसिटी कितनी होती है, A omega is equal to two times V. अच्छा, वेलोसिटी तो यहाँ हमें दे ही रखी है, हमें कुछ कैलकुलेशन ही नहीं करनी पड़ेगी, बस हमें वैल्यूज़ रखनी है। देखो ए की वैल्यू कितनी है, ए है हमारा वाई नॉट, तो यहाँ पे हम रख देंगे वाई नॉट। ओमेगा की वैल्यू कितनी है, देखो यहाँ पर जो भी टी का कोफिशिएंट होता है वही ओमेगा होता है। टी का कोफिशिएंट क्या है, वी, नहीं सिर्फ वी नहीं है, ये टू पाई बाई लेमडा भी उसी में मल्टीप्लाइड है, तो टू पाई बाई लेमडा भी हो जाएगा यहाँ पे y naught into two pi by lambda times v is equal to two times v. यहाँ से आप देखोगे v से ये v इस तरीके से कट जाता है, टू से टू कट जाता है। हमको क्या पूछा है, वेवलेंथ पूछी, यानी कि lambda is equal to pi y naught. ये है हमारा ऑप्शन नंबर डी। बहुत सिंपल क्वेश्चन था और रिपीट हुआ ये क्वेश्चन। देखो the equation of a simple harmonic wave is given by, ये हमारी इक्वेशन है, where x and y are meters and t is in second, the ratio of maximum particle velocity to the wave velocities. तो हमारे पास v particle divided by v wave, हमसे ये पूछा है। V particle होती है a ओमेगा, v wave हो जाती है हमारी, आ, k होता है क्या, आ, ओमेगा बाय k। तो यहाँ इस तरीके से कट जाएगा और इसकी वैल्यू हो जाती है a इंटू के। हमें ये पता करना है। एम्पलीट्यूड की वैल्यू कितनी दे रखी है, थ्री। के की वैल्यू कितनी है, देखो यहाँ पर k यानी कि x का कोफिशिएंट क्या है, वो माइनस वन नहीं है, x का कोफिशिएंट में ये पाई बाई टू भी मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो इसकी वैल्यू आ जाती है पाई बाई टू, तो इसकी वैल्यू आ जाती है थ्री बाई टू पाई। हमसे जो रेशियो पूछा था, ये अजीब से रेशियो क्यों पूछा था, उसकी वैल्यू है थ्री बाई टू पाई। हमारा आंसर हो जाता है बी। ऐसे ही और एक सवाल है जो आया हुआ है, तो आपको सारी की सारी waves equations लिखना आना चाहिए। A transverse wave propagating along x axis represented by this is equal to, ये एम्पलीट्यूड है, ये के है, ये ओमेगा है, ये इनिशियल फेज है। Where x is in meter, t is in second, the speed of the wave is, speed of the wave v wave.
is equal to omega by K. Omega की वैल्यू कितनी है, देखो यहाँ पर ओमेगा की वैल्यू आ जाती है फोर पाई, तो फोर पाई डिवाइडेड बाई के की वैल्यू कितनी है, के की वैल्यू है एक्स का कोएफिशिएंट यानी point five pi, point five pi, pi से पाई कट के ये आंसर आता है एट, एट मीटर पर सेकेंड होगा। सी हमारा आंसर हो जाएगा। एग्जैक्ट सेम क्वेश्चन फिर से रिपीट हुआ है, देखते जाओ, बस यही चीज़ें चल रही हैं। The equation of a travelling wave is, ये हमारी इक्वेशन है, ओके, ओमेगा की वैल्यू 180 है, के की वैल्यू 6 है, वेयर वाई इज इन माइक्रॉन्स, ठीक है, माइक्रॉन्स में, T is in second, X in metre. The ratio of maximum particle velocity to velocity of wave propagation is. बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है ये, देखना इसमें गलती कहाँ होती है। हमारे पास x मीटर में है लेकिन y माइक्रॉन में है, तो यानी कि ये जो वैल्यू है ये भी माइक्रॉन में होगा, तो ये ten raise to power minus six हमें यहाँ पर मल्टीप्लाई करना रहेगा। तो हमसे क्या पूछा है, ratio of maximum particle velocity to velocity of wave propagation. हमें पूछा है v particle divided by v wave, इसकी वैल्यू हो जाती है ए ओमेगा डिवाइडेड बाई यहाँ पर आ जाता है ओमेगा बाई के, तो ये फिर से कट किया जाता है ए इंटू के हमें बताना है। एम्पलीट्यूड की वैल्यू कितनी है, यहाँ पर देख के लगेगा एम्पलीट्यूड 60 है, लेकिन क्योंकि ये माइक्रॉन्स में है तो 60 into ten raise to power minus six micro millimetre, micrometre, microns, micron है क्या, माइक्रॉन तो वज़न होता है नापने के लिए, तो वज़न फ्लक्चुएट कर रहा है, क्या हो रहा है ये। ओके, के की वैल्यू यहाँ से मिल जाती है हमें 6, तो यहाँ पे मैं इसको मल्टीप्लाई कर दूंगा 6, हमारे पास आंसर आता है 360 into ten raise to power minus six, या फिर मैं इसको लिख सकता हूँ three point six into ten raise to power minus four. ये हमारा ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अच्छा सवाल था। The equation of a wave is represented by y is equal to a omega t minus kx. The velocity of the wave will be. इससे सिंपल सवाल नहीं हो सकता कुछ भी। वेलोसिटी होती है हमारी ओमेगा बाई के। ओमेगा क्या है, टी का कोफिशिएंट यानी कि 100, तो यहाँ पे आ जाएगा 100 डिवाइडेड बाई के क्या होता है, के होता है हमारा एक्स का कोफिशिएंट जिसकी वैल्यू है 1/10, तो 1 डिवाइडेड बाई 10 यानी कि 1000 मीटर पर सेकेंड। डी हमारा आंसर आ गया। बहुत ही आसान सवाल था। The time of reverberation of a room, जब रूम में आवाज़ गूंजती है उसे रिवर्ब बोलते हैं, of a room A is 1 second. What will be the time in second of reverberation of a room having all the dimensions double of those of room A? देखो हमारे पास मान लो ये रूम है इस तरीके से, हम यहाँ पे खड़े होके चिल्लाते हैं तो यहाँ से वेव जाती है, टकरा के वापस आती है, उसमें उसको कुछ टाइम लगता है, उसकी, उसका है आ, उस वन सेकेंड उसको टाइम लगा। अब मैंने अगर सारे डायमेंशंस डबल कर दिए तो ये रूम इस तरीके से डबल हो जाएगा। तो हमारी वेव को यहाँ से डबल डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ेगा, तो उसको वापस आने में टाइम भी डबल लग जाएगा। तो हमारा आंसर आता है टू सेकेंड हमें लगना है टाइम, डी हमारा आंसर आता है। कोई कैलकुलेशंस करने की ज़रूरत नहीं है, बस कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए। अगला सवाल देखें, the phase difference between two waves represented by this and this is equal to, यार ये तो बहुत ही सिंपल सवाल है, ये हम कर चुके हैं पहले। आ, देखो यहाँ पर हमारे पास y1 की value y1 is equal to amplitude की वैल्यू मैं नहीं लिखूंगा, A sine hundred t minus x by fifty plus point five. Y two को, y2 देखो यहाँ पर कॉस में दिया हुआ है, तो कॉस को हमें साइन में करना पड़ेगा तभी हम कंपेयर कर पाएंगे, है ना। तो कॉस थीटा हो जाता है हमारा sine of theta plus pi by two. तो यहाँ पर हम वाई टू की वैल्यू लिख देंगे, y two is equal to A sine, या उसका जो भी ए है, हाँ सेम ही है, हंड्रेड टी माइनस, सॉरी यहाँ पे प्लस प्लस चला था, x by fifty plus ninety degree pi by two, pi by two को रेडियन में करना पड़ेगा, तो रेडियन हो जाता है, मतलब पाई बाई टू तो रेडियन में ही है, उसकी वैल्यू हो जाती है वन पॉइंट फाइव सेवन। तो अब इन दोनों में देखो कितना फेज डिफरेंस है, ये वाली टर्म तो दोनों में सेम है, यहाँ पे वन पॉइंट फाइव सेवन, यहाँ पे पॉइंट फाइव है, तो हम लिख देंगे delta phi is equal to phi two minus phi one which is equal to one point five seven minus point five which is equal to one point zero seven radians. One point zero seven radian हमारा आंसर आ जाता है। Next question, two sound waves having a phase difference of sixty degree have a path difference of, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। अब साउंड वेव से आप कंफ्यूज मत होना, अभी अभी साउंड वेव है तो भी मैं इसका वो एम्पलीट्यूड वाला डायग्राम ऐसे ही बनाता हूँ। देखो ये हमारे पास एक वेव है, इसी तरीके से हमारे पास दूसरी वेव होगी ऐसे, इन दोनों के बीच में कोई फेज डिफरेंस नहीं अभी, है ना, देखो एकदम सिंक्रोनाइज है। लेकिन अगर मैं इसको थोड़ा सा आगे ले जाऊं इस तरफ, तो देखो अभी मैं इसको हाफ डिस्टेंस ले गया हूँ तो पाई पाई का फेज डिफरेंस आ गया। अगर मैं इसको पूरा इधर ले जाऊँगा तो इसको हम बोलते हैं टू पाई का फेज डिफरेंस आ गया। हमसे पूछा है कितना है, सिक्सटी डिग्री, यानी पाई बाई थ्री हमें लेके जाना है, तो हमें इसको एक्चुअली इतना आगे लाना पड़ेगा। और ये जो डिस्टेंस हो जाता है वो कितना हो जाएगा, देखो टू पाई में हमारे पास आ जाता है लेमडा का डिफरेंस, तो हमारे पास आ जाएगा इस बार आ, सिर्फ पाई में आ जाता था हमारे पास लेमडा बाई टू, और पाई बाई थ्री में हमारे पास आ जाएगा लेमडा बाई सिक्स का फेज डिफरेंस। तो डी हमारा आंसर हो जाएगा। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था ये, बहुत ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन था।
Velocity of sound waves in air is 330 metre per second, ठीक है। For a particular sound wave in air, a path difference of 40 centimetre is equivalent to phase difference of 1.6 pi. The frequency of this wave is. देखो इसको कैसे करेंगे हम, हमें पाथ डिफरेंस दिया है 40 सेंटीमीटर का, उसके कारण इतना फेज डिफरेंस आ गया। तो ये कैसे होता कैसे है, हमारे पास इक्वेशन क्या होती है, y is equal to A sine omega t minus k x. या तो समय बीतता जाता है उसके कारण हमारा ये फेज इंस्टेंटेनियस फेज बदलता है, या फिर हम x में आगे पीछे जाएं तो उसके कारण ये के एक्स वाली टर्म के कारण हमारी वैल्यूज़ चेंज होती हैं। तो हमें पता है कि के एक्स के कारण जो फेज डिफरेंस आया है वो है 1.6 पाई, तो मैं लिख दूंगा k into x is equal to 1.6 pi. K की वैल्यू हमें आ, पता करनी है, कि हम पता कर लेंगे, और x की वैल्यू दे रखी है 40 सेंटीमीटर, तो उसको मैं 40 नहीं लिखूंगा 0.4 लिखूंगा, क्योंकि सब हमें ऐसा ही में करना पड़ेगा, इज इक्वल टू 1.6 पाई। अच्छा, k की वैल्यू कितनी हो जाती है, k होता है omega by v, omega divided by velocity कितनी है, हमें साउंड की वेलोसिटी की वैल्यू दे रखी है यहाँ पर 330 मीटर पर सेकेंड, यहाँ लिख देंगे 330 into point four is equal to 1.6 pi. अच्छा, ये एक्चुअली हो जाएगा हमारे पास, इसकी वैल्यू कट के 4 हो जाती है। ओमेगा आ गया, omega is equal to two pi f, two pi f is equal to four into three thirty pi. यहाँ देखो पाई से पाई कट गया, ये टू कट गया, हमारा आंसर आता है frequency is equal to six sixty hertz, और यही हमारा आंसर भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन है ही नहीं, हम आ गए हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। आपने देखा कि वेव इक्वेशन से रिलेटेड बहुत सारे questions थे और चार तरीके की हमारी वेव इक्वेशन होती थी। नेक्स्ट है वेव वेलोसिटी क्या होती है। तो पहले हम देखते हैं स्ट्रिंग्स में वेव वेलोसिटी कैसे नापी जाती है। मान लो हमारे पास कोई एक स्ट्रिंग है, उसमें अगर मैं यहाँ पर कुछ डिस्टर्बेंस करता हूँ तो डिस्टर्बेंस इस डायरेक्शन में ट्रैवल करता है और उसकी वेलोसिटी होती है टी बाय म्यू। यहाँ पर टी स्ट्रिंग को कितनी तेज़ी से हमने खींचा हुआ, उसमें कितनी टेंशन है, म्यू इस स्ट्रिंग की लीनियर मास डेंसिटी होती है, जैसे आधा किलो पर मीटर या कोई भी इसकी वैल्यू हो सकती है। फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होती है और जब भी आ, कोई भी हमारी वेव ट्रैवल करती है तो, तो उससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है उनको देखते हैं। A string of seven metre length has a mass of इतना, तो यहाँ से हम म्यू की वैल्यू पता कर सकते हैं। देखो म्यू होता है हमारा mass per unit length, mass की वैल्यू point zero three five K G, length है इसकी सेवन मीटर, तो यहाँ से देखो ये भी कट जाएगा, जीरो फाइव यहाँ पे आ जाएगा equal to zero point zero zero five kilogram per metre. हमारे पास लीनियर मास डेंसिटी आ गई। If tension in the string is 60.5 newton then speed of the wave, देखो यहाँ से स्पीड की वैल्यू आ जाती है v is equal to under root T by mu. Simple formula है, देखते हैं कैलकुलेशंस कितनी सिंपल होती है। T is equal to 60.5 divided by point zero zero five which is equal to ये आ जाएगा हमारा six zero five divided by five zero zero, और इसको आप करोगे तो ये टेन रूट के बाहर ले लूँगा मैं, सिक्सटी हो जाता है हमारा, वन टू वन, तो ये हो जाता है हमारा टेन, अच्छा ये into eleven which is equal to one one zero metre per second C. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था यार, पहली बार neet में ऐसा हो रहा है कि कैलकुलेशंस आसानी से हो जा रही हैं, नहीं तो कुछ तो भी रैंडम कैलकुलेशंस करनी पड़ती थी। तो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन लगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और ये दो बार रिपीट भी हुआ है, शायद फिर से रिपीट हो जाए, <laughs> बहुत आसान भी था, बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड था। A uniform rope of length L, ये काफ़ी अच्छा सवाल है, इसको ध्यान से समझना और सॉल्व करने की कोशिश करना वीडियो को पॉज करके। A uniform rope of length L and mass M one hangs vertically from a rigid support. तो एक रस्सी है उसको लटका देते हैं पहले, तो यहाँ पे एक रिजिड सपोर्ट है हमारे पास, ठीक है, और इसका खुद का मास है एम वन, इसकी लेंथ है एल, और उससे एक ब्लॉक एम टू मास का हमने यहाँ पे लटका दिया है। M two is attach to the free end of the rope. A transverse pulse of wavelength lambda one is produced at the lower end of the rope. यहाँ पर हमने lambda 1 का एक डिस्टर्बेंस बना दिया, वो डिस्टर्बेंस ऊपर प्रोपोगेट करेगा। The wavelength of the pulse when it reaches the top of the rope is lambda 2. तो the ratio of lambda 2 by lambda 1 is, तो यहाँ पर हमने जो भी, अ, इस तरीके से वेवलेंथ में डिस्टर्बेंस क्रिएट किया, तो यार यहाँ से वो ऊपर ट्रैवल करेगी, और जब वेव ट्रैवल करती है तो उसकी कुछ स्पीड होती है। स्पीड क्या होती है? Velocity is equal to under root T by mu. लेकिन वो जैसे जैसे ऊपर जाएगी तो हमारी रस्सी की क्या टेंशन अलग अलग है। यहाँ पर रस्सी को सिर्फ नीचे इस मास को सपोर्ट करना है, जब आप यहाँ पहुँच जाओगे तो इस पूरे मास को यानी रस्सी के मास को भी हमें नीचे की तरफ कंसिडर करना पड़ेगा, उसके कारण भी फोर्स लग रहा होगा। तो यहाँ पर टेंशन ज़्यादा होगी, टेंशन ज़्यादा होगी तो वेलोसिटी ज़्यादा होगी, और हमें पता है v is equal to F lambda. Frequency कभी चेंज नहीं होती, अगर हमारी वेलोसिटी बड़ी है तो लेमडा की वैल्यू कम हो जाएगी। तो यहाँ पर हमें वही कैलकुलेशंस कर लेनी है। ओके, हमें पता है v is equal to F lambda होता है और फ्रीक्वेंसी, अ, कभी बदलती नहीं है, तो हम क्या लिख सकते हैं, F is equal to V divided by lambda. अब ये कांस्टेंट रहेगा, यानी कि V two by lambda two is equal to V one by lambda one. हमसे पूछा क्या है, lambda two by lambda one का रेशियो पूछा है, है ना। हमसे पूछा है lambda two by lambda one which is equal to, uh, V two by V one. अब V two by V one कैसे पता करोगे, ये हो जाता है, देखो वी टू की वैल्यू क्या हो जाएगी, under root T two by mu divided by under root of T one by mu.
यहाँ पर ये म्यू से म्यू कैंसिल हो गया। देखो यहाँ से जब आप ऊपर जाओगे तो टेंशन की वैल्यू ज़रूर बदल रही है, लेकिन इसकी जो लीनियर मास डेंसिटी है वो तो कांस्टेंट थी, रस्सी भी लीनियर मास डेंसिटी तो चेंज नहीं हो रही। ये था हमारा पॉइंट वन, ये है हमारा पॉइंट नंबर टू। तो अब यहाँ पर जो हमारा आंसर आ जाएगा, इसकी वैल्यू हो जाएगी under root of T two divided by T one. T two यहाँ पर जो टेंशन होगी उसमें एम वन और एम टू दोनों का मास कंसिडर किया जाएगा, तो ये हो जाएगा M one plus M two times G, और नीचे आएगा हमारा सिर्फ एम टू जी। ये जी से जी भी कैंसिल हो जाएगा, हमारा आंसर आ जाता है M one plus M two divided by M two, यानी ये हमारा आंसर बी हमारा करेक्ट आंसर है। इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। वेलोसिटी ऑफ साउंड, इस टॉपिक से भी ठीक ठाक अमाउंट में questions पूछे गए हैं। वेलोसिटी ऑफ साउंड का एक ही फॉर्मूला होता है, v is equal to under root of E by rho. यहाँ पर ई होता है हमारा इलास्टिसिटी मॉड्यूलस। जैसे अगर हम सॉलिड की बात करेंगे तो इलास्टिसिटी मॉड्यूलस सॉलिड्स में होता है यंग्स मॉड्यूलस या वाई, जो हमने मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड्स में पढ़ा था। लिक्विड्स के लिए वाई की जगह हम यूज़ करते हैं बी का, जो था हमारा बल्क मॉड्यूलस, ये हमने मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ फ्लूइड्स में पढ़ा है इसके बारे में। गैसेज में हम पी यूज़ करते हैं यहाँ पर, तो ये हमें न्यूटन ने बताया था कि हम अगर ई की जगह पे पी यूज़ कर लेंगे तो हमें वेलोसिटी ऑफ साउंड हो जाएगी। तो ये न्यूटन का फॉर्मूला उन्होंने अज्यूम किया था कि आइसोथर्मल कंडीशंस होती हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता है, एक्चुअली में एडियाबेटिक होता है, क्योंकि हमारा साउंड का ट्रांसफ़र इतनी जल्दी होता है कि हीट ट्रांसफ़र होने के लिए इनफ अमाउंट ऑफ टाइम मिल नहीं पाता, तो हम इसको एक एडियाबेटिक प्रोसेस मान के चलते हैं और इसीलिए पी की जगह हम गामा पी वहाँ पर यूज़ करते हैं। तो हमारे पास फॉर्मूले इस तरीके से आ जाते हैं। ये वाला फॉर्मूला गलत है, लेकिन पता होना चाहिए कि ये न्यूटन ने थोड़ा सा एरर वाला फॉर्मूला बताया था, एक्चुअली गामा पी हमें यूज़ करना होता है। फिर हमारी जो साउंड की इक्वेशन होती है, उस बार जो साउंड वेव मूव करती है, तो साउंड वेव में ऐसे हाँ, वेरिएशन नहीं होता है, जिस डायरेक्शन में साउंड ट्रैवल करता है उसी डायरेक्शन में हमारे पास इस तरीके से प्रेशर ट्रैवल करता हो जाता है। तो कभी कंप्रेशन होता है, कभी रेयरफैक्शन होता है, तो इसीलिए हमारे पास प्रेशर की वैल्यू कभी कम या कभी ज़्यादा होती है। तो हम लिखते हैं कि जो चेंज इन प्रेशर है किसी भी पॉइंट पे is equal to delta P naught, change in pressure का कुछ मैक्सिमम वैल्यू होती है जो एम्पलीट्यूड हो जाता है, और cos omega t minus k x हमारी वैल्यू। ये वैसे ही हो गया y is equal to A sine omega t minus k x, वैसी इक्वेशन है, बस एम्पलीट्यूड की जगह इस बार चेंज इन प्रेशर होता है और वाई की जगह हमारे पास डेल्टा पी होता है। ओके, और हमारे पास डेल्टा पी नॉट की वैल्यू अगर हमसे कोई कैलकुलेट करने को बोले, क्योंकि प्रेशर और इंटेंसिटी, जैसे एम्पलीट्यूड और इंटेंसिटी और फ्रीक्वेंसी का जो फॉर्मूला है उसी से हमारे पास डेल्टा पी नॉट की वैल्यू आ जाती है under root of two rho V I. यहाँ पे आई इंटेंसिटी है तो इसी को आप रीअरेंज करोगे तो इंटेंसिटी का फॉर्मूला भी बन जाता है I is equal to delta P naught square upon two rho V. बस इसी पे बेस सारे के सारे questions आते हैं। मेनली इतनी भी चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ती, आप देखोगे कि इनमें से भी बहुत कम फॉर्मूलों की हमें ज़रूरत पड़ती है। क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू करते हैं।
Which one of the following statement is true? Okay, इनमें से कौन सा सही है? The sound waves in air are longitudinal while the light waves are transverse. तो ये तो सही लग रहा है, साउंड waves आर लॉन्गिट्यूडनल, जिस डायरेक्शन में जाना होता है उसी डायरेक्शन में वो होती है। ऐसे कभी ज़्यादा प्रेशर होता है, कभी रेयर फ्रैक्शन आ जाता है, फिर अपने पास कंप्रेशन आ जाता है, फिर रेयर फ्रैक्शन आता है, तो ये करेक्ट लग रहा है। लाइट waves हमारे पास जिस डायरेक्शन में जाना होता है उसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में उनका मोशन होता है। देखो मतलब पार्टिकल्स का मोशन नहीं होता है, हमारे फील्ड्स की स्ट्रेंथ को हम इस तरीके से बनाते हैं। तो हमारे पास ये ऑप्शन करेक्ट आ गया। दूसरे ऑप्शन पढ़ लेते हैं। Both light and sound waves in air are longitudinal, नहीं। Both light and sound waves can travel in vacuum, no, sound can not travel in vacuum. Both light and sound waves in air are transverse, ये भी नहीं होता है, साउंड waves हमारी लॉन्गिट्यूडनल waves होती हैं। ओके, आगे चलते हैं। With the propagation of a longitudinal wave through a material medium, the quantities transmitted in propagation direction are. तो प्रोपगेशन के डायरेक्शन में क्या जाता है लॉन्गिट्यूडनल waves में? देखो यहाँ पर energy, momentum and mass, energy, energy and mass, energy and linear momentum. हमारा सिर्फ एक्चुअली एनर्जी प्रोपगेट करती है, बाकी जो मास होता है वो तो वहीं पे थोड़ा बहुत इधर उधर होता है, उसको प्रोपगेशन हम नहीं बोलेंगे। प्रोपगेशन मतलब बहुत दूर तक जाना। तो ऐसे में हमारे पास सिर्फ आंसर आता है एनर्जी, बाकी सब चीज़ें थोड़ा थोड़ा इधर उधर इधर उधर होती रहती हैं। एनर्जी है जो बहुत दूर तक इस तरीके से प्रोपगेट हो जाती है, तो प्रोपगेशन में सिर्फ एनर्जी आएगी। When sound wave travel from air to water, which of the following remains constant? इसका जवाब तो हमें सभी को पता है। साउंड वेव जब भी या कोई सी भी वेव जाती है तो हमारी वेलोसिटी मीडियम पे डिपेंड करती है, फ्रीक्वेंसी नहीं बदलती है, फ्रीक्वेंसी हमेशा वही रहती है। और क्योंकि फ्रीक्वेंसी नहीं बदलती है तो हमारे पास इक्वेशन है v is equal to F lambda. अगर वेलोसिटी बदली है, फ्रीक्वेंसी नहीं बदली है तो लैम्डा को भी बदलना पड़ेगा, तो वेवलेंथ भी बदल जाती है। तो सिर्फ हमारी फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट रहती है। Next question is the velocity of sound in any gas depends upon. तो हमारे पास वेवलेंथ ऑफ द साउंड, अच्छा साउंड की वेलोसिटी किस चीज़ पे डिपेंड करेगी? Velocity of sound is equal to under root of gamma P by rho. तो इसमें देखो वेवलेंथ से फ़र्क नहीं पड़ता, आप किसी भी वेवलेंथ की वेव को डालो वहाँ पर वो सेम स्पीड से जाती है, तो ये हमारा आंसर नहीं है। Density and elasticity of gas, तो ये हमारा वही इलास्टिसिटी एंड डेंसिटी हो जाता है, तो पी बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। Intensity of sound waves only, इस पर भी डिपेंड नहीं करेगी। Amplitude and frequency of sound, इस पर भी डिपेंड नहीं करेगी। तो हमारे पास आंसर आ जाता है बी, बी हमारा आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ही सिंपल सिंपल क्वेश्चन आ रहे हैं, अब कैलकुलेशन वाले तो आए थोड़ा। What is the effect of humidity on sound waves when humidity increases? ये बहुत ही अच्छा सवाल है। कैसे अच्छा सवाल है? देखो हमारे पास वेलोसिटी ऑफ साउंड होती है under root of gamma P by rho.
अब हम मान लो जैसे कोस्टल एरिया में रह रहे हैं या कहीं पे भी रह रहे हैं, अचानक से अगर हमारे ह्यूमिडिटी बढ़ जाती है, इसका मतलब क्या हो गया, हवा में वाटर वेपर्स आ गई, ठीक है। क्या हमारा एटमॉस्फेरिक प्रेशर चेंज होता है? थोड़ा बहुत चेंज होता है, लेकिन उतना ज़्यादा चेंज नहीं होता है। एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वैल्यू 1.01 into ten to power five pascal जो होता है उसके आसपास ही इसकी वैल्यू रहने वाली होती है। लेकिन क्या डेंसिटी में चेंज आता है? यस, डेंसिटी में चेंज आता है, क्योंकि अगर हमारे आसपास मान लो ड्राई एयर है, ठीक है, ड्राई एयर, तो ड्राई एयर में क्या क्या चीज़ें होती है, उसमें ऑक्सीजन होती है, उसमें नाइट्रोजन होती है, काफ़ी हैवी गैसेज हैं ये। किसके कंपैरिजन में? अगर हम कंपेयर करें ह्यूमिडिटी यानी वाटर से, तो वाटर होता है एच टू ओ। इन सभी में आप देखोगे तो वाटर सबसे ज़्यादा हल्का है। अगर हवा में ह्यूमिडिटी बढ़ी है तो कहीं ना कहीं उसकी फिर डेंसिटी कम हो जाती है, क्योंकि अब कम मास वाले पार्टिकल्स हवा में ज़्यादा आ चुके हैं, तो हमारे डेंसिटी की वैल्यू थोड़ी सी कम हो जाएगी। अगर डेंसिटी कम होगी इसका मतलब वेलोसिटी बढ़ेगी। तो इससे हमें पता चलता है कि speed of sound wave is more when humidity increases, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा ए। तो ये बहुत ही कॉन्सेप्चुअल सवाल था। तो अगर हम समुद्र में या नदी के आसपास हैं जहाँ पे ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है, वहाँ पर हमारे साउंड की स्पीड ज़्यादा आएगी। The temperature at which the speed of sound becomes double as was at 27 degree Celsius. तो 27 डिग्री सेल्सियस पे हमारा टेम्परेचर एक्चुअली कितना होता है, ये काफ़ी जानी पहचानी से नंबर है जिसको हम बोल देंगे 300 केल्विन हमारा टेम्परेचर। उस वक्त हमारे पास कुछ टेम्परेचर था, फिर टेम्परेचर उस टेम्परेचर पे जब स्पीड डबल हो जाएगी तो वो टेम्परेचर कौन सा होगा, इसको कैसे पता करेंगे? देखो हमें तो पता था वेलोसिटी ऑफ साउंड की वैल्यू होती है गामा पी बाई रो, इसमें टेम्परेचर का कहाँ यूज़ है। तो जब टेम्परेचर बढ़ेगा तो हमारे प्रेशर बढ़ता है, प्रेशर नहीं बढ़ता है क्या, वेलोसिटी, हाँ, वॉल्यूम बड़ा हो जाता है, एक्सपैंड होता है, कुछ ना कुछ चीज़ें होती है। तो हमें ये वाली वेलोसिटी की फॉर्म यूज़ नहीं करनी चाहिए। यहाँ पे हम P V is equal to N R T वाला जो होता था उसका एटमॉस्फेरिक फॉर्म होती थी हमारे पास, क्या होती थी, P M is equal to rho R T. तो यहाँ से पी बाई रो की वैल्यू क्या आ जाती है, आर टी बाई एम। तो हमारी वेलोसिटी को हम लिख सकते हैं velocity is equal to gamma times R T by M, M molecular mass होता है यहाँ पर, एवरेज मान लो आप यहाँ पर। अब एक बात बताओ मुझे, अगर हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो हमारे गामा में चेंज नहीं आएगा, आर में चेंज नहीं आएगा, एम में चेंज नहीं आएगा, सिर्फ टेम्परेचर बढ़ेगा। तो हमारे पास यहाँ से रिलेशन आ गया कि velocity is proportional to under root of temperature. हमें वेलोसिटी डबल करनी है तो हम क्या लिख देंगे, V two by V one is equal to under root of T two by T one. और क्योंकि हमें इसे डबल करना है तो यहाँ पे इसकी वैल्यू हमें टू कर देनी है। तो यहाँ से हमारे पास आ जाता है, अब दोनों तरफ स्क्वायर कर दो तो four is equal to T two by T one, यानी कि T two is equal to four times T one which is equal T one की वैल्यू कितनी थी, T one is equal to थ्री हंड्रेड, तो यहाँ से आंसर आ जाता है वन टू ज़ीरो ज़ीरो केल्विन। और वो ऑप्शन कौन सा है, वो है ऑप्शन नंबर सी। उसको वापस से डिग्री सेल्सियस में कन्वर्ट करना पड़ेगा। एक अच्छा ऑप्शन दे देते हैं, one two zero zero degree Celsius option भी लगा देते तो शायद कुछ स्टूडेंट्स जल्दबाजी में गलत मार्क कर देते। अब आता है हमारे पास next topic, speed of speed of sound से हमारे पास बहुत ही कम क्वेश्चन थे। स्टेशनरी waves, इसमें बहुत सारे सवाल आ सकते हैं हमारे पास। पहले हमारे पास देखो इस तरीके से कोई भी वेव होती है, पहली बात तो वेव बनती कैसे है, जब हमारे पास दो कोहेरेंट waves यानी जिनकी ओमेगा सेम है ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रही होंगी, ठीक है, एक इधर से आ रही होगी एक इधर से आ रही होगी, तो हमारे पास स्टेशनरी waves बन जाती हैं। हमारे पास कुछ नोड्स होते हैं, अगर उनका एम्पलीट्यूड सेम है तो यहाँ पर देखो इस तरीके से कुछ वेव आ जाती हैं और थोड़ी देर बाद ये ऐसे हो जाएगी इस तरीके से। तो हर एक पार्टिकल सिर्फ ऊपर नीचे ऊपर नीचे मूव कर रहा था, लेकिन कुछ पार्टिकल होते हैं जो बिल्कुल मूव नहीं करते, जैसे ये वाले पार्टिकल्स बिल्कुल भी मूव नहीं करेंगे, इनको हम बोलते हैं नोड्स। और जो पार्टिकल सबसे ज़्यादा मूव करते हैं, जिनका एम्पलीट्यूड सबसे ज़्यादा होता है, उनको हम बोलते हैं एंटी नोड्स, ठीक है। ये हो गया हमारा एंटी नोड, ये है हमारा नोड। अगर इधर से आने वाली वेव और इधर से आने वाली वेव दोनों का एम्पलीट्यूड सेम था तो हमारे जो मैक्सिमम एम्पलीट्यूड आता है, जिसे हम ए रिजल्टेंट बोलते हैं, उसकी वैल्यू हो जाती है ट्वाइस ऑफ ए। इस वेव की इक्वेशन की अगर बात की जाए तो वो हो जाएगी two A sine k x sine omega t plus alpha. तो हमारी इधर से आने वाली वेव प्लस इधर से आने वाली वेव दोनों की कुछ इक्वेशन रही होगी, y is equal to A one sine omega one t omega t. उन दोनों को अगर आप ऐड कर दोगे, सुपर पोजिशन करोगे, तो फिर आपको सिंपल ये ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूले लगा करके ये वाली इक्वेशन मिलती है। यहाँ पर हो क्या रहा है हमारे पास, देखो ये two A into sine k x, ये तो हमारी एम्पलीट्यूड वाली टर्म हो गई, ये हमारी एस एच एम वाली टर्म हो गई। तो किसी भी एक्स पर हम इस वाले आ, इस फॉर्मूले में लगाएंगे आ, एक्स की वैल्यू, तो हमें पता चलेगा उसका एम्पलीट्यूड की वैल्यू कितने आने वाली है, और उसके बाद वो एक एस एच एम कर रहा होगा इस ओमेगा फ्रीक्वेंसी के साथ। तो बस यही होता है हमारे पास। अगर हमें बोला गया है कि ये ओरिजिन है और x is equal to zero पर नोड है, तो हमारी इक्वेशन हो जाती है ये y is equal to two A sine k x sine omega t plus alpha. अगर हमें बोला गया है कि x is equal to zero पर एंटी नोड है, या ऐसे मान लो ये हमारा x is equal to zero था, तो इस वक्त हमारे पास एम्पलीट्यूड की value at x is equal to zero वो जीरो नहीं है, वो मैक्सिमम है, तो इसलिए हम यहाँ साइन की जगह कॉस यूज़ कर लेते हैं और इस तरीके से हमारे waves की इक्वेशन आ जाती है। वैसे इसकी वेव की इक्वेशन पे उतना ज़्यादा सवाल नहीं आते, हमसे ये पूछना होता है कि वेवलेंथ और इन नोड और एंटी नोड के बीच में डिस्टेंस है, उन सब के बीच में कुछ रिलेशंस पूछे जाते हैं। देखो यहाँ पर वेवलेंथ हमारी वेव की एक्चुअल ये थी, तो अगर मुझसे पूछा जाए कि किन्हीं भी दो नोड्स के बीच में डिस्टेंस कितना है, तो वो डिस्टेंस ज़्यादा देखो ये थी हमारी लेमडा, ये है हमारा लेमडा बाई टू यानी हाफ वेवलेंथ, उसी को हम बोल देते हैं लूप लेंथ। तो ये हमारा देखो एक लूप जैसा बन जाता है, इसको लूप बोल देते हैं, ये लूप लेंथ है। अब करते हैं कुछ क्वेश्चन सॉल्व।
A standing wave having three nodes and two antinodes is formed between two atoms having a distance of 1.21 angstrom between them. The wavelength of the standing wave is बहुत ही सिंपल सवाल है, सॉल्व करने की कोशिश करो वीडियो पॉज करके। देखो हमारे पास दो एटम है, मान लो ये एक एटम रहा, दूसरा एटम ये रहा, इनके बीच में तीन नोड हैं, है ना। Standing wave having three node and two anti node. तो अब यहाँ पर ये खुद भी नोड हो जाएंगे। इस तरीके से हमारे पास मान लो वेव बनेगी कुछ ऐसे। तो हमारे पास ये हो गया नोड, ये भी है नोड और ये भी हो जाता है नोड। ये वाला पॉइंट हो जाएगा एंटी नोड और ये वाला पॉइंट भी हो जाएगा एंटी नोड। तो हमसे यही बोला था तीन नोड हैं तो वन टू थ्री और दो एंटी नोड हैं वन एंड टू। ये वाला जो डिस्टेंस है इन दोनों के बीच में वो था वन पॉइंट टू वन एंगस्ट्रॉम। तो क्या कोई मुझे बता सकता है वेवलेंथ कितनी है? देखो यही तो वेवलेंथ भी है, तो हमारे पास आंसर की वैल्यू सीधे सीधे आ जाएगी, आंसर भी वही हो जाएगा, ए हमारा आंसर है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A standing wave is represented by y is equal to a sin 100t cos 0.01x, where y and a are in millimeters and t is in second and x is in meter. Velocity of the wave is, तो देखो यहाँ पर हम वेलोसिटी कैसे पता करेंगे। पहले तो हम इक्वेशन लिख लेते हैं, y is equal to a cos 0.01x into sin 100t। यहाँ पर ये x का जो कोफिशिएंट है वो हो जाता है हमारा k और t का जो कोफिशिएंट होता है वो होती है हमारी ओमेगा। अच्छा, हम जानते हैं कि velocity is omega by k। Omega की वैल्यू रखिए हंड्रेड, k की वैल्यू रखिए पॉइंट जीरो वन, तो ये आंसर आता है ten raise to the power four metre per second हमारा आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A wave of frequency 100 hertz is sent along a string towards a fixed end. When this wave travels back after reflection, a node is formed at a distance of 10 centimeter from the fixed end of the string. The speeds of incident and reflected waves are. ये देख के लग रहा है बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड सा क्वेश्चन आ गया, इसमें रिफ्लेक्शन वगैरह हो रहा है, क्या हो रहा है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। देखो इसको समझने की कोशिश करते हैं। मान लो हमारे पास यहाँ पर एक वो दीवार है और यहाँ पर एक वो फिक्स्ड एंड था, तो यहाँ पर हमारे पास कुछ इस तरीके से रस्सी की मीन पोजीशन रही होगी, लेकिन यहाँ से हमने किसी वेव को ऐसे भेजा, वो उधर गई, फिर यहाँ से रिफ्लेक्शन होकर के दूसरी वेव आ रही होगी, तो उन दोनों का कुछ इंटरफेरेंस हुआ होगा। क्योंकि दोनों की ओमेगा सेम होगी तो यहाँ पर हमारे पास स्टैंडिंग waves बनेगी। अब यहाँ पर तो नोड बनना ही है क्योंकि ये एक फिक्स्ड पॉइंट था यहाँ पर, है ना, मूव नहीं कर सकता था, तो इसको मैं बोल दूंगा ये है नोड।
हमको क्या लिखा, when this wave travels back after reflection a node is formed at a distance of 10 centimetre. तो यहाँ से आप 10 सेंटीमीटर इधर आइए, ये है 10 सेंटीमीटर, यहाँ पर भी एक नोड बना है। तो इससे हमें क्या पता चलता है, हमारी वेव कुछ इस तरीके से बनी होगी जो स्टैंडिंग वेव होगी। तो वो भी मैं यहाँ पे बना देता हूँ इस तरीके से, ये। अब इस फिगर को देख के क्या कोई मुझे बता सकता है यहाँ पर वेवलेंथ कितनी है? ये हमारी वेवलेंथ है। तो लेमडा की वैल्यू हो जाती है two into ten which is equal to twenty centimetre, या फिर मैं इसको लिख देता हूँ पॉइंट टू मीटर। हमारे पास फ्रीक्वेंसी दे रखी है, frequency is equal to hundred. हमें पता है v is equal to F lambda, तो f की वैल्यू है hundred into point two which is equal to twenty metre per second. सारी एस आई यूनिट्स हैं, तो हमारा आंसर आता है सी। बहुत ही आसान क्वेश्चन था ये, देख के लग रहा है क्या रिफ्लेक्शन वगैरह आ रहा है, इंसिडेंट और रिफ्लेक्टेड रे की बातें हो रही हैं, कोई बात नहीं। Two waves are approaching each other with a velocity of 20 meter per second and frequency n. The distance between two consecutive nodes is, ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है। पहली बात तो v is equal to F lambda होता है, यहाँ से हम लेमडा की वैल्यू पता कर लेते हैं। लेमडा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, v divided by F, velocity है 20, फ्रीक्वेंसी है n, तो ये हमारे पास लेमडा आ गया। अब जब भी हमारे पास इस तरीके से इंटरफेरेंस होता है तो हम जानते हैं कि हमारे नोड और एंटी नोड, सॉरी, जो भी हमारे पास जो दो कॉन्जिक्यूटिव नोड्स बनते हैं, ये वाला डिस्टेंस होता है लेमडा बाय टू। तो हमें पता करना है distance, distance is equal to lambda by two which is equal to twenty by N divided by two which is equal to ten by N. हमारा आंसर कितना हो जाता है, बी हमारा आंसर हो जाता है ये। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है हमारा टॉपिक सोनोमीटर। सोनोमीटर से खुद से उतने ज़्यादा सवाल नहीं आते, लेकिन सोनोमीटर समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी इसलिए है क्योंकि इसी से ऑर्गन पाइप और वो सारे सवाल हमें समझने में आसानी होगी। तो सोनोमीटर समझते हैं। जब भी हम इस तरीके से एक रस्सी को बांध देते हैं, यहाँ पर हमारे पास नोड होगा, यहाँ पर हमारे पास नोड होगा, इसकी कुछ फ्रीक्वेंसी हो जाएगी, इसकी कुछ वेवलेंथ होती है। वेवलेंथ यहाँ पर हम देख सकते हैं, वेवलेंथ अगर ये लेंथ एल है तो वेवलेंथ हमारी टू टाइम्स एल हो जाएगी, है ना। हम फ्रीक्वेंसी को लिख सकते हैं, इसकी फ्रीक्वेंसी हो जाएगी फ्रीक्वेंसी, क्योंकि यहाँ पर एक लूप बन रहा है तो उसको मैं बोलता हूँ एन वन, और ये हो जाती है v by lambda. Lambda की वैल्यू आप रख दो टू एल, तो ये हो जाती है v by two L, और उसी को हम बोल देते हैं एन नॉट. एन नॉट क्यों बोलते हैं इसको, हम बोलते हैं ये है फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी।
अगर हमें इस स्ट्रिंग में कोई भी वाइब्रेशन चाहिए तो मिनिमम ये फ्रीक्वेंसी तो आएगी, है ना, इसीलिए इसे फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी बोला जाता है। फर्स्ट हार्मोनिक भी आप इसको बोल सकते हो या बेसिक बेस हार्मोनिक कुछ भी बोल सकते हो। वेलोसिटी की वैल्यू कहाँ से लाओगे? वेलोसिटी की वैल्यू आप ले आओगे under root of T by mu से। म्यू होती है लीनियर मास डेंसिटी इस रस्सी की, टी टेंशन इसमें कितनी टेंशन है, मान लो यहाँ पे हमने कुछ ब्लॉक व्लॉक लटका रखा है, उसके एम जी से टेंशन की वैल्यू कैलकुलेट की जा सकती है। फिर हम बोलते हैं हम इसको कोई और दूसरी फ्रीक्वेंसी देते हैं, तो दूसरी फ्रीक्वेंसी जिससे हमें स्टैंडिंग वेव मिलेगी उसमें हमें इस तरीके से दो लूप्स मिलेंगे, एक लूप ये, ये दूसरा लूप ये। तो ये हो जाता है हमारा सेकेंड हार्मोनिक। यहाँ पर देखो हम क्या बोल देखते हैं, ये जो इस वायर की लेंथ थी उतनी ही बड़ी वेवलेंथ है, तो फ्रीक्वेंसी की वैल्यू आ जाती है N two is equal to V divided by lambda. Lambda की जगह हम एल ही रख देंगे और यहाँ पे आप देखोगे कि इसकी जो फ्रीक्वेंसी आती है वो आती है वी बाई एल, यहाँ थी वी बाई टू एल, तो इस ये फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी की डबल है, तो ये हो जाती है हमारी सेकेंड हार्मोनिक। और यहाँ पर फर्स्ट ओवरटोन है, जो भी इस स्ट्रिंग में से आवाज़ निकलती थी उसके बाद नेक्स्ट रेजोनेंस जहाँ हो रहा है वो फर्स्ट ओवरटोन हो जाती है। फिर उसके बाद हम एक और यहाँ पर इस तरीके से तीन लूप ला देंगे, उस केस में ये हमारी सेकंड ओवरटोन हो जाएगी और इसको हम थर्ड हार्मोनिक बोलेंगे। देखो ये था first harmonic, second harmonic, third harmonic, ये थी fundamental frequency, first overtone, second overtone. इसकी भी कैलकुलेशन करोगे तो यहाँ पर हमारे पास एन थ्री की वैल्यू आ जाती है थ्री टाइम्स एन नॉट। तो यहाँ पे देखो एन नॉट थी हमारी फर्स्ट हार्मोनिक या फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, उसी को डबल कर दो, उसी को ट्रिपल कर दो, उसी को फोर टाइम्स कर दो, इस तरीके से हमारे पास अलग अलग हार्मोनिक्स आते जाते हैं। बस इसी पे सारे के सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। लेकिन ये तो था हमारा स्ट्रिंग जो कि दोनों तरफ से बंधा हुआ था, दोनों एंड पे नोड था। दूसरा हमारे पास सेटअप होता है जिसमें यहाँ पर ओपन एंडेड स्ट्रिंग होता है, तो उसमें हमारे पास यहाँ पर एंटी नोड बनता है। वो वाला केस समझना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये देखो ओपन स्ट्रिंग में हमारे पास मान लो फर्स्ट वेव बनेगी, मतलब जो रेजोनेंस बनेगी वो इस तरीके से, यहाँ पर नोड है, यहाँ पर एंटी नोड है। तो ये डिस्टेंस अगर हमारी लेंथ एल है, वेवलेंथ कितनी लंबी है, यहाँ से यहाँ तक तो हाफ वेवलेंथ हुई, फिर वापस ऊपर आएगी इस तरीके से। तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं wavelength is equal to four times of L. तो वही इक्वेशन में आप वैल्यू रखोगे तो फ्रीक्वेंसी की वैल्यू आ जाती है V by four L, N naught इसे बोला जाएगा। ये अगेन फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है, इसी को हम फर्स्ट हार्मोनिक भी बोलते हैं। फिर हम बोलते हैं नहीं हमें इसमें कोई और आवाज़ें निकालनी है, तो यहाँ पर एंटी नोड होना ज़रूरी है, यहाँ पर नोड होना ज़रूरी है। तो दूसरा केस हमारे पास ऐसा आता है कुछ इस तरीके से, है ना। इसकी देखो लेंथ इतनी है, स्ट्रिंग की लेंथ एल, इसकी वेवलेंथ कितनी बड़ी होगी यहाँ तक, है ना। तो हम लिख सकते हैं यहाँ पर three by four of wavelength is equal to L. और इसी चीज़ को आप यहाँ पे रखोगे तो हमें जो फ्रीक्वेंसी मिल जाती है वो आ जाती है थ्री टाइम्स एन नॉट।
पिछले केस में हमने क्या देखा था, हमारे पास एन नॉट था, फिर टू एन नॉट था, फिर थ्री एन नॉट था, फिर फोर एन नॉट आता है, फिर फाइव एन नॉट आता है। यहाँ पर हमारे पास एन नॉट था, फिर डायरेक्ट थ्री एन नॉट आया, और उसके बाद आप अगले वेव में जाओगे तो आपके पास फिर फाइव एन नॉट आ जाता है। तो हम इसमें बोलते हैं कि यहाँ पर हमारे पास सिर्फ ऑड हार्मोनिक्स हैं, वन है, वन एन नॉट है, थ्री एन नॉट है, फाइव एन नॉट है, उसके बाद आएगा सेवन एन नॉट आ जाएगा, फिर उसके बाद नाइन एन नॉट आ जाएगा। सिर्फ ऑड हार्मोनिक्स हमें मिल रहे हैं। अच्छा, ओवरटोन्स के बारे में आपका क्या ख्याल है? जो भी पहली फ्रीक्वेंसी आती है हमारी वो होती है फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, उसके बाद नेक्स्ट जो भी साउंड आएगा उसे हम फर्स्ट ओवरटोन बोलते हैं। तो यहाँ पर third harmonic is equal to first overtone, फिर उसके बाद जो भी रेजोनेंस होगा वो सेकंड ओवरटोन कहलाएगा, वो फिफ्थ हार्मोनिक हो गया। दूसरे केस में यहाँ पर देखो सेकंड ओवरटोन और थर्ड हार्मोनिक, इन दोनों के बीच में एक एक का ही डिफरेंस था। ये सेकंड हार्मोनिक था, ये फर्स्ट ओवरटोन था, ये थर्ड हार्मोनिक था, ये सेकंड ओवरटोन था। लेकिन यहाँ पर चीज़ें थोड़ी सी अलग हो जाती हैं। हमें तो ऐसे समझना, जो भी बेस फ्रीक्वेंसी होती है, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी होती है, उसके बाद जो भी नेक्स्ट अवेलेबल होता है वही हमारा first overtone, second overtone, third overtone, fourth overtone, इस तरीके से होता जाता है। तो अब इसके क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू करते हैं। देखो क्वेश्चंस बहुत ही आसान है। A string is stretched between two fixed points separated by 75 centimeter. It is observed to have resonant frequencies of 420 Hertz and 315 Hertz. There are no other resonant frequencies between these two. The lowest resonant frequency for the string is. बहुत ही अच्छा सवाल है। देखो हमारे पास एक स्ट्रिंग है इस तरीके से, उसकी लेंथ होगी 75 सेंटीमीटर। अब क्योंकि ये दोनों एंड से क्लोज है तो इसकी कुछ फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी होगी एन नॉट, फिर नेक्स्ट फ्रीक्वेंसी होगी टू एन नॉट, है ना, फिर अगली होगी थ्री एन नॉट, फिर होगी फोर एन नॉट, फिर five N naught, six N naught, ऐसे बहुत सारी फ्रीक्वेंसी होगी। हमें तो बता रखा है कि इनमें से कोई एक रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी है 420, उसके बाद हमारे पास आती है 315, उन दोनों के बीच में कोई और नई फ्रीक्वेंसी नहीं आ रही। हमसे पूछा है कि फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी कौन सी है, लोएस्ट रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी, वो हो जाती है एन नॉट, हमें पता करना। तो अगर मैं इन दोनों को डिफरेंस, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दूं तो इन दोनों का डिफरेंस से मुझे सिर्फ एन नॉट मिलेगा। तो देखो हमारे पास एन नॉट की वैल्यू आ जाती है 420 minus three one five which is equal to one zero five hertz. ये हमारा आंसर हो गया। तो एन नॉट था 105 रहा होगा, ये वाली वैल्यू रही होगी 210, ये आ जाएगी 315, ये हो जाएगी 420। तो हमारे पास ये जो वैल्यू थी ये हमारी थी फोर्थ हार्मोनिक, या फिर आप इसको बेस के बाद फर्स्ट सेकंड थर्ड ओवरटोन बोल सकते हो। ये 315 थी हमारी, वो क्या थी, फर्स्ट सेकंड थर्ड हार्मोनिक रही होगी, या फिर बेस के बाद फर्स्ट ओवरटोन सेकंड ओवरटोन, कुछ भी आप इसको बोल सकते हो, सेकंड ओवरटोन बोल सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
A stretched string resonates with tuning fork frequency जिसकी 512 हर्ट्ज है when length of the string is 0.5 meter. The length of the string required to vibrate resonantly with a tuning fork of frequency 256 hertz would be. बहुत ही आसान सवाल है ये, बहुत ज़्यादा आसान सवाल है। देखो हमारे पास इस तरीके से कुछ स्ट्रिंग है जो रेजोनेट करता है, फ्रीक्वेंसी है 512 हर्ट्ज। हमको क्या करना है, फ्रीक्वेंसी को डबल कर देना है, ठीक है। V is equal to F lambda होता है हमारे पास। हमें फ्रीक्वेंसी को डबल करना है। देखो अब इसमें जो भी स्ट्रिंग में टेंशन थी, टेंशन के कारण वेलोसिटी तो फिक्स हो जाएगी। अगर वेलोसिटी कांस्टेंट है तो फ्रीक्वेंसी को डबल करना है यानी फ्रीक्वेंसी बढ़ाना है, यानी लेमडा को हमें हाफ करना पड़ेगा। हम लिख सकते हैं F one lambda one is equal to F two lambda two. F one की वैल्यू है five one two into lambda one. Initially हमारी वेवलेंथ कितनी थी, देखो ये जो लेंथ थी, ये लेंथ थी 0.5 मीटर, तो हमारी जो पूरी की पूरी वेवलेंथ थी, वेवलेंथ हो जाएगी 1, तो this is 1 is equal to F two की वैल्यू है 256 इंटू लेमडा टू, हमें पता करना है। यहाँ से ये कट जाता है 2 टाइम्स, लेमडा टू की वैल्यू आ जाती है 2 मीटर और यही हमारा आंसर हो जाता है 2 मीटर। और यहाँ पे गलती हो जाएगी, देखो लेमडा टू की वैल्यू 2 मीटर आई है, हमें तो स्ट्रिंग की लेंथ पता करनी है। हम जानते हैं कि स्ट्रिंग की लेंथ जितनी होती है उसका डबल हमारी वेवलेंथ होती है। तो अगर वेवलेंथ 2 मीटर है तो हमें जो स्ट्रिंग की लेंथ चाहिए होगी वो सिर्फ हाफ चाहिए होगी। तो L is equal to lambda two by two यानी कि 1 मीटर हमारा आंसर आएगा सी। गलती मत करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। If N one, N two, N three are the fundamental frequencies of three segments into which a string is divided, then the original fundamental frequency n of the string is given by. बहुत अच्छा सवाल है, कॉन्सेप्चुअल सवाल है। देखो मान लो कि हमारे पास कुछ इस तरीके से एक L length थी, है ना, यहाँ पर हमारे पास फिक्स्ड एंड थे। इस रस्सी में कुछ वाइब्रेशन इस तरीके से होगी, जैसे उसकी वेवलेंथ ऐसे होगी, ऐसे हमारी स्टैंडिंग waves बनेगी, यहाँ पर एक नोड होगा, यहाँ पर एक नोड होगा। ये हमारी वेवलेंथ है, ये पूरी की पूरी वेवलेंथ है लेमडा, और ये वाली लेंथ है एल। तो यहाँ से हमें पता चलता है कि इसके लिए हम लिख सकते हैं lambda is equal to 2 times L. दूसरा हमारे पास फॉर्मूला होता है v is equal to F lambda. तो यहाँ से हमारे पास फ्रीक्वेंसी एन और इसके बीच में रिलेशन आ जाता है। देखो two L is equal to frequency, sorry velocity v divided by frequency n. Two L is equal to V by N, या फिर मैं इसको लिख सकता हूँ L is equal to V upon two N.
फिर हमने क्या किया, यहाँ पर इस रस्सी को कुछ पार्ट्स में इस तरीके से ब्रेक कर दिया और हमारे पास कुछ ऐसी फाइनली रस्सी बचेगी, ये, ये और ये, इस तरीके से। अब इनकी खुद की अपनी अपनी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसीज होंगी ऐसे अलग अलग। क्या हम इनकी फ्रीक्वेंसीज पता कर सकते हैं? देखो हमने इनको पहले तो काटा होगा, इसकी लेंथ होगी एल वन, इसकी होगी एल टू, इसकी होगी एल थ्री। यहाँ पर हम लिख सकते हैं L one is equal to V, क्योंकि रस्सी वही है, उसमें टेंशन भी वही होगी, तो वेलोसिटी भी सेम रहने वाली है, सिर्फ फ्रीक्वेंसी बदलेगी। तो इसको मैं लिख दूंगा V by two N one, यहाँ लिख दूंगा मैं L two is equal to V upon two N two, L three को मैं लिख दूंगा V upon two N three. अलग अलग सेगमेंट के लिए अलग अलग फ्रीक्वेंसी है और उस फ्रीक्वेंसी और वेलोसिटी को हमने उसकी लेंथ से रिलेट कर दिया। स्ट्रेट फॉरवर्ड फॉर्मूला हमारे पास L is equal to V by two N, harmonic for, हाँ सॉरी, हमारी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी के लिए। अब हम और एक चीज़ जानते हैं कि L one plus L two plus L three is equal to L, तो यही इक्वेशन हम लिख देंगे, उससे आ जाता है हमारे पास, देखो L is equal to L one plus L two plus L three. L की वैल्यू है V upon two N is equal to V upon two N one plus V upon two N two plus V upon two N three. यहाँ पर सारे के सारे V by two, V by two, V by two, V by two cut गए और हमारे पास रिलेशन आ जाता है। हमारा रिलेशन है one by N is equal to one upon N one plus one upon N two plus one upon N three, और ये है हमारा ऑप्शन नंबर ए। तो ये बहुत ही अच्छा सवाल था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये भी पिछले सवाल जैसा ही है, इसमें हमें बस लेंथ की कैलकुलेशंस और करनी है। The length of the wires between two ends of a sonometer is hundred centimetre, एक मीटर लंबा हमारे पास तार है यानी। What should be the position of two bridges below the wire so that the three segments of the wire have their fundamental frequencies in the ratio of one ratio three ratio five? तो हमारे पास एक इस तरीके से वायर था, यहाँ पर हमारे पास नोड था। अब इसके नीचे हम कुछ ब्रिजेस लगा देते हैं। पहले तो ये हमारे पास दोनों एंड पे ब्रिजेस कुछ नोड थे, फिर मान लो एक मैंने यहाँ लगा दिया, दूसरा मैंने यहाँ लगा दिया। यहाँ पर इन रस्सियों में जो फ्रीक्वेंसी होगी, जैसे इसमें फ्रीक्वेंसी आएगी मान लो वो x है, तो यहाँ जो फ्रीक्वेंसी होगी वो थ्री एक्स होगी, यहाँ वो फ्रीक्वेंसी होगी वो फाइव एक्स होगी। क्यों? क्योंकि जिस रस्सी की लेंथ छोटी होती है उसकी वेवलेंथ भी छोटी होती है, तो फ्रीक्वेंसी बढ़ जाती है। तो इस तरीके से हमारे पास फ्रीक्वेंसी आने वाली है। अच्छा, फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला क्या होता है? N is equal to V upon two L, या फिर मैं लेंथ को लिख सकता हूँ L is equal to V upon two N. अब देखो ये जो लेंथ है इसको मैं बोल देता हूँ, मान लो ये है हमारी एल वन, ये है एल टू, ये है एल थ्री। एल वन की वैल्यू मैं लिख सकता हूँ L one is equal to V upon two N.
एल टू की वैल्यू मैं बोल सकता हूँ v upon two N, लेकिन इसकी फ्रीक्वेंसी अगर n थी तो इसकी फ्रीक्वेंसी उसका तीन गुना होगी, है ना, तो इसको मैं इंटू थ्री कर दूंगा। एल थ्री की वैल्यू हो जाएगी L three is equal to V upon two N into five. देखो इसकी फ्रीक्वेंसी n थी, इसकी थ्री एन हो गई, इसकी फाइव एन हो गई, तो हमने वो रेशियोज बराबर कर दिए। अब यहाँ पर v by two N यहाँ भी आ रहा है, v by two N यहाँ भी आ रहा है, v by two N यहाँ भी आ रहा है, तो इस v by two N को मैं x बोल देता हूँ, तो मैं लिख देता हूँ L one is equal to x, L two is equal to x by three, L three is equal to x by five. तो हमारे पास ये जो रस्सियों की लेंथ है उनके रेशियो आ गए कि वो one ratio one by three ratio one by five में होनी चाहिए, तभी हमारी frequency one ratio three ratio five में होंगी। तो ये तो चीज़ हम समझ गए। ये चीज़ आप डायरेक्टली भी अब से याद रख सकते हो। जब भी हमारे पास इस तरीके से जो ब्रिज होगा आ, उसमें हमारे पास जो भी फ्रीक्वेंसीज का रेशियो होगा उसी को रेसिप्रोकल कर दोगे तो वो लेंथ का रेशियो आ जाएगा। ओके, हमें और एक चीज़ पता है, L one plus L two plus L three is equal to one metre, यानी कि x plus x by three plus x by five is equal to one metre. तो इसका आप एलसीएम लोगे तो ये आ जाएगा fifteen x plus five x plus three x upon fifteen is equal to one. यहाँ से हमारे x की वैल्यू आ जाती है x is equal to fifteen by twenty three. तो x की वैल्यू आ गई, ये वैल्यू मीटर में होगी। तो अगर हमसे पूछा जाए कि ये वैल्यू थी x is equal to zero, यहाँ से यहाँ तक की वैल्यू कितनी है, वो है हमारी एल वन, एल वन की वैल्यू थी x, x की वैल्यू है fifteen by twenty three metre. तो हमारा फर्स्ट ब्रिज जो रखा जाएगा वो आएगा fifteen by twenty three metre के ऊपर। सेकंड ब्रिज कहाँ रखा जाएगा, देखो ये वाली जो लेंथ है, कौन सी लेंथ, ये वाली लेंथ, ये एल टू की वैल्यू है x बाय थ्री, ये वैल्यू दी है हमारी x, तो ये टोटल डिस्टेंस की वैल्यू हो जाएगी x plus x by three. तो हमें अब जो नेक्स्ट चीज़ पता करनी है वो है x plus x by three which is equal to four x by three which is equal to four by three into x की वैल्यू है फिफ्टीन बाई ट्वेंटी थ्री, यानी कि ये कट जाएगा फाइव, ये आ जाता है ट्वेंटी बाई ट्वेंटी थ्री मीटर। तो हमारे पास एक आंसर आ गया है, एक आंसर आ गया यहाँ से फिफ्टीन बाई ट्वेंटी थ्री, दूसरा आंसर आ गया यहाँ से यहाँ तक ट्वेंटी बाई ट्वेंटी थ्री। तो हमारे पास वो ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन है हमारा एक करेक्ट ऑप्शन हो जाता है इस तरीके से। अब इस क्वेश्चन में और एक चीज़ हो सकती है कि अगर हमसे पूछा जाता है, बोल दिया था कि five ratio one थ्री रेशियो वन में है तो हमारी ये पोजीशनिंग गड़बड़ हो जाती है। फिर हमारे पास ये डायरेक्ट जो एक्स की वैल्यू आई है ना, वही आंसर नहीं होगा, हमको फिर देखना पड़ेगा अच्छा एक्स हमने इधर से नापा था कि इधर से नापा था। इस बार किस्मत अच्छी है कि आसानी से हमारा आंसर आ गया, थोड़ा सा नहीं तो यहाँ पर कैलकुलेशन और करनी पड़ सकती है। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग सवाल था। की टेक अवे क्या है, जिस रेशियो में हमारी फ्रीक्वेंसी होती है, जैसे one ratio three ratio five, उसका इन्वर्स रेशियो यानी one by one ratio one by three ratio one by five, उस रेशियो में हमारी स्ट्रिंग्स की लेंथ होती है। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है नहीं, अब आ जाता है हमारा ऑर्गन पाइप। ऑर्गन पाइप में अगेन हमारी ओपन स्ट्रिंग और क्लोज स्ट्रिंग, फिक्स स्ट्रिंग की तरह दो केस हो सकते हैं, या तो ये एक एंड से क्लोज होगा या दोनों एंड से ओपन होगा। अगर हमारे पास ये एक एंड से ओपन होता है, सिर्फ एक एंड से ओपन है, तो यहाँ पे हम बोलते हैं यहाँ पे एंटी नोड बनेगा, यहाँ पर क्लोज एंड पे नोड बनेगा। तो पहला हमारे पास जो हार्मोनिक आता है, या इसको हम बेस फ्रीक्वेंसी या फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी बोलते हैं, उसमें हम बोल सकते हैं ये जो लेंथ है L is equal to lambda by four. तो हमारे पास पहली फ्रीक्वेंसी क्या आ जाएगी, वी बाई फोर एल। फिर दूसरा केस क्या होगा, हमारे पास इस तरीके से आएगा, यहाँ पर नोड रखना ज़रूरी है, यहाँ पर एंटी नोड रखना ज़रूरी है, तो हमारी वेव इस तरीके से ही जा सकती है। तो इस केस में अगर ये थी हमारी लेंथ एल, तो वेवलेंथ देखो कितनी हो जाती है, वेवलेंथ हो जाती है three by four lambda is equal to L. यहाँ से फिर आप कैलकुलेट करोगे तो हमारे पास हमारी फ्रीक्वेंसी आ जाती है three V upon four L. तो आप देखोगे ये थ्री टाइम्स ऑफ दिस है। तो अगर मैं इसको बोल देता हूँ ये था मेरा एन नॉट, तो ये हो जाता है three times N naught. Similarly उसके नेक्स्ट ओवरटोन में मैं जाऊँगा तो यहाँ पर ऐसे ऐसे फिर से यहाँ पर एंटी नोड चाहिए। इस बार हमारी लेमडा कितनी है, इस बार मैं देखो L is equal to lambda plus lambda by four. देखो यहाँ से यहाँ तक, सॉरी यहाँ तक ये हमारा पूरा लेमडा हो गया और ये लेमडा बाई फोर, तो वो फाइव लेमडा बाई फोर हो जाएगा। फॉर्मूला रखोगे तो ये आ जाएगा, इसको आप बोलोगे ये हो जाता है हमारा फाइव टाइम्स एन नॉट। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि एक तरफ से ओपन स्ट्रिंग की ही तरह हमारे पास सिर्फ ऑड हार्मोनिक्स आ रहे हैं। अगेन ये हमारी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी थी, उसके बाद जो भी आवाज़ सुनाई दी उसको हम बोलते हैं फर्स्ट ओवरटोन, उसके बाद जो भी आवाज़ सुनाई देगी उसको हम बोलते हैं सेकंड ओवरटोन। तो इस तरीके से हमारे पास सारी की सारी फ्रीक्वेंसीज होती हैं, सारी नहीं सिर्फ ऑड हार्मोनिक्स होते हैं। अगर हमारी ऑर्गन पाइप दोनों एंड से ओपन है तो उस केस में देखो हमारी इस तरीके की पहली फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी आई, यहाँ भी एंटी नोड होगा, यहाँ भी एंटी नोड होगा, बीच में ऑब्वियसली फिर नोड आ जाएगा। अगर हमें नेक्स्ट इसके जाना है तो हमारे पास कुछ इस तरीके से आएगा, यहाँ भी एंटी नोड है, यहाँ भी एंटी नोड है और यहाँ पे भी एंटी नोड है, तो ज़रूर यहाँ और यहाँ पर हमें नोड मिला होगा। फिर उसके नेक्स्ट जाओगे तो आपको फिर ऐसा मिलेगा।
तो यहाँ पर हमारी जो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी आती है वो हो जाती है, देखो ये है लेंथ एल और L is lambda by two, तो उससे हमारे पास ये फ्रीक्वेंसी आ जाती है, इसको मैं लिख देता हूँ एन नॉट। नेक्स्ट फ्रीक्वेंसी आ जाएगी टू एन नॉट, नेक्स्ट आ जाएगी थ्री एन नॉट, फिर आ जाएगी फोर एन नॉट। तो हमारे पास हम देखते हैं यहाँ पर ऑल हार्मोनिक्स आर प्रेजेंट, सारे हैं, यहाँ पे सिर्फ ऑड हार्मोनिक्स हैं। ओवरटोन की बात करें, ये हमारी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी थी। उसके बाद जो भी आवाज़ सुनाई देगी उसको हम फर्स्ट ओवरटोन कह देंगे, फिर जो भी आवाज़ सुनाई देगी उसको हम सेकंड ओवरटोन कह देंगे। इस तरीके से हमारे ओवरटोन्स काम करते हैं। इसके क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, इसमें बहुत सारे सवाल आते हैं, तो इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना शुरू करते हैं। A closed organ pipe closed at one end is excited to support the third overtone. ठीक है, it is found that air in the pipe has, देखो सबसे पहले तो हमारे पास ऑर्गन पाइप है ये, और इसमें क्या बोला गया है, इसकी थर्ड ओवरटोन में गए। तो पहले बेसिक फ्रीक्वेंसी बनाते हैं हम। बेसिक फ्रीक्वेंसी हमारी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी ऐसे रही होगी जिसमें यहाँ पर नोड था, यहाँ पर एंटी नोड है, ये एंटी नोड है, ये नोड है। हमारी हार्मोनिक बेस फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी आ गई। नेक्स्ट क्या होगा, इस तरीके से होगा, उसमें हमारे पास यहाँ पर नोड है और फिर यहाँ पर फिर से एंटी नोड बनाना ही है, यहाँ बीच में और एक नोड आ गया होगा। ये हमारा फर्स्ट ओवरटोन है। सेकंड ओवरटोन कैसा हो जाएगा, इस तरीके से जाएंगे हम, यहाँ पर एंटी नोड आएगा ऊपर, ये नोड है तो फिर यहाँ भी नोड रहा होगा, यहाँ पे भी नोड रहा होगा। ये हमारा सेकंड ओवरटोन है। इसी तरीके से थर्ड ओवरटोन तक जाओगे तो एक बार ऊपर जाके नीचे, फिर ऊपर जाके फिर नीचे, node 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 anti node, ये हमारा थर्ड ओवरटोन है। तो हमारे पास कितने नोड्स हो गए, देखो यहाँ पर वन टू थ्री फोर, चार नोड्स हैं। एंटी नोड्स कितने हैं, वन टू थ्री फोर, तो चार नोड और चार एंटी नोड्स हैं, तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर डी। बहुत ही कॉन्सेप्चुअल सवाल था, इसमें ओवरटोन और सारी चीज़ें हमारी क्लियर हो गई। अच्छा, ये हमारी फर्स्ट हार्मोनिक रही होगी, ये हमारी थर्ड हार्मोनिक रही होगी, ये हमारी फिफ्थ हार्मोनिक रही होगी, ये हमारी सेवन्थ हार्मोनिक रही होगी। फर्स्ट हार्मोनिक, थर्ड, ये थर्ड हार्मोनिक, फिफ्थ हार्मोनिक और ये सेवेंथ हार्मोनिक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
The two nearest harmonics of a tube closed at one end and open at the other are 220 hertz and 260 hertz. What is the fundamental frequency of the system? तो देखो हमारे पास एन नॉट होता है, फिर थ्री एन नॉट होता है, ये हमारा एक एंड पे क्लोज है इसलिए, फिर फाइव एन नॉट होता है, फिर सेवन एन नॉट होता है, है ना, फिर नाइन एन नॉट होता है, ऐसे बहुत सारी फ्रीक्वेंसीज आएंगी। ओके, हमें क्या बोला गया है कि दो कॉन्जिक्यूटिव फ्रीक्वेंसीज है 220 एंड 260, ठीक है, कोई सी भी हो सकती है, 220 और एक है 260। तो किन्हीं भी दो कॉन्जिक्यूटिव के बीच में जो गैप होता है, जो यहाँ पर गैप कितना आ रहा है 40 हर्ट्ज का, वो एक्चुअली आप देखोगे टू एन नॉट के बराबर है, है ना। अगर हमारे पास ये दोनों एंड पे खुला होता तो हमारे पास सारे के सारे हार्मोनिक्स होते हैं, N naught, two N naught, three N naught. अभी हमारे पास सिर्फ ऑड हार्मोनिक्स है, तो इसकी वैल्यू टू एन नॉट के बराबर हो जाएगी। यहाँ से हमारे पास वैल्यू हो जाती है N naught is equal to twenty hertz, और वही हमारा आंसर हो जाता है ए। अच्छा सवाल था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, a tuning fork is used to produce resonance in a glass tube, ठीक है। The length of the air column in this tube can be adjusted by a variable piston, okay. At room temperature of 27 degree Celsius, two successive resonance are produced at 20 centimeter and 73 centimeter of column length. If the frequency of the tuning fork is seven, uh, 320 hertz, the velocity of the sound in the air at 27 degree Celsius is. बहुत अच्छा सवाल है। ओके, तो पहली बात तो यहाँ पर कुछ पिस्टन जैसा हमें दिख रहा है, तो कुछ ऐसा रहा होगा हमारे पास पिस्टन। इस पिस्टन को मैं आगे पीछे करता हूँ तो हमारे पास ये जो ट्यूब की लेंथ है वो लेंथ चेंज हो जाती है, है ना। इफेक्टिव लेंथ अभी इतनी है, अगर मैं पिस्टन को इधर ले आऊँगा तो इफेक्टिव लेंथ बस इतनी सी बचेगी। ओके, यहाँ पर हमारे पास रखा हमारा ट्यूनिंग फोर्क। ट्यूनिंग फोर्क्स की फ्रीक्वेंसी है कितनी, 320 हर्ट्ज। इसमें से वेव निकलती होगी कुछ, यहाँ से ऐसे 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 वेव जाती होगी और यहाँ पर हमारे पास, अ, रेजोनेंस हो रही है। रेजोनेंस कैसे होगी देखो, रेजोनेंस होने का तरीका है, पहली बात तो यहाँ पर अगर मान लो पिस्टन मेरा यहाँ पे था तो कुछ ऐसे फ्रीक्वेंसी आएगी, सॉरी वेवलेंथ होगी इस तरीके की कि लेमडा बाय फोर हमारे पास लेंथ हो, या फिर मैं इसको और पीछे लेके आऊँ इतना, यहाँ पे ले आऊँ, अब भी हमारे पास रेजोनेंस हो जाएगी ओपन ट्यूब वाली, या फिर मैं उसको और पीछे ला पाऊँ, यानी यहाँ पर हमारे पास कुछ इस तरीके का सिस्टम होना चाहिए कि इधर नोड होगा, यहाँ पर एंटी नोड होगा, तो ऐसा केस भी हो सकता है, तभी रेजोनेंस होगी। हमें बोला गया है कि एक हमारे पास रेजोनेंस आती है जब ये वाली 20 सेंटीमीटर हमारी लेंथ रही है, दूसरी आती है हमारे पास ये 73 सेंटीमीटर हमारे पास लेंथ रही है। ओके, हमें ये भी नहीं पता है इसको कहाँ से नाप रहे हैं, इधर से नाप रहे हो आप या इधर से नाप रहे हो, लेकिन हमें एक चीज़ पता है, वो चीज़ क्या है कि यहाँ से हमारे पास जब भी ऐसे रेजोनेंस होगी तो इन दोनों कॉन्जिक्यूटिव वालों के बीच में जो डिफरेंस है ना, ये जो डिफरेंस है ये लैम्डा बाई टू होना चाहिए, तभी यहाँ पर एंटी नोड एंटी नोड बनेगा। तो इससे हमें पता चलता है कि 73 minus twenty is equal to lambda by two, यानी कि fifty three is equal to lambda by two, यानी lambda is equal to one zero six, one point zero six metre. और हमें पता है v is equal to F lambda, velocity की वैल्यू हो जाती है, फ्रीक्वेंसी कितना हो जाएगी, फ्रीक्वेंसी है 320, लेमडा की वैल्यू है 1.06, इसको आप करोगे सॉल्व तो ये आ जाता है हमारा 339.2, अ, मीटर पर सेकेंड, बी हमारा आंसर हो जाता है। तो इस तरीके से इसको हमें सॉल्व करना है। The fundamental frequency in an open organ pipe is equal to the third harmonic of a closed organ pipe. इस तरीके के सवाल बहुत ज़्यादा आए हैं, बहुत ज़्यादा है। If the length of the closed organ pipe is 20 centimetre, length of the open organ pipe is, देखो तो पहले हम एक काम करते हैं, इसको डायग्राम बनाते हैं। यहाँ पे मैं बनाता हूँ ओपन ऑर्गन पाइप, ठीक है, ये है लेंथ इसकी ओपन वाले की, सॉरी ये क्लोज्ड है हमारा, एक एंड से क्लोज्ड है, ये है एल सी, ये है हमारी length of open. Fundamental frequency in an open organ pipe, तो ओपन ऑर्गन पाइप में हमारे पास देखो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी यानी कि जो भी बेसिक फ्रीक्वेंसी हो सकती है इस तरीके की होती है वो, है ना। यहाँ पर एंटी नोड होता है, यहाँ पर एंटी नोड होता है, बीच में नोड हो जाता है। Okay, is equal to the third harmonic of a closed organ pipe. तो क्लोज्ड ऑर्गन पाइप में देखो फर्स्ट हार्मोनिक तो हमारा ये होता है इस तरीके से, है ना, ऐसे यहाँ पर नोड हो गया, यहाँ पर एंटी नोड हो गया। से, सेकंड हार्मोनिक इसमें होता नहीं है, थर्ड हार्मोनिक होगा, फिर फिफ्थ हार्मोनिक होगा। तो थर्ड हार्मोनिक हमारे पास इस तरीके से आ जाता है, ऐसे ये नोड हो गया, ये नोड हो गया, ये एंटी नोड हो गया। क्योंकि इन दोनों की फ्रीक्वेंसी सेम है और साउंड की स्पीड भी सेम होती है, तो दोनों की वेवलेंथ भी सेम होगी। तो यहाँ पर वेवलेंथ और उसमें रिलेशनशिप क्या है, wavelength L C is equal to three by four of lambda. यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं, L O, L O is equal to lambda by two. Lambda is equal to four by three L C which is equal to four by three into twenty centimetre. और इसी को मैं हाफ कर दूंगा तो एल ओ की वैल्यू हो जाएगी लेमडा बाई टू, यानी कि Four by three into twenty by two which is equal to forty by three centimetre which is also equal to thirteen point three three centimetre. Option कौन सा है हमारा? थर्टीन पॉइंट टू सेंटीमीटर हम मार्क कर देंगे। क्वेश्चन बहुत ही सिंपल था, कंफ्यूज नहीं होना है। ये हमारी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी थी, ये हमारी थर्ड हार्मोनिक या फिर इसी को बोला जा सकता है। देखो ये हमारी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी थी, उसके बाद नेक्स्ट कौन सी आ रही है, ये इसको हम फर्स्ट ओवरटोन भी बोल सकते हैं। और ऐसे सवाल बहुत रिपीट हुए हैं। देखो the fundamental frequency of a closed organ pipe of length 20 centimetre is equal to second overtone of an organ pipe open at both ends, the length of organ pipe. देखो फिर हमें क्या करना है, सबसे पहले हम इस तरीके से एक क्लोज्ड पाइप बना लेंगे। क्लोज्ड पाइप की कौन सी फ्रीक्वेंसी की बात हो रही है, fundamental frequency of a closed organ pipe. Fundamental frequency कैसे जाती है, देखो यहाँ पर हमारे पास इस तरीके से जाएगी। फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी के लिए हम लिख सकते हैं lambda by four is equal to L open, sorry ये क्लोज्ड पाइप है, एल सी। एल सी की वैल्यू कितनी है, ट्वेंटी सेंटीमीटर, तो लेमडा की वैल्यू हो गई एट्टी सेंटीमीटर। एकदम क्लियर। फिर आते हैं हम ओपन पाइप में। ओपन पाइप में हमें क्या चाहिए, सेकंड ओवरटोन। पहली बात तो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी बनाएंगे तो ऐसी आएगी वो। फर्स्ट ओवरटोन कैसी आएगी, यहाँ से जाएंगे हम और ऐसे ऊपर आ जाएंगे। सेकंड ओवरटोन कैसी आएगी, यहाँ से जाएंगे, नीचे आएंगे, फिर ऊपर आएंगे, फिर नीचे आ जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या देखते हैं, ये लेंथ थी हमारी लेमडा और lambda plus lambda by two, यानी कि three lambda by two, three lambda by two is equal to length of open pipe. समझ आया ये सभी को? Antinode, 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 anti, antinode. Okay, यहाँ से हमारे एल ओ की वैल्यू आ जाती है three by two lambda which is equal to three by two into eighty which is equal to one twenty centimetre. बहुत ही सिंपल तो था ये। और एक क्वेश्चन देखते हैं, और एक क्वेश्चन देखो, अगेन सिमिलर है। An organ pipe P1 closed at one end vibrating in its first overtone and another pipe P2 open at both end vibrating in its third overtone. तो इस बार भी हम सॉल्व कर सकते हैं डायग्राम बना के, लेकिन इस बार हम फॉर्मूले से सॉल्व करेंगे। पहली बात तो हमारा देखो पाइप है P1, P1 pipe क्या है हमारा, क्लोज्ड एट वन एंड है, है ना। तो इसकी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी क्या हो जाती है, वो हो जाती है V upon four L.
सेकंड, उसके बाद मतलब जो भी फ्रीक्वेंसी नेक्स्ट आती है, देखो एक एंड पे क्लोज है तो फर्स्ट हार्मोनिक होगा, थर्ड हार्मोनिक होगा, फिफ्थ हार्मोनिक होगा, सेवन्थ हार्मोनिक होगा। फर्स्ट, फिर उसके बाद थर्ड हो जाएगा three V by four L, फिर हो जाएगा five V by four L, फिर हो जाएगा seven V by four L. इस तरीके से हमारे पास फ्रीक्वेंसीज हुई। ओके, हमें क्या बोला है, an organ pipe close at one end vibrating in its first overtone. तो ये हमारी बेस थी, ये फर्स्ट ओवरटोन है, ये सेकंड ओवरटोन है, ये है थर्ड ओवरटोन। तो फर्स्ट ओवरटोन कौन सी है, ये हमने इसको सेलेक्ट कर लिया। अब आती है बारी P2 की। P2 के साथ क्या है, P2 open at both ends. जब दोनों एंड पे ओपन है तो उसकी फ्रीक्वेंसी कौन कौन सी बनती है, देखो P2 की फ्रीक्वेंसी होती है V by two L, ये उसकी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है। फिर सेकंड आएगी two V by two L, फिर आएगी three V by two L, फिर आएगी four V by two L, फिर आएगी five V by two L. क्योंकि ये ओपन एट बोथ हैंड्स है तो हमें सारे के सारे हार्मोनिक्स मिल रहे हैं, वन टू थ्री फोर फाइव। ये हमारी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है, ये है फर्स्ट ओवरटोन, ये है सेकंड ओवरटोन, ये है थर्ड ओवरटोन। तो हमने थर्ड ओवरटोन यानी कि फोर्थ हार्मोनिक को भी सेलेक्ट कर लिया और ये दोनों बराबर हैं, है ना, in resonance with the given tuning fork. The ratio of the lengths of P1 and P2 respectively. अब वेलोसिटीज तो दोनों की बराबर ही रही होंगी, तो इसको मैं L1 बोल देता हूँ, इसको मैं L2 बोल देता हूँ। तो हमें पता है three V by four L one is equal to four V upon two L two. Velocity से वेलोसिटी कट गई, हमें क्या पता करना है, L one by L two is equal to, three by ये आ जाएगा एट, थ्री बाई एट हमारा आंसर आ जाता है सी। इस तरीके से सॉल्व करना बहुत अच्छा सवाल था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A cylindrical resonance tube open at both ends has a fundamental frequency F in air. If half of the length is dipped vertically in water, the fundamental frequency of the air column will become. ये बहुत अच्छा सवाल है, पहले तो इसे स्टार मार्क कर दो। तो हमसे क्या बोला है, इस cylindrical resonance tube open at both ends, तो इस तरीके से हमारे पास ट्यूब है, उसकी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है एफ, तो देखो वो कुछ ऐसी फ्रीक्वेंसी बनी होगी। यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, देखो L is equal to lambda by two, correct, open pipe है। फिर हमने क्या किया, इस पाइप को आधा डिप कर दिया है, आधा डिप कर दिया पानी में इस तरीके से। अब इसकी जो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी होगी ये ऐसे जाएगी वो, है ना।
इस बार हम क्या बोल सकते हैं, L dash is equal to lambda by four. अच्छा, एल डैश की वैल्यू कितनी है, एल बाई टू। तो यहाँ से भी हमें यही रिलेशन निकला है कि lambda is lambda by two is equal to L. तो यहाँ पे जो लेमडा था यानी कि lambda is equal to two L, यहाँ पे भी lambda is equal to two L आ रहा है, तो वेवलेंथ में चेंज हो नहीं रहा है। इसका मतलब हमारी फ्रीक्वेंसी में भी चेंज नहीं हो रहा होगा। तो पहले जो फ्रीक्वेंसी थी बाद में भी वही फ्रीक्वेंसी है। हमारा आंसर आ जाता है सी। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, बहुत ही ट्रिकी क्वेश्चन था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। An air column closed at one end and open at another resonates with a tuning fork when smallest length of the column is 50 centimeter. The next larger length of the column resonating with the same tuning fork is. अब इसका जवाब आपको बिना कुछ कैलकुलेशन किए हुए देना पड़ेगा। वो वाला जवाब कितना आने वाला है, वो वैल्यू आ जाएगी 150 सेंटीमीटर आनी चाहिए। ठीक है, कैसे किया ये मैंने सॉल्व, देखो बहुत आसान है। हमारे पास जो लेंथ है वो ऐसी है, तो ये हमारे पास इस तरीके से लेमडा बाई फोर लेंथ रही होगी। फिर नेक्स्ट रेजोनेंस कब होगी, जब हमारे पास इस तरीके से ट्यूनिंग फोर्क तो सेम है तो उसकी फ्रीक्वेंसी नहीं बदली होगी, तो लेमडा नहीं बदली होगी, तो इस तरीके से लेमडा वहीं गया होगा, फिर यहाँ आया होगा, फिर यहाँ आया होगा। ये, ये हो गया हमारा फर्स्ट ओवरटोन, फर्स्ट ओवरटोन या फिर थर्ड हार्मोनिक, क्योंकि एक एंड पे बंद एक एंड पे ओपन है। तो ये वाली लेंथ लेमडा बाई फोर थी, यहाँ पर थ्री बाई फोर लेमडा हो जाती है। तो आप देखोगे ये जितना भी था उसका तीन गुना है यहाँ पर लेंथ, है ना। ये लेंथ जितनी भी थी उसकी तीन गुना है, तीन गुना कितना हो जाता है, three into fifty which is equal to three into fifty which is equal to one fifty centimetre. हमारा आंसर ये आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A tuning fork with frequency 800 hertz produces resonance in a resonance column tube with upper end open and lower end closed by water surface. Successive resonance are observed at lengths itni, itni, itni. The speed of sound in air is. तो इसको कैसे सॉल्व करोगे, देखो हमारे पास, अ, 9.75 पे एक रेजोनेंस आया, फिर आया 31.25 सेंटीमीटर पे, और फिर आया है 52.75 सेंटीमीटर पे। अच्छा, ये हमारे पास, अ, क्या है, अ, open at one end and close at दूसरा एंड, इस तरीके से। अभी मैं ऐसे टेढ़ा वाला बना दे रहा हूँ, तो इसमें हमारे पास जो लेंथ होती है, फर्स्ट रेजोनेंस के लिए जो लेंथ होती है वो होती है लेमडा बाई फोर। सेकेंड के लिए हमारे पास क्या होती है, three lambda by four. Third के लिए हमारे पास हो जाएगा फिर मतलब जो भी सेकेंड ओवरटोन या आप जो भी नेक्स्ट वैल्यू आने वाली है वो हो जाती है फाइव लेमडा बाई फोर। इस तरीके से हमारे पास लेंथ होती है। तो अब अगर ये वाली वैल्यू लेमडा बाई फोर है तो हम इसी से लेमडा की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। ये वाली वैल्यू हो थ्री, इससे भी हम लेमडा कैलकुलेट कर सकते हैं, इससे भी कैलकुलेट कर सकते हैं। अब इस वैल्यू को यूज़ करके भी मैं डायरेक्टली लेमडा की वैल्यू कैलकुलेट कर सकता था, लेकिन कई बार यहाँ पे ना कुछ एंड करेक्शन और वो वाली टर्म्स होती है, कुछ एक्सपेरिमेंटल एरर होगा, मुझे नहीं पता। इससे आप लेमडा की वैल्यू कैलकुलेट करोगे तो आंसर कुछ और आएगा। या फिर आप ऐसा करो, इन दोनों का जो डिफरेंस होगा, है ना, इन दोनों का जो डिफरेंस होगा वो डिफरेंस कितना आ रहा है, वो डिफरेंस आता है 21.5 सेंटीमीटर। वो इन दोनों के डिफरेंस के बराबर हो जाएगा। वो वाली वैल्यू कितनी है, लेमडा बाय टू। इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो भी है 21.5 सेंटीमीटर और इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो भी है लेमडा बाय टू। तो इससे हमें पता चल जाता है lambda by two is equal to 21.5 centimetre, यानी लेमडा इज इक्वल टू उसकी वैल्यू हो जाएगी 43 centimetre. V is equal to F lambda, frequency की वैल्यू है 800 इंटू लेमडा की वैल्यू आई है 43 सेंटीमीटर। तो इससे हमारा आंसर कितना आ जाता है, यह आ जाता है 344 मीटर पर सेकेंड। डी हमारा आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The number of possible natural oscillations of air column in a pipe closed at one end of length 85 centimeter whose frequency lie below 1250 hertz are. देखो इसको सिर्फ फॉर्मूले से सॉल्व करते हैं, इस बार हम डायग्राम नहीं बनाएंगे। तो हमारे पास सबसे पहले तो बेस फ्रीक्वेंसी पता कर लेते हैं, है ना, बेस फ्रीक्वेंसी कितनी होने वाली है। तो हमारे पास आती है frequency is equal to V upon four L. Velocity है 340 डिवाइडेड बाई फोर, लेंथ की वैल्यू कितनी है 85 सेंटीमीटर, उसको मैं 0.85 लिख दूंगा। इसी को मैं लिख सकता हूँ three four zero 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 upon four into eighty five, और एटी फाइव इंटू फोर वो कितना हो जाता है, एटी फाइव इंटू फोर हो जाएगा थर्टी टू एंड थर्टी फोर ही हो जाता है। तो three four zero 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 divided by three four zero, zero से जीरो कट गया और हमारे पास वैल्यू आती है हंड्रेड हर्ट्ज। तो हमारे एन नॉट की वैल्यू आ गई है हंड्रेड हर्ट्ज।
फिर उसके बाद नेक्स्ट हमें जो फ्रीक्वेंसी मिलने वाली है, देखो ये एक एंड पे क्लोज है तो हमें सिर्फ ऑड हार्मोनिक्स मिलेंगे। तो 100 है, फिर 300 होगा, फिर 500 होगा, फिर 700 होगा, फिर 900 होगा, फिर 1100 होगा और फिर 1300 होगा। हमारे काम की तो सिर्फ ये वाली वैल्यूज़ हैं। कौन कौन सी? 1 2 3 4 5 6, यही फ्रीक्वेंसी है जो हम सुन पाएंगे जो 1250 हर्ट्ज़ के नीचे होगी। तो ये कहती है 1 2 3 4 5 6, हमारा आंसर आ जाता है 6 और ये हमारा आंसर है। If we study the vibration of a pipe open at both ends, then which one of the following statements is not true? हमें ये बताना है कौन सा स्टेटमेंट ट्रू नहीं है। Odd harmonics of the fundamental frequency will be generated. तो वहाँ पे ऑड नहीं, सारे के सारे जनरेट होते हैं क्योंकि दोनों एंड पे पाइप ओपन है, लेकिन ऑड भी जनरेट होते हैं। तो इस स्टेटमेंट में कोई गलत बात नहीं है, ऑड भी जनरेट होते हैं। All harmonics of the fundamental frequency will be generated, ये भी करेक्ट है। Pressure change will be maximum at both ends. तो प्रेशर चेंज क्या होता है? अच्छा मान लो जिसको नहीं पता उसके लिए वो बाकी ऑप्शन देख लो। Anti node will be at open end, तो हमें पता है कि पाइप में ओपन एंड पे एंटी नोड होता है, तो ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है, यानी यही नहीं करेक्ट होगा। तो हमारा आंसर ये आ जाता है। वैसे जिसको नहीं पता है वो चीज़, ये चीज़ पता कर सकते हैं कि हमारा प्रेशर वेरिएशन मैक्सिमम होता है एल बाय टू पर, तो pressure change will be maximum at both ends. जहाँ पे हमारा डिस्प्लेसमेंट नोड होता है वहाँ पे प्रेशर चेंज का एंटी नोड होता है। अब यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट नोड यहाँ पर है तो इस जगह पे हमारे पास प्रेशर चेंज मैक्सिमम होगा, लेकिन स्टेटमेंट बोल रहा है कि यहाँ पर और यहाँ पर मैक्सिमम होगा, लेकिन वैसा नहीं है, तो इसीलिए यही हमारा रॉन्ग स्टेटमेंट है और इसीलिए यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाता है। Pressure change anti node is equal to displacement node. अब देखते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट which is power and intensity. इस पे डेरिवेशन में जाने की तो बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, चाहे जो हो जाए, हमें सिर्फ फॉर्मूला ध्यान रखना है। देखो पावर होती है, पावर क्या होती है, P is equal to two pi square N square, N यहाँ पे फ्रीक्वेंसी है, ए स्क्वायर एम्पलीट्यूड है, रो डेंसिटी है, वी वेलोसिटी है, एस एरिया है। एरिया कौन सा एरिया भाई, पावर जब होती है तो साउंड में या इस तरह की जब हम बातें करते हैं तो किसी एक एरिया के थ्रू अगर हम कंसिडर करें कि इसमें से कितनी पावर हमारी जा रही है, मतलब पर सेकंड हमारी जो पावर है वो एरिया के हिसाब से हम कैलकुलेट करते हैं, तो इसलिए यहाँ पर एरिया भी यूज़ किया जाता है। ओके, इंटेंसिटी होती है पावर पर यूनिट एरिया, तो इसी को आप एरिया से यानी कि एस से डिवाइड कर दोगे तो खाली एस वाली टर्म यहाँ से हट जाएगी, ये हमारा इंटेंसिटी का फॉर्मूला है। खास बात क्या ध्यान देने वाली है यहाँ पे कि intensity is proportional to frequency का भी स्क्वायर होगा, एम्पलीट्यूड का भी स्क्वायर होगा, वेलोसिटी का सिंगल है, ठीक है, वहाँ स्क्वायर नहीं है पावर। अब हमारे पास जनरली दो तरीके के केस हो सकते हैं। एक तो हो सकता है कि पॉइंट सोर्स है, उससे हर डायरेक्शन में अलग अलग इस तरीके से साउंड जाता है। अगर उसकी पावर पी दे रखी है, हमें बता रखा है कि इसकी हाँ जो पावर है साउंड सोर्स की पाँच वाट का पावर सोर्स है, तो इंटेंसिटी किसी भी एक्स पर, उस एक्स का आप एक ऐसे स्फीयर बना दो, उसका कुछ एरिया हो जाएगा four pi r square pi x square, उस पी को आप डिवाइड कर दो उस एरिया से तो वो इंटेंसिटी आ जाएगी, intensity power per unit area. तो जैसे जैसे हम एक्स में दूर जाते जाते हैं हमारी पावर एक्स स्क्वायर के हिसाब से गिरती है, और पावर और एम्पलीट्यूड के बीच में हमारे पास स्क्वायर का रिलेशन है, तो एम्पलीट्यूड वन बाई एक्स के हिसाब से गिरता है। इस केस में ऐसा नहीं होता है। इस केस में जब भी हम दूर जाते हैं तो एरिया जो होता है, एरिया क्या हो जाता है, वो होता है two pi x into L. यहाँ पर एल ये वाली लेंथ है, तो two pi x into L. तो intensity is power upon two pi x L. बस यहाँ पर ये वाला चेंज हो जाता है। इस तरीके के भी ज़्यादा सवाल आते नहीं है। मेन चीज़ तो हमें बस ये देखनी है कि इंटेंसिटी का फॉर्मूला ये होता है, आप बस इसे याद रख लो, आपके ऑलमोस्ट सारे questions इसी से सॉल्व हो जाएंगे। और सवाल आते भी बहुत कम है। वैसे स्ट्रिंग waves के लिए पावर का फॉर्मूला क्या हो जाता है, पी, यहाँ पे देखो एरिया और डेंसिटी को आप मल्टीप्लाई कर दोगे तो वो क्या बन जाती है, हमारी लीनियर मास डेंसिटी बन जाती है, है ना। तो ये हो जाता है two pi square N square A square V mu, mu यहाँ पे लीनियर मास डेंसिटी, और आप वी का फॉर्मूला भी लगा सकते हो उसमें टेंशन डिवाइडेड बाई म्यू। तो और आपको अगर मॉडिफाई करना है तो आप इस तरीके से कर सकते हो। हम क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू करते हैं। A point source emits sound equally in all direction in a non-absorbing medium. Two points P and Q are at distance of 2 meter and 3 meter respectively from the source. The ratio of the intensity of the waves at P and Q is. तो देखो इंटेंसिटी हमारी <laughs> इंटेंसिटी डिस्टेंस के हिसाब से एरिया बढ़ता जाएगा और वो कम होती जाएगी। फॉर स्फेरिकल, स्फेरिकल है ना, हर एक डायरेक्शन में एमिट हो रहा है, तो स्फेरिकल एमिशन हो रहा है वहाँ पर, तो हमारे पास जो इंटेंसिटी है, intensity is proportional to one by x square. तो अब हमारे पास आ जाएगा I one by I two is equal to one upon x one का square upon one upon x two का स्क्वायर। एक्स टू का स्क्वायर कितना है, three square by two square, यानी कि नाइन बाई फोर। इसका मतलब I one जो पॉइंट ज़्यादा पास था उस पर इंटेंसिटी ज़्यादा थी, होनी भी चाहिए, जो पॉइंट दूर था उस पर इंटेंसिटी कम थी। The ratio of intensity of the wave at P and Q is nine by four, हमारा आंसर आ जाता है सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Two waves of same frequency and intensity superimpose each other in opposite phase. After superposition the intensity and frequency of waves will be. तो इंटेंसिटी तो देखो ज़ीरो हो जाती है क्योंकि हमारे पास एक वेव ऐसे है, दूसरी वेव उसकी एग्जैक्ट ऑपोजिट है इस तरीके से और सुपरपोज हो जा रही है। अच्छा, अगर ये हमारी अलग-अलग डायरेक्शन में आ रही होती इस तरीके से तो हमारे पास वहाँ पर स्टैंडिंग waves बन जाती, लेकिन अभी मान लो ये सेम डायरेक्शन में जा रही है, है ना, सुपर इम्पोज तो तभी हो रही है तभी वो ऑपोजिट फेज में भी है, फेज की बात ही तब होती है, नहीं तो फेज की बात ही नहीं हो पाएगी। तो वो सुपर इम्पोज हो रही है तो इसकी <laughs> आपस में सारे की सारी चीज़ें कैंसिल आउट हो जाएंगी, हमारी सारी चीज़ें ज़ीरो हो जाएंगी, हमारा आंसर हो जाता है डी, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस इसको बोला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, if the amplitude of sound is doubled and the frequency is reduced to one fourth, the intensity of sound at the same point will be. देखो हमें क्या पता है, इंटेंसिटी का फॉर्मूला होता है two pi square N square A square rho V. अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि intensity is proportional to frequency और एम्पलीट्यूड का होल स्क्वायर इस तरीके से। तो हम लिख सकते हैं I one by I two is equal to N one A one by N two A two का स्क्वायर। फ्रीक्वेंसी के साथ हमने क्या किया है, वन फोर्थ कर दिया है, तो ये हो जाएगी N one upon N one by four. Amplitude का क्या किया है हमने, एम्पलीट्यूड डबल कर दिया तो A one divided by two A one, इसका हमें स्क्वायर कर देना है और ये वाली वैल्यू आ जाती है हमारी फोर, यानी कि I two is equal to I one by four. पहले जितनी इंटेंसिटी थी उसकी बस वन फोर्थ रह गई हमारी इंटेंसिटी, तो हमारा आंसर क्या हो जाता है, decreasing by a factor of four, ये हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक इज बीट्स। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा आसान है और इससे बहुत ज़्यादा सवाल आते हैं, इसमें फॉर्मूला कुछ भी नहीं है। तो हमारे पास जब भी कोई दो waves होती हैं, ठीक है, इस तरीके से, एक इधर जा रही है, दूसरी मान लो इधर आ रही है, अगर दोनों की फ्रीक्वेंसी सेम होती है तो हमारे पास क्या हो जाता है, स्टैंडिंग waves बन जाती है। अगर हमारी फ्रीक्वेंसीज थोड़ी सी अलग-अलग होती हैं तो हमारे पास बीट्स का फिनोमेना होता है और बीट्स के फिनोमेना में हम बोलते हैं N beat is equal to N one minus N two. दोनों की फ्रीक्वेंसी का जो डिफरेंस होगा वही बीट की फ्रीक्वेंसी होती है। तो उसमें हमें ऐसा होता है उसकी इंटेंसिटी एकदम से ज़्यादा सुनाई देती है, फिर कम सुनाई देती है, ज़्यादा कम ज़्यादा कम, इस तरीके से हमें इंटेंसिटी साउंड की कम ज़्यादा कम ज़्यादा होती है और वही बीट्स होती हैं, कितनी देर में कम ज़्यादा हो रही है। तो बस एक ही फॉर्मूला है और इसी पे सारे के सारे क्वेश्चन होंगे, बहुत सारे क्वेश्चन होंगे। अच्छा, बीट फ्रीक्वेंसी आ गई हमारे पास, अब हम टाइम पीरियड भी निकाल सकते हैं बीट का, तो उसको वन अपॉन एन बीट कर दो, यहाँ पे जो भी हमने बीट की फ्रीक्वेंसी निकाली है उसको रेसिप्रोकल कर दोगे तो वो हमें टाइम पीरियड मिल जाएगा। देखो इसके क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। For production of beats the two sources must have, डिफरेंट फ्रीक्वेंसी होनी चाहिए, different frequency and same amplitude नहीं, हमारे पास सिर्फ डिफरेंट फ्रीक्वेंसी होनी चाहिए। अगर सेम एम्पलीट्यूड होगा तो जो मिनिमा आता है उसकी वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी, अगर वो नहीं है तो भी बीट्स तो बनती हैं, बस हमारा एम्पलीट्यूड ज़ीरो नहीं होता कभी भी। तो हमारा आंसर बी हो जाएगा यहाँ पे। Different frequency same amplitude and same phase, नहीं, different frequencies and same phase, सिर्फ डिफरेंट फ्रीक्वेंसी होगी तो ही हमारे पास बीट्स आ जाएंगी, बाकी से भी बीट्स बन जाएंगी, लेकिन मस्ट हैव तो बस यही है बी वाला। A wave has S H M whose period is 4 second, while another wave which also possesses S H M has its period 3 second. If both are combined, then the resultant wave will have period or equal to, इसमें हमसे पूछा क्या जा रहा है, हमारे पास दो waves हैं, दोनों का हमें टाइम पीरियड बता दिया, तो क्या हमें फ्रीक्वेंसी पता है? F one is equal to मैं बोल सकता हूँ one by four second, F two की वैल्यू हो जाएगी वन बाई थ्री सेकेंड। अब देखो हमारे पास बीट फ्रीक्वेंसी, आ, उसको मैं एन बी लिख देता हूँ, मान लो N B is equal to वो जाता है F one minus F two which is equal to one upon four minus one upon three, इसका मॉड्यूलस होगा बेसिकली, तो ये आ जाता है हमारे पास वन अपॉन ट्वेल्व। तो क्या मैं टाइम पीरियड ऑफ बीट्स निकाल सकता हूँ? टाइम पीरियड ऑफ बीट्स वो हो जाएगा one upon N B which is equal to twelve second, और यही हमसे पूछा गया था। हमें जो रिजल्टिंग waves मिल रही है उसमें इंटेंसिटी ऐसे बढ़ेगी कम होगी बढ़ेगी कम होगी, और उसी का टाइम पीरियड पूछा था, तो ये हमारा आंसर आ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, two vibrating tuning forks produce progressive waves given by Y one is equal to this, Y two is equal to this, number of beats produced per minute is. बहुत अच्छा सवाल है। तो हमारे पास ओमेगा वन की वैल्यू कितनी है? Omega is equal to, omega one is equal to five hundred pi, omega two is equal to five zero six pi. हमें चाहिए अब फ्रीक्वेंसी, हमारी फ्रीक्वेंसी होती है F is equal to omega upon two pi. तो यहाँ से मेरे पास, अ, एफ वन आ जाती है, फिर मैं उसको एन वन लिख दूँ तो उसकी वैल्यू आ जाती है टू फिफ्टी, एन टू की वैल्यू हो जाती है five zero six upon two pi, तो वो हो जाएगा, अ, टू फिफ्टी थ्री। एन बीट, यहाँ कौन सा फॉर्मूला लगाया मैंने, F is equal to omega upon two pi. N beat की वैल्यू हो जाएगी N two minus N one which is equal to three. तो हमारे पास बीट फ्रीक्वेंसी आ गई है थ्री। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था ये, लेकिन ये आंसर नहीं है, हमें बीट की फ्रीक्वेंसी मिली है। हमसे पूछा है number of beats per minute, ये तो पर सेकेंड आया है, हमें पर मिनट करना है, तो इसको हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। Beats per minute answer is equal to three into sixty second which is one eighty. Answer आएगा हमारा वन एट्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
In a guitar, two strings A and B made of same material are slightly out of tune and produce beats of frequency 6 Hz. तो ठीक है, when tension in B is slightly decreased, the beat frequency increases to 7 Hertz. If the frequency of A is 530 Hertz, the original frequency of B will be. देखो पहले तो हमारे पास दो तार बनाओ A and B. A को ऐसे खींचा है, B को ऐसे खींचा है। A की फ्रीक्वेंसी कितनी दी है? 530 हर्ट्ज। B के साथ इसकी 6 हर्ट्ज की बीट्स थी यहाँ पर, ठीक है, 6 हर्ट्ज की बीट थी। तो B की कुछ फ्रीक्वेंसीज हो सकती हैं, क्या हो सकती है? अगर A की थी 530 तो इसकी हो सकती है या तो 530 माइनस सिक्स यानी कि 524 होगी, या फिर 530 प्लस सिक्स यानी कि 536 हर्ट्ज होगी। इन दोनों में से कोई सी इसकी फ्रीक्वेंसी हो सकती है वायर बी की। फिर हमसे पूछा क्या, when tension B is slightly decrease the beat frequency increase है। अच्छा, बीट फ्रीक्वेंसी को इंक्रीज कराना है तो या तो हमें इसको इधर ले जाना पड़ेगा या इसको इधर ले जाना पड़ेगा, तभी बीट फ्रीक्वेंसी कम होगी, क्योंकि ये तो 530 पे फिक्स है। फ्रीक्वेंसी क्या हो जाती है? फ्रीक्वेंसी होती है हमारी F is equal to V by two L. हमारे पास लेंथ ऑफ स्ट्रिंग में तो हम कोई चेंज नहीं कर रहे, गिटार में फ्रेट बोर्ड होता है वो सब मतलब लेंथ फिक्स होती है। हम वेलोसिटी चेंज करते हैं टेंशन कम या ज़्यादा करके। वेलोसिटी का फॉर्मूला मैं लगा दूँ तो दिया जाता है one by two L into under root of tension by mu. अगर हमने टेंशन क्या किया है, if when the tension in B is decrease, अगर टेंशन कम करी है तो फ्रीक्वेंसी ऑफ बी कम होती है। फ्रीक्वेंसी ऑफ बी कम होती है तो हमारे पास हर्ट्स बढ़ जा रहे हैं बीट के, यानी कि एक्चुअली यहाँ पे रहा होगा, तभी हमने जब टेंशन कम करी तो फ्रीक्वेंसी कम हुई, फ्रीक्वेंसी कम हुई तो हमारे पास इन दोनों के बीच का गैप बढ़ गया और हमारे पास फ्रीक्वेंसी बढ़ गई। तो ये 523 हुआ होगा, ये 535 हुआ होगा। इससे हमें मिलती है 7 बीट्स, इससे हमें मिलती है सिर्फ 5 बीट्स। तो इसका मतलब हमारा answer is equal to 7 beats वाला कौन सा हो जाता है, 524 हर्ट्स। ए हमारा आंसर हो जाएगा। यही था सबसे कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन जो बीट्स पे हो सकता है, इससे ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें आती नहीं है। देखो और सवाल देखते हैं। A tuning fork of frequency 512 Hertz makes 4 beats per second with the vibrating string of a piano. The beat frequency decreases to 2 beats per second when the tension in piano string is slightly increased.
अच्छा, अभी हम जानते हैं टेंशन बढ़ाते हैं तो फ्रीक्वेंसी भी बढ़ती है। The frequency of the piano string before increasing the tension was, तो देखो इसको हम सिंपल तरीके से करते हैं। पहले हमारे पास ट्यूनिंग फोर्क कितना था, 512 हर्ट्ज़ का। उससे हमारा पियानो का जो स्ट्रिंग था वो चार बीट्स, चार हर्ट्ज़ की बीट फ्रीक्वेंसी दे रहा था। तो वो या तो हो सकता है 508 या फिर वो हो सकता है 516। The beat frequency decreases to 2 beats per second when tension in the piano string is slightly increased. तो टेंशन बढ़ा रहे हैं तो हम उसे खींचेंगे तो उसकी फ्रीक्वेंसी भी बढ़ेगी। अब 508 से फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी तो देखो हम 512 के पास जा रहे हैं, यानी कि हमारी बीट फ्रीक्वेंसी कम हो जाएगी, जैसे कि हमारे इस केस में हो भी रही है, 4 से 2 हो गई। इस केस में अगर हम फ्रीक्वेंसी बढ़ाएंगे तो 518 हो गए मान लो, तो बीट फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगी। देखो पहले 4 थी, अब बाद में 6 हो गई, तो यानी कि ये हमारा आंसर नहीं हो सकता, हमारा आंसर एक्चुअली ये है, तो इसलिए हम मार्क कर देंगे 508 is the correct answer. Next question देखते हैं। A source of sound gives 5 beats per second when sounded with another source of frequency 100 second. The second harmonic of the source together with the source of frequency 205 per second gives 5 beats per second. What is the frequency of the source? बड़ा ही कंफ्यूजिंग लग रहा है। देखो इसको स्टेप्स में बनाते हैं। A source of sound gives 5 beats per second when sounded with another source of frequency 100 per second. तो हमारे पास एक सोर्स है 100 हर्ट्ज का, उससे हमें 5 बीट मिल रही हैं पर सेकेंड, यानी कि दूसरी जो फ्रीक्वेंसी होगी या तो 105 होगी या 95 होगी, तो या तो 95 हर्ट्ज हो सकती है या 105 हर्ट्ज हो सकती है। The second harmonic of the source together with the source of frequency 205 seconds gives 5 beat per second. अब ये जो हमारा सोर्स था इसका सेकेंड हार्मोनिक क्या होगा, ये मान लो हमारा एन नॉट है, ठीक है, ये एन नॉट था, तो ये था हमारा फर्स्ट हार्मोनिक। हमारे सेकेंड हार्मोनिक की फ्रीक्वेंसी क्या होती है, 2 टाइम्स एन नॉट हो जाएगी, तो ये हो जाती है यहाँ पर 190, ये हो जाता है हमारा 210 हर्ट्ज। अब इन दोनों में से कोई सा एक 205 फ्रीक्वेंसी, 205 हर्ट्ज वाली के साथ 5 बीट्स की फ्रीक्वें-, बीट फ्रीक्वेंसी दे रहा है। कौन सा वाला दे रहा होगा, देखो इन दोनों के बीच में 5 हर्ट्ज का डिफरेंस है, तो यानी कि ये हमारा करेक्ट आंसर है। तो एक्चुअली जो हमारी frequency, what is the frequency of the source, ये फ्रीक्वेंसी हमसे पूछी गई है 105, यहाँ पे हमें 5 हर्ट्ज मिल रहे थे, इसका मतलब this is correct answer 105। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। ऐसे याद है बीट्स वाले क्वेश्चन में कुछ ज़्यादा बड़ी कैलकुलेशंस भी नहीं होती, गेस करना है या तो ये होगा या फिर ये होगा।
A source of unknown frequency gives 4 beats when sounded with a source of unknown frequency 250 hertz. तो देखो हमारे पास एक 250 हर्ट्ज तो नोन है, उससे 4 बीट्स की फ्रीक्वेंसी मिल रही है, तो हमारे पास यहाँ पर हो जाएगा या तो 246 होगा ये, या फिर यहाँ पे 254 हर्ट्ज। इन दोनों में से एक वैल्यू रही होगी, इन दोनों में से कोई सी एक हमें पता करनी। The second harmonic of source of unknown frequency gives 5 beats per second when sounded with the source of 513 hertz. तो अब इसका पहले तो सेकंड हार्मोनिक निकालो, इसका सेकंड हार्मोनिक, सेकंड हार्मोनिक उसकी वैल्यू हो जाएगी 246 का डबल कर दो, फंडामेंटल का डबल कर देंगे तो 246 का डबल आप करोगे तो वो आ जाता है 492 हर्ट्ज, और इसका डबल कर दोगे तो ये आ जाएगा 508 हर्ट्ज। और इन दोनों में से कोई एक हमारे 513 हर्ट्ज वाले सोर्स के साथ में, आ, 5 बीट्स दे रहा है, 5 बीट्स, तो हमारा आंसर ये वाला करेक्ट आंसर है, 254 हर्ट्ज हमारा आंसर रहा होगा, बी इज आवर आंसर। <laughs> बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है ये। Two identical piano wires kept under the same tension T have fundamental frequency of 600 hertz. ठीक है, the fractional increase in the tension of the on one of the wires which will lead to occurrence of 6 beats per second when both wires oscillate together would be. तो देखो पहले हमारे पास यहाँ पर कोई दो वायर हैं, इसमें हमारे पास जब फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी में वाइब्रेशन होगा तो हम जानते हैं कि ये जो लेंथ एल है, L will be lambda by 2, या फिर हम लिख सकते हैं फ्रीक्वेंसी जो होगी, frequency is equal to, uh, V divided by two L. इसी को मैं टेंशन की फॉर्म में भी ला सकता हूँ, frequency is equal to under root of T by mu into one by two L. अब देखो यहाँ पर फ्रीक्वेंसी को मैं लिख सकता हूँ, बाकी सारी चीज़ें तो कांस्टेंट है, लेंथ भी हम नहीं छेड़ रहे, उसकी लीनियर मास डेंसिटी भी नहीं छेड़ रहे, तो हम लिख सकते हैं frequency is equal to K times tension की पावर वन बाय टू। हमें क्या चाहिए, 6 बीट्स पर सेकेंड। तो पहले तो इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी थी, 600 हर्ट्ज। दूसरे वाले वायर में हमें कितनी कर देनी है, 606 हर्ट्ज, या फिर हम 594 हर्ट्ज करते तो भी हमारे पास सेम बीट्स फ्रीक्वेंसी आ जाती, तो हम एक्चुअली कर भी सकते हैं।
अब यहाँ पर हम देखो क्या करेंगे, हम लिखते हैं frequency is equal to K T की पावर वन बाई टू। यहाँ पे अब हमारे पास फॉर्मूला आ गया है। हमें क्या पता है, हमें पता है delta F by F is equal to point zero one, है ना। डेल्टा एफ यानी फ्रीक्वेंसी में चेंज कितना था, देखो वो उसकी वैल्यू थी जीरो सिक्स, इनिशियल फ्रीक्वेंसी कितनी थी सिक्स हंड्रेड, तो is equal to point zero one, ये हमारा इस तरीके से आंसर आएगा। अब ये बन गया हमारा एक एरर्स कैलकुलेशन वाला सवाल। अगर हमें टेंशन में हम कितना चेंज करें कि हमें डेल्टा एफ बाई एफ की वैल्यू इतनी मिल जाए, तो भाई आप इस फॉर्मूले को डिफ्रेंशिएट करें। यहाँ से आता है हमारे पास D F by F is equal to K तो वहीं रह जाएगा, मतलब ये सारी चीज़ हट जाएगा, हाफ आ जाएगा D T by T. Okay, अब यहाँ से हमने डी एफ बाई एफ की जगह वैल्यू रख दी point zero one is equal to half into D T by T. यहाँ से हमें मिल जाता है D T by T is equal to two into point zero one which is equal to point zero two. हमारा आंसर आ गया ये। अब आप बोलोगे ये कहाँ से आया, तो ये हमारे एरर्स कैलकुलेशन वाला जो एक फॉर्मूला आता है उसके हिसाब से आया। जब भी हमारे पास कोई भी ऐसी चीज़ होती है ना, जैसे मान लो A is equal to X की पावर पी वाई की पावर क्यू, तो हम लिखते हैं D A by A is equal to P D X by X plus Q D Y by Y. इस तरीके से हमारे पास फॉर्मूला आ जाता है। ये पार्शियल डिफरेंशिएशन ही है, इसके बारे में आप वीडियोस देख सकते हो, बनाए हुए हैं ऑलरेडी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये स्टार मार्क क्वेश्चन है। Two sources of sound placed close to each other are emitting progressive waves given by y1 is equal to A, y2 is equal to A. दोनों की ओमेगा अलग-अलग है, तो यहाँ पर बीट्स हमें मिलने वाली हैं। An observer located near these two sources of sound will hear. तो अब पहले फ्रीक्वेंसी पता कर लेते हैं। देखो F1 की वैल्यू कितनी हो जाती है, वो हो जाती है ओमेगा वन अपॉन टू पाई, उसकी वैल्यू हो जाएगी six hundred pi divided by two pi which is equal to three hundred hertz. इसी तरीके से F2 की वैल्यू हो जाएगी, वो हो जाता है six zero eight pi divided by two pi, यानी कि थ्री ज़ीरो फोर हर्ट्स। तो हमें जो फ्रीक्वेंसी ऑफ बीट मिलने वाली है वो हो जाएगी F two minus F one which is equal to four hertz. Four hertz की हमें फ्रीक्वेंसी मिलेगी। लेकिन सवाल इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि इसमें हमसे क्या पूछा है, वैक्सिंग और वैनिंग के बीच में हमें जो रेशियो दिया हुआ है ये रेशियो कैसे पता चलेगा। तो वैक्सिंग और वैनिंग के बीच में हम रेशियो कैसे निकाल सकते हैं, हमारा जो रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड होगा ना, एम्पलीट्यूड रिजल्टेंट की वैल्यू क्या हो जाएगी, एक का एम्पलीट्यूड है पाँच, दूसरे का है चार, तो हमारे पास जो एम्पलीट्यूड आएगा वो आएगा four plus five and five minus four इनके बीच में, यानी कि नाइन और वन के बीच में हमारा एम्पलीट्यूड आएगा। मतलब कभी मैक्सिमम होगा तो नाइन तक जाएगा और मिनिमम होगा तो वन आएगा, इस तरीके से रेशियो है ये। अब यहाँ पर हमारे इंटेंसिटी जो होती है वो होती है प्रोपोर्शनल टू ए स्क्वायर। तो जब मैक्सिमा है तो मैक्सिमा बाई मिनिमा अगर हमें पता करना है तो I max upon I min is equal to nine square by one square, यानी कि एट्टी वन। तो एटी वन रेशियो वन हमारा आंसर आने वाला है। और four beats per second, four beats per second and eighty one ratio one waxing और वेनिंग के बीच वाला जो हमारा रेशियो है, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Each of the two strings of length 51.6 centimeter and 49.1 centimeter are tensioned separately by 20 Newton force. Mass per unit length of both the string is same and is equal to 1 gram per meter. When both the strings vibrate simultaneously, the number of beats is. तो इसके लिए हम क्या करेंगे, फ्रीक्वेंसी हमारे पास फॉर्मूला होता है one by two L into under root of tension upon mu. दोनों ही केस में स्ट्रिंग में टेंशन और लीनियर मास डेंसिटी बराबर है, तो ये वाली वैल्यू दोनों के लिए सेम आएगी। दोनों की लेंथ अलग है तो दोनों की फ्रीक्वेंसी अलग आ जाएगी, दोनों की फ्रीक्वेंसी अलग आएगी तो दोनों की फ्रीक्वेंसी में जो डिफरेंस होगा वही हमारी बीट फ्रीक्वेंसी बन जाएगी। हमारी बीट फ्रीक्वेंसी के लिए हम एन बी की वैल्यू लिख सकते हैं, वो हो जाएगा एफ वन या F two minus F one which is equal to one by two under root tension by mu को मैं कॉमन ले लेता हूँ, ब्रैकेट में क्या बच जाता है one by L two minus one upon L one. इसकी वैल्यू रखेंगे तो हमारे पास आंसर आता है one by two under root of tension की वैल्यू है ट्वेंटी, ये जो लीनियर मास डेंसिटी है वो वन ग्राम पर मीटर है, इसको पहले एस आई यूनिट में लेके आओ तो जाए पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन, तो ये इफेक्टिवली फिर हमारे पास ट्वेंटी ऊपर ट्वेंटी थाउजेंड हो जाएगा इस तरीके से। वन अपॉन एल टू उसकी वैल्यू है फिफ्टी या forty nine point one minus one upon fifty one point six. Okay, तो यहाँ से हम देखो ये वाली चीज़ बाहर आ जाएगी, हमारे पास आ जाएगा हंड्रेड बाई टू रूट टू। यहाँ पर हम एलसीएम लेंगे fifty one point six minus forty nine point one, तो वो जाता है fifty one point six minus forty nine point one divided by forty nine point one into fifty one point six. LCM ले लिया, इसकी वैल्यू कितनी आ जाती है fifty root two multiplied by यहाँ पर कितना आ जाता है हमारे पास।
टू पॉइंट फाइव अपॉन नीचे देखो हमारे पास जो वैल्यू है ना, इन दोनों को हम अप्रॉक्सीमेटली फिफ्टी फिफ्टी मान लेते हैं, ज़्यादा एरर आएगा नहीं उतना ज़्यादा। तो इसको मैं फिफ्टी इंटू फिफ्टी बोल देता हूँ। तो यहाँ देखो फिफ्टी से एक फिफ्टी इस तरीके से कट गया, यहाँ पर टू पॉइंट फाइव है तो ये टू पॉइंट फाइव इंटू ट्वेंटी आ जाएगा नीचे। इस तरीके से हमारे पास आंसर आता है रूट टू बाय ट्वेंटी। अच्छा, यहाँ पे हमने एक गलती कर दी, हमने यहाँ पर जो वैल्यूज़ ली थी ये हमने ऐसा यूनिट में नहीं ली थी, ये सेंटीमीटर में था, तो इनको मीटर में कन्वर्ट करने के लिए हमें हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आ जाएगा फाइव रूट टू, और फाइव रूट टू की वैल्यू कितनी हो जाती है, five into one point four one four, five into one point four one ही कर लो बस इतना। तो इसकी वैल्यू अप्रॉक्सीमेटली हमारे पास सेवन आ जाती है और हमारा आंसर हो जाएगा ए। इस तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Two waves of length 50 centimeter and 51 centimeter produce 12 beats per second. The velocity of sound is, okay, तो हमारे पास जो waves ऑफ लेंथ हमारे पास ये है उससे 12 बीट्स पर सेकेंड मिल रही है। देखो F is equal to V by lambda हमारे पास होता है, beats is equal to F two minus F one. Beats की वैल्यू कितनी है, twelve is equal to F two minus F one, यानी v कॉमन आ जाएगा one upon lambda two minus one upon lambda one. Again twelve is equal to V हमें पता करना है, सारी चीज़ें मैं ऐसा यूनिट में लूँगा तो यहाँ पर मैं हंड्रेड ऊपर ले आता हूँ ताकि नीचे हमारी value one upon fifty minus one upon fifty one ही रह जाए। इसकी वैल्यू कितनी आ जाती है, twelve is equal to V into hundred, fifty one minus fifty यानी कि one divided by fifty into fifty one. यहाँ से आप सॉल्व करोगे ऐसे कट जाएगा, ये ये कट जाता है हमारा टू बचता है, यहाँ से ये कट जाता है सिक्स, वेलोसिटी की वैल्यू आ जाती है six into fifty one which is equal to three zero six metre per second. ये हमारा आंसर आ जाता है। तो सिंपल सवाल था, अच्छी वैल्यूज भी थी, ऑप्शन में ज़्यादा अप्रॉक्सीमेशन हमें करना नहीं पड़ा। Two sound waves with wavelengths 5 meter and 5.5 meter respectively, each propagate in a gas with velocity 330 meter per second. We expect the following number of beats per second. यार ये तो अब सेम ही क्वेश्चन होते जा रहे हैं। देखो v is equal to f lambda, f की वैल्यू आ जाती है v divided by lambda, beats B E A T S frequency is equal to f two minus f one, यानी कि v कॉमन ले लेंगे one upon lambda two minus one upon lambda one. यहाँ पे वेलोसिटी दे रखी है हमें थ्री थर्टी और वन अपॉन, चलो इस बार वेवलेंथ मीटर में है तो five minus one upon five point five which is equal to three thirty into point five और नीचे आ जाएगा हमारे पास फाइव इंटू फाइव पॉइंट फाइव।
तो यहाँ पर फाइव से ये कट जाएगा, पॉइंट वन बचेगा, पॉइंट वन से ये ज़ीरो कट जाएगा, हमारे पास आता है thirty three divided by five point five, या फिर मैं लिख सकता हूँ three thirty upon fifty five, ये इलेवन से जाएगा, थर्टी डिवाइडेड बाई फाइव यानी कि सिक्स हमारा आंसर आता है, सिक्स बीट्स पर सेकेंड आंसर आ जाएगा। सिंपल ही क्वेश्चन था। और इसी के साथ हम आ गए ऑलमोस्ट हमारे लास्ट टॉपिक पर जो है डॉपलर्स इफेक्ट। डॉपलर इफेक्ट में क्या होता है, जब भी हमारे ऑब्जर्वर और साउंड के सोर्स के बीच में रिलेटिव मोशन होगा तो हमें इसने कुछ और फ्रीक्वेंसी पे साउंड निकाला, इसको कुछ और फ्रीक्वेंसी पे सुनाई दिया, ऑब्जर्व उसने ऐसा किया। रिलेटिव मोशन होना चाहिए उन दोनों के बीच में। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर हवा चली है लेकिन ये भी स्टैटिक था, ये भी स्टैटिक था, तो इनके बीच में रिलेटिव मोशन नहीं होगा तो उसको सेम चीज़ सुनाई देगी, कोई डिफरेंस वहाँ पे नहीं आएगा। ओके, तो हमारे पास एक ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी होएगी, उसको हम एन डैश बोल देंगे, और ये हमारे पास जो सोर्स ने फ्रीक्वेंसी, ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी आप इसको बोल सकते हो एन नॉट. इसके बीच में कुछ रिलेशन होता है, यहाँ पर v है velocity of sound, velocity of sound plus minus velocity of observer, और डिनोमिनेटर में भी है plus minus velocity of source. ध्यान देना, सोर्स की वेलोसिटी डिनोमिनेटर में है, ऑब्जर्वर की वेलोसिटी ऊपर में रहती है। अब अगर सोर्स इधर आ रहा है, सोर्स ऑब्जर्वर के पास आ रहा है, तो वो फ्रीक्वेंसी बढ़ाने की कोशिश करेगा, यानी कि हम यहाँ पर माइनस साइन यूज कर लेंगे। अगर सोर्स ऑब्जर्वर से दूर जा रहा है तो फ्रीक्वेंसी कम करने की कोशिश करेगा। अपने बगल में से जब कभी हॉर्न बजाते हुए कार निकलती है तो हम ऐसे सुनाई देते पी पै, जब पी करती आ रही है इसका मतलब फ्रीक्वेंसी तेज है, फिर जब वो निकल गई दूर चली गई तो फ्रीक्वेंसी कम हो गई, ठीक है। तो जब भी कोई चीज़ पास आती है फ्रीक्वेंसी बढ़ा रही है, जब भी कोई चीज़ दूर निकल गई तो फ्रीक्वेंसी कम कर रही है। अगर सोर्स ऑब्जर्वर के पास आ रहा है तो फ्रीक्वेंसी बढ़ा रहा है, यानी डिनोमिनेटर में माइनस लगाएं। अगर ये दूर भाग रहा है तो वो फ्रीक्वेंसी कम कर रहा है, इसका मतलब यहाँ पे प्लस लगा लें। सिमिलरली अगर ऑब्जर्वर इसके पास आ रहा है तो यहाँ पर हमें प्लस लगाना है क्योंकि वो फ्रीक्वेंसी बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। अगर ये दूर भाग रहा है इस तरफ तो हम यहाँ पर माइनस का यूज़ कर लेंगे। तो बस हमें यही ध्यान रखना, जब भी कोई चीज़ पास आएगी तो फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, जब भी कोई चीज़ दूर जाएगी तो फ्रीक्वेंसी कम करने की कोशिश होगी। और एक चीज़ इसमें बहुत बार कैलकुलेशन ऐसी होती है कि यहाँ नीचे में माइनस प्लस रहता है तो हम बाइनोमियल अप्रॉक्सीमेशन का यूज़ कर लेते हैं। बाइनोमियल अप्रॉक्सीमेशन क्या होता है, one upon one minus x है is almost equal to one upon अरे one plus x if x is much much less than one. तो बस यही है। अब देखो इसी में इतने सारे सवाल हैं। Two car moving in opposite direction approach each other with speed of 22 meter per second and 16.5 meter per second. तो एक कार इधर आ रही है 22 मीटर पर सेकंड की स्पीड से, दूसरी कार इस तरफ आ रही है 16.5 मीटर पर सेकंड से। The driver of the first car blows a horn having frequency of 400 hertz. इसका 400 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी इसने निकाल दी।
The frequency heard by driver of the second car is, तो frequency observed will be frequency, और यहाँ पे velocity of sound plus minus velocity, ऊपर में आता है ऑब्जर्वर, नीचे में आता है velocity of sound plus minus velocity of, uh, source, sorry यहाँ पर हमारे पास सिर्फ वी होता है, ये वेलोसिटी ऑफ साउंड। अब ये फॉर्मूला है, देखो हमारे पास इसमें हम क्या रखेंगे, एन डैश, यहाँ पे भी क्या एन डैश। हमारी ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी थी 400, हमने उसको एज इट इज रख दिया। ऊपर में क्या हो रहा है, यहाँ पर पहले इसको देखो, हमारा जो सोर्स है वो भी ऑब्जर्वर के पास जा रहा है, वो फ्रीक्वेंसी बढ़ाने की कोशिश करेगा। सोर्स डिनोमिनेटर में होता है, डिनोमिनेटर अगर हमें इसकी वैल्यू बढ़ानी है तो डिनोमिनेटर छोटा होना चाहिए, यानी यहाँ पर हम नेगेटिव का यूज़ कर लेंगे। तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास स्पीड ऑफ साउंड है 340 माइनस 22। ऑब्जर्वर क्या कर रहा है, ऑब्जर्वर इस तरफ पास आ रहा है तो वो भी फ्रीक्वेंसी बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। ऑब्जर्वर न्यूमरेटर में होता है तो न्यूमरेटर में वैल्यू बड़ी कर देंगे तो ओवरऑल वैल्यू बढ़ेगी। तो हम यहाँ पे कर देंगे 340 प्लस, हमारा आंसर कितना है, सॉरी 16.5। तो इसकी वैल्यू आ जाती है 400 into three five six point five divided by three one eight. अब आप इसको सॉल्व करोगे, कैसे करोगे, तो इसको आप अप्रॉक्सीमेट मान लो 400 into three sixty divided by three twenty. दोनों को मैंने थोड़ा थोड़ा सा वैल्यू बढ़ा दिया, उतना ज़्यादा एरर आएगा नहीं। यहाँ पर ये चीज़ कट जाएगी, यह जाता है हमारा नाइन बाई एट, एट से ये फिफ्टी हो जाता है, तो ये वैल्यू अप्रॉक्सीमेटली नाइन इंटू फिफ्टी कितना हो जाता है, फोर फिफ्टी के आसपास। तो फोर फिफ्टी के आसपास हमारी कोई वैल्यू है, वो है हमारा आंसर सी। इस तरीके से हम आंसर सी मार्क करेंगे। हमेशा थोड़ा कैलकुलेशन भी हमें अजीब तरीके से करनी पड़ेगी। अब ये डॉपलर इफेक्ट है ही ऐसा, या तो हमारी साउंड की स्पीड ही होती है 200 मीटर पर सेकंड, तो सारी कैलकुलेशन ही आसान हो जाती है, वो भी नहीं है, 330 मीटर पर सेकंड है। A source of sound S emitting waves of frequency 100 hertz and an observer O are located at some distance from each other. The source is moving with a speed of 19.4 meter per second at an angle of 60 degree. तो ये ऐसे जा रहा है बेसिकली 19.4 मीटर पर सेकंड इस डायरेक्शन में 19.4 मीटर पर सेकंड। एरो तो बना ही हुआ है, इसको मैंने क्यों बनाया दोबारा। The observer is at rest. The apparent frequency heard by the observer, the velocity of sound भी दे रखी। तो देखो हमें क्या करना होता है यहाँ पर, हमें आ, इस वेलोसिटी को अब आप दो कंपोनेंट में ब्रेक करो, एक कंपोनेंट इसके पास आने की कोशिश करेगा, दूसरा कंपोनेंट इस डायरेक्शन वाला, उसकी वजह से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है।
रिलेटिव मोशन तो इसकी वजह से हो रहा है, पास आने का डिस्टेंस कम होने की कोशिश इसकी वजह से हो रही है। तो अगर ये वेलोसिटी 19.4 है तो इसका कॉस 60 यानी कि हाफ करना पड़ेगा इस डायरेक्शन में, तो वो वाली वैल्यू कितनी हो जाती है, ये वाली स्पीड की वेलोसिटी आ जाएगी 19.4 डिवाइडेड बाई 2 यानी कि 9.7 मीटर पर सेकेंड। तो हमारे एफ डैश की वैल्यू हो जाएगी N dash is equal to initial जो थी 100 इंटू हमारे ऊपर होता है सोर्स, सॉरी ऊपर होता है ऑब्जर्वर, नीचे होता है सोर्स। ऊपर ऑब्जर्वर इज एट रेस्ट, तो यहाँ पे हम वेलोसिटी ऑफ साउंड रख देंगे 330 प्लस माइनस 0 और नीचे आ जाएगा 330। देखो ये इसके पास जाने की कोशिश कर रहा है तो फ्रीक्वेंसी बढ़ाएगा, फ्रीक्वेंसी बढ़ाएगा यानी डिनोमिनेटर कम होना चाहिए, यानी कि यहाँ पे हम माइनस का यूज़ करेंगे, माइनस नाइन पॉइंट सेवन। ये 9.7 को मैं क्या यूज़ कर लूँ, इसको 9.7 को मैं 10 ही मान लेता हूँ, तो माइनस टेन कर दिया। इसी को हम लिख सकते हैं 100 इंटू देखो 1 upon 1 minus ten divided by three thirty. यहाँ पर ये जितनी भी टर्म थी उन सभी को मैंने 330 से डिवाइड कर दिया, तो ये भी 1 हो गया, ये भी 1 हो गया, ये 10 डिवाइडेड बाई 330 हो गया। यहाँ 10 से ये इस तरीके से कट जाएगा। हमारे पास फ्रीक्वेंसी एन डैश की वैल्यू आ जाती है 100 into 1 upon 1 minus one by thirty three. अब यहाँ पर हम लगा देंगे बाइनोमियल अप्रॉक्सीमेशन, नहीं तो सॉल्व करने में मुश्किल हो जाएगी। 1 minus 1 upon 1 minus x, तो ये वाली वैल्यू हो जाएगी, इसकी वैल्यू हो जाती है 100 into 1 plus one by thirty three which is equal to 100 into thirty four by thirty three. अब इसको भी आप 3 से मल्टीप्लाई कर दो, नीचे भी 3 से मल्टीप्लाई कर दो, ये आ जाता है 100 बाई 99 इंटू 34 इंटू 3 कितना हो जाता है 102। इसको ऑलमोस्ट आप काट सकते हो, इसकी वैल्यू अप्रॉक्सीमेटली 102 हर्ट्स आ रही है। आंसर हो जाएगा हमारा ए 103 हर्ट्स। कैलकुलेशंस थोड़ी अजीब तो है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A vehicle with a horn of frequency n is moving with a velocity of 30 meter per second in a direction perpendicular to the straight line joining the observer and the vehicle. Okay, the observer perceives the sound to have a frequency n plus n1. Then if the sound velocity in the air is 300 meter per second. तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग सवाल है एक्चुअली। इसमें क्या हो रहा है, मान लो हमारे पास यहाँ पर एक ऑब्जर्वर है और इससे एक लाइन ज्वाइनिंग ऐसे हमारे पास यहाँ पर ट्रक है।
और ट्रक किधर मूव कर रहा है? ट्रक मूव कर रहा है perpendicular to the straight line, तो ट्रक इस डायरेक्शन में हमारा मूव कर रहा है। अब ट्रक इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है तो उसके कारण क्या ऑब्जर्वर को फ्रीक्वेंसी में कोई चेंज सुनाई देगा? देखो अगर ट्रक इस तरफ जाता तो ऑब्जर्वर को फ्रीक्वेंसी ज़्यादा बढ़ी हुई सुनाई देती, अगर ट्रक दूर जाता तो फ्रीक्वेंसी कम सुनाई देती। लेकिन ट्रक इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है तो इन दोनों के बीच का डिस्टेंस कम नहीं हो रहा है। तो हमारे डॉपलर इफेक्ट के लिए हम बोल सकते हैं इन दोनों के बीच में इस पर्टिकुलर इंस्टेंट पर कोई रिलेटिव मोशन नहीं हो रहा है, तो इस ऑब्जर्वर को एग्जैक्टली वही फ्रीक्वेंसी सुनाई देगी जो यहाँ से निकली थी, सिर्फ इस पर्टिकुलर इंस्टेंट पे। आगे चला जाएगा तो फिर कुछ और बात हो जाएगी। तो इसीलिए यहाँ से अगर n निकली थी तो यहाँ भी n ही रिसीव होगी। अब उन्होंने बोला n plus one, अरे sorry n plus N one receive हो रही है, तो ये एन वन की वैल्यू क्या है? एन वन की वैल्यू ऑब्वियसली ज़ीरो है, तो इसका आंसर आ जाता है N one is equal to zero. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A speeding motorcyclist see traffic jam ahead of him. He slows down to 36 kilometer per hour. 36 kilometer per hour कितना होता है हमारा? 10 मीटर पर सेकेंड। तो ये मोटरसाइकिलिस्ट है, बाइक, उसकी स्पीड है 10 metre per second. He finds that traffic had eased and a car moving ahead of him at 18 kilometer per hour. तो यहाँ पर जा रही है हमारी कार 18 किलोमीटर पर आवर, यानी कि 5 metre per second. Car is honking at a frequency of 1392। Car honk करती है, यहाँ से हॉर्न बजा है, हॉर्न, उसकी फ्रीक्वेंसी है 1392 hertz, 1392 hertz. So if the speed of the sound is 343 meter per second, the frequency of the honk as heard by him. अब यहाँ से हॉर्न निकलेगा और यहाँ पे कुछ वो सुनेगा, अलग होगी उसकी वैल्यू। तो देखो हमारे पास जो एन डैश आएगी, जो ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी है, वो हो जाती है original frequency into V plus minus V observer upon V plus minus V source. अब एक बात बताओ, यहाँ पर जो ऑब्जर्वर है, यानी कि ये ऑब्जर्वर है, ये साउंड सोर्स की तरफ जा रहा है, तो इसके कारण फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी। तो ऑब्जर्वर के हिसाब से फ्रीक्वेंसी बढ़ाने के लिए हमें ऊपर प्लस यूज करना चाहिए। और ये जो सोर्स है वो दूर भाग रहा है, वो फ्रीक्वेंसी कम करना चाहता है, तो इसके हिसाब से फ्रीक्वेंसी कम होनी चाहिए। तो यहाँ पर भी हमारे पास प्लस का यूज़ होगा। अगर माइनस कर देते तो ये डिनोमिनेटर छोटा हो जाता, तो ये ओवरऑल वैल्यू बड़ी हो जाती। हमें इसको कम करना है तो यहाँ पे भी प्लस यूज़ होगा। एन डैश की वैल्यू आ जाएगी 1392 into V plus V observer, यानी कि 10 ऐड हो जाएगा यहाँ पर, ये आ जाएगा हमारा 353 अपॉन 348।
अब आप देखोगे ये वाली जो टर्म है, यहाँ पर हम एक्चुअली प्लस और प्लस यूज़ कर रहे हैं, ये वाली जो टर्म है ये वन से थोड़ी सी बड़ी है, थोड़ी सी बड़ी है, तो हमारी जो वैल्यू होगी ये यहाँ से थोड़ी सी बढ़ जाएगी। इससे थोड़ी सी बड़ी वैल्यू क्या हो जाएगी, यहाँ पे जितने भी ऑप्शन है देखो ये तो नहीं होने वाला, ये भी नहीं होने वाला, ये बहुत ज़्यादा बड़ी है, ये थोड़ी सी बड़ी वैल्यू है, तो हम डायरेक्टली इसका आंसर सी मार्क कर सकते हैं। इस तरीके से हमें कैलकुलेशंस करने की भी ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। टू ट्रेन्स स्टार मार्क्ड है, two trains move towards each other with the same speed. The speed of the sound is 340 meter per second. If the height of the tone of the whistle of one of them heard on the other changes 9 by 8 times, then the speed of each train should be. तो height of the tone क्या होता है, पिच आप उसको बोल सकते हो, फ्रीक्वेंसी ही समझो उसको, ठीक है। तो हमें क्या बोला जा रहा है, देखो एक ट्रेन यहाँ से जा रही थी टी वन, दूसरी ट्रेन यहाँ से आ रही थी टी टू, इसकी भी स्पीड है वी, इसकी भी स्पीड है वी, ओके. हमें पता करना है यहाँ से इसने हॉर्न बजाया, यहाँ पे एच डैश जो सुना, अब दोनों पास आ रहे हैं तो फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, बढ़ेगी कितना बढ़ गई, वो जो फैक्टर है वो है नाइन बाई एट टाइम्स। तो हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है, N dash is equal to N into V plus minus V observer upon V plus minus V source. N dash by N उसकी वैल्यू आ गई है nine by eight is equal to V. अब देखो,
I didn't catch that. Could you try again?
No Siri silent please, डरा दिया सिरी ने, इसमें भी डॉपलर हो रहा है। देखो ऑब्जर्वर, ऑब्जर्वर भी सोर्स ऑफ साउंड के पास जा रहा है, तो ये फ्रीक्वेंसी बढ़ाने की कोशिश करेगा, तो ऑब्जर्वर न्यूमरेटर में है, बढ़ाने के लिए हमें यहाँ पे प्लस यूज़ करना पड़ेगा। तो वेलोसिटी ऑफ साउंड यहाँ पे यार मैं इसको वी नॉट बोल दूँ क्या, इसको मैं वी टी बोल देता हूँ, V T train, V plus V T, और नीचे क्या आ जाएगा हमारे पास, जो हमारा सोर्स है, सोर्स भी पास में आ रहा है, सोर्स ऑब्जर्वर के पास आएगा, फ्रीक्वेंसी बढ़ाने की कोशिश करेगा, यानी डिनोमिनेटर छोटा होना चाहिए तभी ओवरऑल टर्म बढ़ जाएगी। तो यहाँ पे हम माइनस का यूज़ कर लेंगे, v minus V T, तो यही हमारा सोल्यूशन आ जाएगा। देखो nine into V minus V T is equal to eight into V plus V T, nine V minus eight V यानी कि V is equal to nine plus eight, nine plus eight कितना होता है, नाइन नाइन एटीन होता है, ये होता है सेवनटीन वी टी, तो यानी V T is equal to V divided by seventeen. Velocity of sound की वैल्यू कितनी दे रखी है, वेलोसिटी ऑफ साउंड है three forty metre per second divided by seventeen, उसकी वैल्यू आ जाती है ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। आंसर है हमारा ए।
बहुत अच्छा क्वेश्चन था, ऑप्शंस भी बहुत अच्छे थे, कैलकुलेशंस भी कम थी, बहुत ही अच्छा सवाल था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ऐसे सवाल बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, बहुत ज़्यादा रिपीट हुए। A siren emitting a sound of frequency 800 hertz moves away from an observer towards a cliff at a speed of 15 meter per second. अब पहले यहाँ पे एक क्लिफ बनाओ, ठीक है, मान लो ये हमारी क्लिफ है और यहाँ पर ऑब्जर्वर है और यहाँ पर सोर्स है, सायरन है, जो कि इस डायरेक्शन में जा रहा है 15 मीटर पर सेकेंड से। Then the frequency of sound that the observer hears in the echo reflected from the cliff. तो यहाँ से जब वो साउंड टकरा के वापस आएगा तो उसको क्या फ्रीक्वेंसी सुनाई देगी? देखो ये रेस्ट पे है, ये रेस्ट पे है, तो यहाँ से टकरा करके जब भी साउंड आएगा वो सेम फ्रीक्वेंसी से सुनाई देगा, लेकिन इस क्लिफ को जिस फ्रीक्वेंसी का साउंड आता हुआ सुनाई देगा उसी को तो वो रिफ्लेक्ट करेगी। तो हमारे लिए दरअसल ये ऑब्जर्वर नहीं है, हम इसको ऑब्जर्वर मान करके सॉल्व करेंगे कि भाई इसको किस फ्रीक्वेंसी का साउंड सुनाई देता है। तो हम लिख देंगे V dash is equal to V naught V plus minus V observer upon V plus minus V source. हमारे केस में अगर ये ऑब्जर्वर है तो इस वक्त तो ये रेस्ट पर है, तो ये वाली वैल्यू हमारी ज़ीरो हो जाने वाली है और हमारे पास इसकी वैल्यू आ जाएगी। देखो V naught eight hundred into V की वैल्यू थी three thirty upon three thirty, plus आएगा या माइनस आएगा यहाँ पे, ये देखो इसके पास जा रहा है तो फ्रीक्वेंसी बढ़ाएगा, फ्रीक्वेंसी बढ़ाएगा मतलब डिनोमिनेटर कम करेंगे हम, छोटा करेंगे, तो यहाँ पे माइनस लगा देंगे, माइनस फिफ्टीन। तो आंसर आ जाता है eight hundred into three thirty upon three one five. अब ये फिफ्टीन से आप इसको डिवाइड कर सकते हो, ये आ जाता है देखो कितना आ जाएगा, ये आता है twenty two divided by twenty one. इसको सॉल्व करोगे तो इसकी अप्रॉक्सीमेट वैल्यू आ जाती है एट थ्री एट हर्ट्ज और हमारा आंसर हो जाता है सी। इस तरीके से आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करना है और ऐसे क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा रिपीट हुए हैं, देखते जाओ। A train moving at a speed of 220 metre per second, देखो ये बहुत तेज चल रही है इस बार ट्रेन, है ना, 330 मीटर पर सेकंड साउंड है, यूजुअली हम 20 मीटर पर सेकंड चलाते हैं, ये 220 चल रही है, बहुत तेज चल रही है। Towards a stationary object emits a sound of frequency 1000 hertz. Some of the sound reaching the object gets reflected back to the train as echo. The frequency of the echo as detected by the driver of the train is. इस बार थोड़ा सा इंटरेस्टिंग हो गया हमारा सवाल। हमारे पास यहाँ पर क्लिफ है और यहाँ पर से इस डायरेक्शन में ट्रेन जा रही थी जिसकी स्पीड थी 220 मीटर पर सेकेंड।
अब यहाँ से साउंड वेव इधर जाएगी तो भी फ्रीक्वेंसी चेंज हो जाएगी क्योंकि हमारा सोर्स चल रहा है, और वहाँ से टकरा करके वापस आएगी तो फिर से फ्रीक्वेंसी चेंज होगी क्योंकि ऑब्जर्वर भी चल रहा है, और सोर्स और ऑब्जर्वर दोनों की वजह से फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, है ना। और हमारे पास एक ही फॉर्मूला है, हमारा फॉर्मूला क्या है, N dash is equal to N time V plus minus velocity observer upon V plus minus velocity of source. Values रखते हैं, थाउजेंड हर्ट्ज इनिशियल वो थी फ्रीक्वेंसी। ऊपर देखो हमारा जो ऑब्जर्वर है, यानी जब ट्रेन में बैठा ड्राइवर सुनना चाहता है तो वो इस क्लिफ की तरफ ही जा रहा है, तो जिधर से साउंड आ रहा था उधर ही जा रहा है, यानी कि वो फ्रीक्वेंसी बढ़ाएगा। तो ऊपर भी हम प्लस यूज़ करेंगे तो आ जाएगा ऊपर हमारे पास 330 प्लस 220। डिनोमिनेटर में देखो हमारे पास वी सोर्स, अब सोर्स क्लिफ को मत समझो, क्लिफ तो वही चीज़ रिफ्लेक्ट कर रही है जो क्लिफ ने सुना था। तो क्लिफ ने सुना था, क्या सुना था? क्लिफ ने सुना था कि उसकी तरफ ट्रेन आ रही थी, ट्रेन उसके लिए सोर्स है क्लिफ के लिए, तो ट्रेन इस तरफ आ रही थी तो फ्रीक्वेंसी बढ़ाने की कोशिश कर रही थी, यानी डिनोमिनेटर छोटा हम कर देंगे, ये आ जाएगा 330 माइनस 220। यहाँ से आप देखोगे ये आ जाता है 1000 into five fifty divided by one one zero और ये आ जाता है 5000 हर्ट्स। बहुत अच्छा सवाल था, बहुत अच्छे ऑप्शंस थे, कैलकुलेशन भी कोई यूज़ नहीं हुई, बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है, इसको स्टार मार्क लगा दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आई थिंक ऐसे ही सवाल बहुत रिपीट होते रहते हैं क्या। The driver of a car travelling with speed of 30 metre per second towards a hill, फिर से जा रहे हैं हिल की तरफ, sounds a horn of 600 hertz. If the velocity of sound is 330, the frequency of reflected sound as heard by the driver. तो अगेन एग्जैक्टली पिछले सवाल जैसा ही है, बस वैल्यूज बदल जाएंगी। तो यहाँ पे हम जो सुनने वाले हैं एन डैश की वैल्यू हो जाएगी, हो जाएगी 600 into 330 plus 30 upon 330 minus 30, which is equal to 600 into 360 divided by 300, 0 0 0 0 3 से कट गया 2 और आंसर आ गया हमारा 36 into 2 720 hertz. बी हमारा आंसर है। बहुत ही सिंपल लल्लू सा सवाल था, पिछले सवाल जैसा ही था। A car is moving towards a high cliff, फिर से क्लिफ आ गई। The car driver sounds a horn of frequency F, the reflected sound heard by the driver has frequency 2F. Same सवाल है, ठीक है। If v is the velocity of the sound then the velocity of the car in the same velocity units will be. देखो वेलोसिटी ऑफ कार हमें पता करना है। इस बार हम फिर से दिख देते हैं कि हमारे पास जो फ्रीक्वेंसी सुनी है वो है 2f is equal to जो ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी थी f, और दोनों ही केस में वेलोसिटी बढ़ गई पिछले सवाल, पिछले सवाल जैसे ही एग्जैक्टली। तो यहाँ पर हम लेंगे velocity of sound plus velocity of car upon velocity of sound minus velocity of car.
यहाँ से हमारे पास देखो आंसर क्या होता है, ये एफ से एफ कट जाएगा, two V minus two V C is equal to V plus V C. यहाँ से आ जाता है हमारे पास v is equal to three V C, यानी velocity of car is equal to velocity of sound divided by three. हमारा आंसर हो जाएगा सी। बहुत ही सिंपल सवाल था, पिछले सवाल में जैसे था उसका सोल्यूशन देख लो, नहीं समझ आया है तो। An observer moves towards a stationary source of sound with the speed of one-fifth of the speed of sound. The wavelength and frequency of the sound emitted are lambda and f respectively. इस बार wavelength भी आ गई है। The apparent frequency and wavelength recorded by an the observer are. तो पहले तो हम एक काम करते हैं, यहाँ पर n observe पता कर लेते हैं, n dash is equal to n naught, जो भी हमारी इनिशियल फ्रीक्वेंसी थी उसका उसकी वैल्यू तो है ही, हमें दे रखी है f into velocity of sound plus minus velocity of observer. Observer is, uh, an observer is moving और वो उसकी तरफ जा रहा है, तो यहाँ पर हमें प्लस कर देना है, प्लस वी बाय फाइव, नीचे फिर से वी आ जाएगा और हमारे पास इस तरीके से आंसर आ जाएगा। यहाँ पर v से v से v कट गए, इसकी वैल्यू हो जाती है f into one plus one by five divided by one, यानी कि one point two times f। Frequency तो हमें ये सुननी है। अब हमारी वेवलेंथ के साथ क्या होगा, देखो वेवलेंथ, अच्छा हमारे पास ऑब्जर्वर और यहाँ पर सोर्स है, हमारे पास फॉर्मूला होता है v is equal to f lambda. इससे सोर्स ने जो लेमडा निकाली है हम वो पता कर सकते हैं। यहाँ पे हम v कौन सी रखते हैं, जो हमारे मीडियम में साउंड की स्पीड है। अब देखो हमारा सोर्स स्टेशनरी है, सोर्स खुद मूव नहीं कर रहा है, तो जो भी फ्रीक्वेंसी निक-, वेवलेंथ निकलेगी उसमें कोई चेंज नहीं होगा। अगर सोर्स मूव करता इस डायरेक्शन में तो हमारी फ्रीक्वेंसी बढ़ जाती, हम वो बढ़ी हुई फ्रीक्वेंसी यहाँ पर यूज़ करते हैं, उसके हिसाब से लेमडा की वैल्यू छोटी हो जाती। लेकिन क्योंकि सोर्स मूव ही नहीं कर रहा है तो हमारी फ्रीक्वेंसी उतनी ही है जितनी यहाँ से निकाली थी उसने। देखो एफ से निकाली थी, हम 1.2 एफ यूज़ नहीं करेंगे, सिर्फ एफ यूज़ करेंगे, तो उसके हिसाब से हमारी लेमडा की वैल्यू लेमडा ही रहने वाली है। तो हमारा आंसर हो जाता है, हाँ, लेमडा की वैल्यू लेमडा ही रहेगी, आंसर हो जाएगा हमारा सी। इसको एक बार फिर से समझते हैं। हमारे पास सोर्स से फ्रीक्वेंसी निकली थी, जो निकली थी वो थी एफ, जो उसने सुनी है वो है 1.2 टाइम्स एफ। हमारे पास फॉर्मूला है v is equal to f lambda, तो यहाँ पर हम एफ कौन सा यूज़ करें, ये वाला या फिर ये वाला, क्योंकि वेलोसिटी ऑफ साउंड तो कांस्टेंट है। उसके हिसाब से अगर मैं फ्रीक्वेंसी बढ़ी हुई यूज़ करता हूँ तो लेमडा मेरे को कम करना पड़ेगा, लेकिन ऐसा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? अगर हमारा ऑब्जर्वर मूव कर रहा है तो सोर्स को तो पता ही नहीं है ना कि ये मूव कर भी रहा है कि नहीं कर रहा है, सोर्स को क्या फ़र्क पड़ता है। ये अपना वेवलेंथ निकाल रहा था और क्योंकि ये रेस्ट पे था तो हम इसी की फ्रीक्वेंसी का यूज़ यहाँ पर करने वाले हैं और इस तरीके से हमारी कैलकुलेशन हो। अगर हमारा ऑब्जर्वर स्टेशनरी होता और हमारा सोर्स मूव कर रहा होता तब ऑब्जर्वर को जो फ्रीक्वेंसी सुनाई दी होती वही हवा में जो फ्रीक्वेंसी है वो होती, तो वहाँ पर हवा में वेवलेंथ बदल चुकी होती। तो इसीलिए हम वहाँ पर ये जो हवा में फ्रीक्वेंसी है वो वाली फ्रीक्वेंसी यानी कि 1.2 एफ उस केस में यूज़ करते हैं अगर सोर्स मूव कर रहा होता। अभी सोर्स स्टेशनरी है तो सोर्स की हाँ जो वेवलेंथ है वो वही रहने वाली है, चेंज नहीं होगी, हमारा आंसर सी हो जाता है। A whistle of frequency 385 hertz rotates in a horizontal circle of radius 50 centimeter at an angular speed of 20 radian per second. The lowest frequency heard by a listener long distance away at rest with respect to the center of the circle, given the velocity of sound equal to 340 meter per second. इस क्वेश्चन में देखो क्या हो रहा है, हमारे पास एक यहाँ पर इस तरीके से सर्कल में कोई घूम रहा है, चक्कर लगा रहा है ऐसे, तो उसकी स्पीड कभी इस डायरेक्शन में होगी, उसकी स्पीड कभी उस डायरेक्शन में होगी। यहाँ पर हमारा ऑब्जर्वर है, तो ऑब्जर्वर के रिलेटिव कभी इसकी वेलोसिटी इस डायरेक्शन में हो जाती है आर ओमेगा, कभी इस डायरेक्शन में हो जाती है आर ओमेगा। अच्छा, आर ओमेगा की स्पीड वैल्यू कितनी है, रेडियस है 0.5 metre into 20 radian per second, यानी कि 10 मीटर पर सेकेंड। हमसे क्या पूछा है, the lowest frequency. Lowest frequency कब होगी, देखो जब ये इसके तरफ आ रहा होगा तब तो फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगी, जब इससे दूर जा रहा होगा तो फ्रीक्वेंसी कम हो जाएगी। तो हमें क्या यूज़ करना है, हमारे एन डैश की वैल्यू हो जाती है N dash is equal to N naught, यानी 385 इंटू वन, अरे sorry, V plus minus V observer upon V plus minus V source. अब वेलोसिटी ऑफ ऑब्जर्वर तो है ज़ीरो, ये तो रेस्ट पर ही है। वेलोसिटी ऑफ सोर्स जिस वक्त ये दूर जा रहा होगा उस वक्त हमारी फ्रीक्वेंसी हमें <laughs> कम करनी है, यानी कि हम यहाँ पे प्लस का साइन यूज़ करेंगे, तभी डिनोमिनेटर छोटा होगा, अरे बड़ा हो जाएगा और ये हमारी ओवरऑल टर्म छोटी हो जाएगी। N dash is equal to 385 into velocity of sound is 340 upon 350। तो यहाँ से 34 बाई 35 इस तरीके से आ जाता है। और आप देखोगे कि ये 35 इंटू 11 करोगे आप तो 385 आता है, तो हमारा आंसर आ जाएगा 11 into 34 which is exactly equal to 374 hertz. हमारा आंसर हो जाता है सी। अच्छा सवाल था, काफ़ी अच्छा कॉन्सेप्ट था ये, इधर जाना इधर जाना, है ना। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A source and an observer move away from each other. पहली बार मूव अवे हो रहे हैं, अभी तक सब बढ़ा ही रहे थे फ्रीक्वेंसी। अच्छा, पिछले क्वेश्चन में भी बढ़ा ली थी, सॉरी कम कर ली थी। A source and an observer move away from each other with a velocity 10 meter per second with respect to ground. If the observer finds the frequency of the sound coming from the source as 1950 hertz, then the original frequency of the source is, इस बार सवाल बहुत आसान है। अभी तक हमारे पास क्या होता था, n dash is equal to n v plus minus V O upon v plus minus V S.
अभी तक हमें ये पता होता था, ये पता होता था, ये पता होते थे, हम ये निकाल लेते थे। इस बार हमें ये बता दिया, ये सब बता दिया, अब हमें ये निकालना है। तो बहुत आसान सवाल है, इसको हम कर लेते हैं। वन नाइन फाइव ज़ीरो जो सुना है is equal to N times sound क्या है, स्पीड थ्री फोर्टी। अच्छा, दोनों move away from each other है, दोनों के कारण फ्रीक्वेंसी कम होने की कोशिश होगी, तो यहाँ ऊपर हम माइनस यूज़ करेंगे, माइनस टेन, और नीचे हम प्लस यूज़ करेंगे थ्री फोर्टी प्लस टेन। इससे हमारे पास आ जाता है N is equal to three five upon three three into one nine five zero, और इसकी अप्रॉक्सीमेटली वैल्यू आ जाती है टू ज़ीरो सिक्स एट। अच्छा, ये वैल्यू कैसे आई? हम्म, इसको आप लिख सकते हो one plus two upon thirty three into one nine five zero, या फिर मैं इसको लिख सकता हूँ one nine five zero plus one nine five zero into, इसको ऊपर नीचे थ्री से मल्टीप्लाई कर दो तो ये हो जाएगा सिक्स डिवाइडेड बाई नाइन्टी नाइन। इस नाइन्टी नाइन को आप कर दो अप्रॉक्सीमेटली ये वैल्यू हंड्रेड कर दो, ठीक है। तो ये इससे कट जाएगा, टेन से यहाँ पे पॉइंट आ जाएगा, तो आंसर हमारा आ जाता है nineteen fifty plus nineteen point five into six, और नाइनटीन पॉइंट फाइव को भी आप ठीक है इसको मल्टीप्लाई कर सकते हो, तो ये आ जाता है one nine five zero plus twenty, one twenty minus three होता है वन वन सेवन, तो हमारा आंसर आ जाता है अप्रॉक्सीमेटली वन नहीं सॉरी आ जाएगा two zero six seven, which is pretty close to this, which is our answer B. Answer आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a star which is emitting radiation at a wavelength of 5000 angstrom, okay, it is approaching the earth with a velocity of 1.5 into ten raised to power 6 meter per second. देखने में वेलोसिटी बहुत ज़्यादा है, लेकिन लाइट की वेलोसिटी के कंपैरिजन में बहुत ही कम है। The change in wavelength of the radiation as received on the earth is, देखो हमारे पास क्या हो जाएगा, n dash is equal to n naught c upon c plus minus velocity of source. अब यहाँ पर आ, हम क्या कर सकते हैं, फ्रीक्वेंसी को हम लिख सकते हैं v is equal to F lambda. क्या होता है, n is equal to v by lambda. तो one by lambda dash is equal to one by lambda into c upon c plus minus कितना है ये वी एस।
लेमडा डैश की वैल्यू हो जाती है लेमडा टाइम्स सी, यानी कि स्पीड ऑफ लाइट जो होती है 300 hundred into ten raise to power six plus हमारे पास यहाँ पर वेवलेंथ, देखो वो उसके पास आ रहा है, star is approaching the earth, पास आ रहा है तो फ्रीक्वेंसी बढ़ाने की कोशिश करेगा, यानी वेवलेंथ कम होने की कोशिश करेगी। वेवलेंथ कम होगी तो यहाँ पर हमें माइनस का यूज़ करना पड़ेगा, minus one point five into ten raise to power six divided by हमारे पास नीचे वैल्यू कितनी आ जाती है C three hundred into ten raise to power six. Ten raise to power six से ten raise to power six से ten raise to power six cut गए सारे के सारे, और हम लिख सकते हैं lambda dash is equal to lambda minus lambda into one point five upon three hundred. अच्छा, और एक चीज़ देखो, हमसे सवाल में ये नहीं पूछा है कि फाइनल वेवलेंथ कितनी है, हमसे पूछा है चेंज इन वेवलेंथ। तो चेंज इन वेवलेंथ कितना हो जाता है लेमडा माइनस लेमडा डैश, या फिर इन दोनों का माइनस करो, सब्ट्रैक्ट करो, जो भी वैल्यू आ जाए तो वो वैल्यू आ जाती है lambda dash minus lambda is equal to minus lambda into one point five upon three hundred. हमें खाली मैग्नीट्यूड की बात करनी है तो हम मैग्नीट्यूड इस तरीके से लगा देंगे और हमारा आंसर आ जाएगा five thousand into one point five divided by three hundred. ये इस तरीके से कट गया और ये हो जाता है five into fifteen divided by three, ये कटा हमारे पास फाइव आ जाएगा, इसकी वैल्यू आ जाती है ट्वेंटी फाइव एंगस्ट्रॉम, क्योंकि सब एंगस्ट्रॉम में चल रहा था। हमारा आंसर आ जाता है सी। बहुत ही अच्छा सवाल था। और अब एक कॉन्सेप्ट ऐसा देखते हैं जिसमें डॉपलर और बीट्स दोनों का यूज़ होने वाला है। Two sources P and Q produce notes of frequency 660 hertz each. A listener moves from P to Q with a speed of 1 meter per second. If the speed of sound is 330 meter per second, then the number of beats heard by the listener per second will be. तो हमारे पास P है, हमारे पास Q है, यहाँ पर भी 660 हर्ट्ज है, यहाँ पर भी 660, सॉरी 660 हर्ट्ज है। यहाँ पर एक लिसनर है जो इस तरफ जा रहा है 1 मीटर पर सेकेंड से, तो अब ये 1 मीटर पर सेकेंड से इधर जाएगा तो इसके कारण तो फ्रीक्वेंसी बड़ी हुई सुनाई देगी, और इससे दूर जा रहे हो तो इसकी फ्रीक्वेंसी कम हुई सुनाई देगी, तो हमारे पास थोड़ी सी बीट्स आ जाएंगी। पहले हम इसकी फ्रीक्वेंसी निकालते हैं जो ये सुनने वाला है, तो इसकी फ्रीक्वेंसी 660 से थोड़ी सी कम होगी क्योंकि हमें पता है ये दूर जा रहा है तो फ्रीक्वेंसी कम होने की कोशिश करेगी। तो हमारे पास एन डैश, उसको मैं लिखता हूँ N P is equal to six sixty into three thirty minus one upon three thirty. N Q, जो हमारे इस क्यू की फ्रीक्वेंसी इसको बड़ी हुई सुनाई देगी, वो कितनी सुनाई देगी, N Q is equal to six sixty into three thirty plus one upon three thirty.
अब ध्यान से देखो डिनोमिनेटर में कोई चेंज नहीं है, क्योंकि डिनोमिनेटर सोर्स के कारण होता है, सोर्स तो दोनों ही केस में स्टैटिक है तो उसमें कोई चेंज नहीं होगा। अब यहाँ पर हम इनको इस तरीके से कट कर सकते हैं, ये वैल्यू जाती है टू, और हमें पता क्या करना है, N Q minus N P, तो वो वैल्यू हो जाती है two into three thirty plus one minus three thirty minus one, तो यहाँ पर वैल्यू आ जाएगी two into two, two into two which is equal to four, तो हमें फोर बीट्स पर सेकेंड सुनाई देने वाली है। ये बहुत अच्छा सवाल था, इसको आप स्टार मार्क कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वो भी काफ़ी सिमिलर ही है। Two sound sources emitting sound each of wavelength lambda are fixed at given distance apart. A listener moves with a velocity u along the line joining the two sources. The number of beats heard by him per second is. तो देखो यहाँ से यहाँ पर हमारे पास यहाँ ये था मान लो सोर्स नंबर वन, ये था सोर्स नंबर टू। इस तरफ जा रहे हो आप u की स्पीड से, इसकी भी फ्रीक्वेंसी थी एफ नॉट, इसकी भी फ्रीक्वेंसी थी एफ नॉट। एफ वन जो इस वन की फ्रीक्वेंसी इसको सुनाई देगी वो थोड़ी कम हो जाएगी, है ना, क्योंकि ये दूर जा रहा है, ये दूर जा रहा है, तो एफ वन की वैल्यू हो जाएगी F naught into V minus U upon V, जहाँ पर वी हमारे साउंड की स्पीड है। एफ टू की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वो हो जाएगी एफ नॉट इंटू, देखो एफ टू के पास आ रहा है ये तो बढ़ने की कोशिश करेगा, F two into V plus U upon V. हमें पता करना है डेल्टा एफ यानी कि F two minus F one. F two minus F one की वैल्यू हो जाती है F naught divided by V, इधर आ जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा टू यू। अच्छा, F naught divided by V ये क्या चीज़ है, यहाँ पे देखो हम लगा सकते हैं v is equal to F lambda होता है, तो हमारे पास एफ नॉट बाई वी यानी वो वाली वैल्यू हो जाती है वन बाई लेमडा, तो ये हो जाएगा टू you by lambda और हमारा आंसर आ जाएगा बी। इस तरीके से हमें इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था और इसी के साथ हमने सारे के सारे वेव के questions सॉल्व कर लिए पिछले थर्टी थ्री ईयर्स में waves के ऊपर जितने भी questions NEET में आए हैं। तो अब एक काम करो, मुझे Unacademy Learning App पर फॉलो कर लो। उसके लिए आपको Unacademy Learning App को डाउनलोड करना है, एंड्रॉयड और आईफोन दोनों के लिए अवेलेबल है। फिर आपको वहाँ पे अपना फ्री अकाउंट बनाना है, एब्सोल्युटली फ्री है। सर्च करना है यहाँ पे वी आई के आर एन टी, मेरी प्रोफाइल मिलेगी, वहाँ पे जाना, फॉलो का बटन दबाना ताकि मेरी लाइव क्लासेस के नोटिफिकेशन आपको मिलेंगे। बहुत सारी क्लासेस ऑलरेडी मैं कर चुका हूँ, उनको भी आप देख सकते हो। उसके लिए भी मेरा इन्वाइट कोड vikrant आपको यूज़ करना है। फिर इस तरीके से आओ, हम बैठ के पढ़ाई करेंगे साथ में। और आप प्लस या आइकॉनिक Subscription ले सकते हो, दोनों को ही लेने के लिए आपको मेरा कोड यूज़ करना है vikrant, जिससे आपको मिलता है मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट। और अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में। वैसे मेरी शायद इलेक्ट्रोस्टैटिक्स की लाइव क्लासेस स्टार्ट होने वाली हैं, जल्दी से मिलते हैं, बाय।